Hello and welcome to all my dear students. क्या हालचाल है आप लोगों के? तो एक बार फिर से आप सब लोगों का welcome करता हूं मैं Ummeed सीरीज में। और आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर के बारे में बात करने वाले हैं, जिस चैप्टर का नाम है aldehyde, ketone and carboxylic acids. ठीक है, तो क्या आप सारे लोग रेडी हैं इस चैप्टर को पढ़ने के लिए? बहुत डिटेल में हम लोग पूरा चैप्टर कवर करने वाले हैं। वन शॉट session होने वाला, आप सब लोगों को पता है Ummeed सीरीज में वन शॉट session होता है अपना। और ये जो चैप्टर है बेटा, इसका वेटेज मेरे हिसाब से आपको बताने की जरूरत नहीं है, इंपॉर्टेंस आपको बताने की जरूरत नहीं है, बहुत सारे क्वेश्चंस इससे पूछे जाते हैं neet एग्जाम में। ठीक है, तो अगर मेरा ऑडियो और वीडियो आप तक क्लियर पहुंच रहा है तो एक बार के लिए फटाफट से आप कमेंट करके बता दो कि sir everything is all right, सब कुछ बढ़िया है, आवाज भी अच्छे से आ रही है और वीडियो भी ढंग से आ रहा है। एक बार फटाफट बताओ देखें। हाँ जी, गुड आफ्टरनून बेटा, गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून सब लोगों को, गुड आफ्टरनून। ठीक आ रहा है क्या? साउंड ठीक है? वॉइस एक बार चेक करो, फटाफट बताओ मुझे, सही है? अच्छा, एकदम बढ़िया, very good very good very good, क्या बात क्या बात, एवरीथिंग इज गुड। ठीक है, तो ये जो चैप्टर है ना यार, aldehyde, ketone and carboxylic acids, देखो इसकी काफी सारी reactions ऐसी हैं जो पिछले जो हम लोगों ने चैप्टर्स पढ़े हैं, लेट्स से हाइड्रोकार्बन के कुछ Concepts काम में आएंगे, हेलो एल्केन्स एंड हेलो अरीन्स के कुछ Concepts काम में आएंगे, अल्कोहल, फिनॉल एंड ईथर की बहुत सारी reactions जो इस चैप्टर में रिपीट होने वाली है। इसी वजह से यहां तक आते आते आपका जो केमिस्ट्री है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, वो थोड़ा आसान होने लगता है। आसान क्यों होने लगता है? क्योंकि बहुत सारे Concepts ऐसे होते हैं बेटा जो पिछले वाले रिपीट होते हैं, बहुत सारी reactions as it is repeat होती है, कुछ बहुत ज्यादा नए Concepts अब नहीं होते इस केस में, समझ रहे हो? तो इसी वजह से ये जो चैप्टर है इसकी काफी सारा रिपीटेशन आपको देखने को मिलने वाला है। इस चैप्टर में हम लोग aldehyde, ketone की reactions देखेंगे और फिर उसके बाद जो आपके Carboxylic acids हैं उनकी प्रिपरेशन और उनकी फिजिकल एंड Chemical properties की बात इस session में होने वाली है। ठीक है जी, टाइमिंग कितना है इस लेक्चर का? ओ टाइमिंग तो यार अब देख लो, आ, देखते हैं कब तक चलता है, कोशिश करेंगे इसको फाइव आवर्स में खत्म करने का, है ना, पांच घंटे तो यार चलेगा ही। आ, और अगर पहले खत्म हो गया तो देख लेंगे, है ना। कई बार क्या होता है ना, क्लास के माहौल पे डिपेंड करता है, है ना, कि आप लोग कितनी ईमानदारी से पढ़ाई कर रहे हो, और मैं भी किस स्पीड से पढ़ा रहा हूं। कई बार वो सिंक्रोनाइज जब एकदम बढ़िया ढंग से हो जाता है ना रेजोनेंस, तो फिर उसके बाद क्लास के टॉपिक्स जो होते हैं फटाफट कवर होने लगते हैं। और कई बार ऐसा भी होता है यार क्लास की स्पीड थोड़ी धीमी भी हो जाती है ना, तो वो डिपेंड करेगा, देखते हैं कितने टाइम में कवर हो पाता है। लेकिन हम लोगों को टाइम से मतलब नहीं है, हमें जो मतलब है कि हर एक छोटा से छोटा जो टॉपिक है वो अच्छे से डिस्कस होना चाहिए। और वन शॉट का मतलब, मतलब जो हम लोग आज इतना टाइम हम लोग दिखा रहे हैं, जो हम लोग ले रहे हैं इतना टाइम इस सेशन के लिए, उसका वैल्यू वो हमें मिलना चाहिए, है ना, वो सबसे बड़ी चीज है। आ जाइए फिर, ऑल राइट, ऑल राइट। तो जनाब देखो आज हम लोग क्या क्या करेंगे। सबसे पहले introduction, preparation and physical properties of aldehyde and ketones. फिर आएगा बेटा chemical reactions of aldehyde and ketones, है ना। इसमें हम लोग अलग अलग पढ़ेंगे, aldehyde कौन सी शो करेगा, ketone कौन सी शो करेगा, ये अलग अलग होंगी। फिर उसके बाद आएगा preparation and physical properties of carboxylic acids, और सबसे लास्ट में आएगा chemical reactions of carboxylic acids. ये आपका जो अपना चैप्टर है इसका सीक्वेंस होने वाला है, मैंने आपको बताया। ऑल राइट, तो शुरुआत कर दी जाए फिर। वेटेज चैप्टर का बेटा दो से तीन क्वेश्चंस। अब देखो वेटेज में एक्चुअली है क्या चीज ना, मैं आपको बताता हूं। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में वेटेज का इसलिए एग्जैक्ट आप नहीं बता सकते क्योंकि एक ही क्वेश्चन आता है। ए ने बी से रिएक्ट किया, बी से सी से किया और सी ने डी से किया। अब ए से बी वाली जो रिएक्शन होती है वो तो होती है हेलो एल्केन हेलो अरीन वाली, बी से सी वाली जो होती है वो होती है अल्कोहल फिनॉल ईथर वाली, और सी से डी वाली होती है वो होती है aldehyde ketone carboxylic acid. समझ में आ रही मेरी बात? तो कॉन्सेप्ट्स ना एक दूसरे से इतने ज्यादा रिलेटेड होते हैं ना, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की यही तो खास बात है। हर चैप्टर अपने आप में इतना ज्यादा लिंक है कि एक भी छूटा तो दूसरे में कहानी गड़बड़ हो जाती है, है ना। तो ये प्रॉब्लम तो है और ये अच्छाई भी है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के साथ कि अगर एक समझ में आ गया तो आगे आने वाले चैप्टर भी बड़े आराम से समझ में आ जाते हैं। हाँ बिल्कुल सारे टॉपिक्स एकदम बढ़िया ढंग से कवर होंगे, ठीक है। ओके ओके ठीक है जनाब, बहुत बढ़िया बेटा, करते हैं स्टार्ट करते हैं। आ, सबसे पहले Introduction की बात कर लेते हैं। तो देखो हम लोग, आप लोगों ने नाम सुना होगा कार्बोनाइल ग्रुप का, सुना है क्या तुमने? आप लोगों ने नाम सुना होगा ना कार्बोनाइल ग्रुप, है ना। कार्बोनाइल ग्रुप बेटा किस ग्रुप को बोला जाता है, ये चीज मेरे हिसाब से आप लोगों को पता होगी। ये जो C double bond O group होता है इसको हम लोग कार्बोनाइल ग्रुप बोलते हैं, ठीक है। और ये जो चैप्टर है बेसिकली इसमें हम लोग बात करेंगे एक तो aldehyde की। आप सब लोग जानते हो aldehyde में ये जो सीओ ग्रुप होता है उसकी एक वैलेंसी पे अल्काइल ग्रुप लगा होता है और दूसरी पे हाइड्रोजन लगा होता है ना। तो हम लोग इस चैप्टर में aldehyde के बारे में बात करेंगे सबसे पहले। ऑलराइट, अगर दोनों वैलेंसी पे आपका अल्काइल ग्रुप लगा हो तो वो कौन सा ग्रुप बन जाएगा, वो आपका बेटा ketone बन जाएगा, है ना। और साथ साथ एक और फंक्शनल ग्रुप की भी इस चैप्टर में जो सबसे ज्यादा बात होएगी वो होगा Carboxylic acids, है ना, ये आप लोग जानते ही हो। तो इनके बारे में मेजर रिएक्शंस की बात होगी। कुछ आपका एस्टर हो गया, है ना, और इसके अलावा असाइल हैलाइड हो गया, इनके बारे में भी इसी चैप्टर में हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। आइए फिर, तो सबसे पहले स्ट्रक्चर ऑफ फंक्शनल ग्रुप, ये कौन से फंक्शनल ग्रुप की बात हो रही है बेटा अभी?
सबसे पहले हम लोग aldehyde एंड ketone की बात करने वाले हैं, ठीक है। तो भैया सारे लोग, आपके पास अगर नोट्स हैं पहले से बने हुए तो बहुत अच्छी बात है, जैसा मैं हमेशा कहता हूं, अब आपके पास वो टाइम नोट्स बनाने का है नहीं एक्चुअली, है ना। अब वो पानी एकदम सर से ऊपर जा चुका है। अब आपके पास जो टाइम है वो यही है, आप वन शॉट session देख रहे हो, जैसे ये चैप्टर खत्म होता है इसकी जो पीडीएफ होगी वो आपको मिल जाएगी आपकी ऐप पे। ऐप पे जाइए, वहां से पीडीएफ डाउनलोड कीजिए, नोट्स आपको मिल जाएंगे और वहां से एक बार आप बढ़िया ढंग से रिवाइज कर लीजिए ना। तो नोट्स वगैरह आपको साथ साथ बनाने की जरूरत एज सच नहीं होती है। इसी चैप्टर के साथ साथ ही मैं आ, आपको PYQs भी करवाता रहूंगा इसी चैप्टर के, है ना। जो PYQs होंगे वो साथ साथ ही करते रहेंगे, जैसे ही क्वेश्चन आएगा उस टॉपिक से रिलेटेड PYQ यहीं पे हो जाएगा, है ना। तो पूरा एकदम आपको बढ़िया ढंग से माहौल इस, इस चैप्टर का मिलने वाला है, ठीक। आ जाओ फिर। तो देखो एक बात बताओ, अगर मैं कार्बोनाइल ग्रुप की बात करूं तो कार्बोनाइल ग्रुप आप लोग बोलते हो सर यही होता है। मेरा सबसे पहला क्वेश्चन आपसे यह है कि what is the hybridization of carbon, what is the hybridization of carbon in this carbonyl group. पहला क्वेश्चन है मेरा, फटाफट से आप लोग बताइए what is the hybridization of carbon, जल्दी बोलो महाराज। हाँ जी, गुड आफ्टरनून बेटा सब लोगों को। अब अब थोड़े पढ़ाई वाले मोड में आ जाओ मुन्ना, पढ़ाई वाले मोड में आओ और अपने चारों तरफ पानी वानी एक साथ लेके बैठो जिस टेबल चेयर पे आप पढ़ाई कर रहे हो। और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि टेबल चेयर पे बैठ के ही पढ़ाई कर रहे हो, ऐसा ना हो कि सामने एकदम बढ़िया मूवी वूवी चल रही है कोई, है ना, हम सोफे पे टेबल पे बैठे हैं, एक टांग पे टांग धरा, पीछे तकिया लगा हुआ है ना, ऐसा कंफर्टेबल वाला माहौल नहीं बना के बैठना, एकदम बढ़िया टेबल चेयर लेके बैठो और ताकि एकदम बढ़िया चीज समझ में आए, है ना, तभी मतलब है भैया। हाँ, तो आप सब लोगों ने कहा कि साहब सर ये जो कार्बन है, ये वाला कार्बन एक पाई बॉन्ड बना रहा है, पाई बॉन्ड बना रहा है, इसका मतलब इसका हाइब्रिडाइजेशन sp2 है, और अगर हाइब्रिडाइजेशन sp2 है तो इसका मतलब इसकी जो स्ट्रक्चर होगी वो कैसी होगी बेटा, ट्राइगोनल प्लेनर होगी। सारी दुनिया जानती है कि अगर ट्राइगोनल प्लेनर स्ट्रक्चर हो तो जो बॉन्ड एंगल होता है वो कितना होता है, 120 डिग्री का होता है, ठीक है ना। तो यहां पर भी ये जो भी बॉन्ड एंगल होगा बेटा, ये सारे के सारे बॉन्ड एंगल कितने हैं, 120 डिग्री के, ठीक। अच्छा, अब एक बात मुझे और बताओ तुम, कार्बन और ऑक्सीजन में से किसका इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा होता है, विच इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, जल्दी बोलो। तो अब ये भी मेरे हिसाब से आप लोगों को पता है सर, ये तो आपने बच्चों वाला क्वेश्चन पूछ लिया, और हम अब बच्चे नहीं रहे सर, है ना, अब हम बच्चे नहीं रहे, neet का एग्जाम देने जा रहे हैं, थोड़े दिन बचे हैं अभी तो। ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा है तो इस पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को ऑक्सीजन अपनी तरफ खींच रहा होगा, ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव, कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज रहा होगा, ठीक है ना। तो अब अगर मान लो इस पाई बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन ने ले लिए, पाई बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन अगर इस ऑक्सीजन ने ले लिए तो कार्बन पे चार्ज आ गया पॉजिटिव, ठीक है, और ऑक्सीजन पे चार्ज आ गया नेगेटिव, ठीक है। अब मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, देखते हैं कितने लोगों को बेसिक्स पता है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के। मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि भाई एक बात बताओ, ये जो कार्बन है, ये कार्बन एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है या फिर एक न्यूक्लियोफिलिक सेंटर है, जल्दी बताइए।
हाँ, क्वेश्चन ये है कि ये वाला जो कार्बन है बेटा, ये इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है या फिर न्यूक्लियोफिलिक सेंटर है, ये बताओ। देखें, इससे आपको पता लगेगा कि कितने लोगों के बेसिक्स एकदम बढ़िया ढंग से क्लियर है। जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। हाँ, ये कौन सा सेंटर बेटा? अरे भाई कैसी बात कर रहे हो यार, ये जो कार्बन है, इस कार्बन पे चार्ज कैसा है? पॉजिटिव है ना। इस कार्बन पे चार्ज कैसा है? पॉजिटिव। बोलो ना, इस कार्बन पे चार्ज कैसा है? पॉजिटिव। अच्छा, अगर पॉजिटिव चार्ज है तो इसको किसकी जरूरत है बेटा? अगर इस पे पॉजिटिव चार्ज है तो इसको किसकी जरूरत है? सर इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। और जिसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है वो इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर होता है ना। तो इस बात को हमेशा ध्यान रखना कि ये जो कार्बन है बेटा, ये है इलेक्ट्रोफिलिक और ऑक्सीजन के पास इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सिस में है, तो ये कैसा होगा? न्यूक्लियोफिलिक होगा, है ना। तो ये तो न्यूक्लियोफिलिक सेंटर है और वो जो कार्बन है वो बेटा इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है, इस पे एक न्यूक्लियोफाइल आगे अटैक कर सकता है क्योंकि इसको इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है ना। तो ये छोटी छोटी बेसिक्स हैं जो आपको पता होने जरूरी है, ठीक है महाराज। चलो जी आगे बढ़ते हैं फिर, और सबसे पहले हम लोग बात करते हैं methods of preparation of aldehyde and ketone. सबसे पहले देखो, इसमें तीन तरह से मैं आपको करवाऊंगा। सबसे पहले वो मेथड्स की बात करेंगे जिन मेथड से aldehyde और ketone दोनों बनाए जा सकते हैं, सबसे पहली चीज। फिर उसके बाद मैं सिर्फ उन मेथड्स की बात करूंगा जिनसे सिर्फ aldehyde बनाए जा सकते हैं, और सबसे लास्ट में हम लोग उन मेथड्स के बारे में बात करने वाले हैं जिनसे सिर्फ और सिर्फ ketones फॉर्मेशन हो सकता है ना। तो तीन अलग-अलग तरीके से हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। अब गुड मॉर्निंग वाला कौन है ये? टाइम क्या हो गया है? अरे भैया ढाई बज रहे हैं। कौन से देश में रहते हो मुन्ना? कोई कह रहा सर गुड मॉर्निंग, कौन से देश के वासी हो? हैं, कोई पृथ्वी के दूसरे छोर पे तो नहीं रहते हो? हैं? हाँ चलो जी, तो आ जाइए सबसे पहले मेथड की बात कर लेते हैं, from oxidation of alcohols. Alcohol के Oxidation से aldehyde कैसे बनता है। पिछला जो चैप्टर था अपना, पिछला जो चैप्टर था अपना, उसमें हम लोगों ने ये चीज बात करी थी, है ना, याद है आप लोगों को? अरे पिछले वाले चैप्टर में बहुत डिटेल में पढ़ाया था भाई, ये याद है क्या तुम्हें कि अगर आपने वन डिग्री अल्कोहल का Oxidation किया, सर वन डिग्री अल्कोहल के Oxidation से बनता है aldehyde, याद है? और अगर मान लो आपने टू डिग्री अल्कोहल ले रखा है वन डिग्री की जगह, यस, तो टू डिग्री अल्कोहल के Oxidation से क्या बनेगा? ketone बनेगा। इसके बारे में हम लोग पहले ही बात कर चुके हैं, ठीक है। तो यही चीज है, अगर आपको aldehyde बनाना है तो वन डिग्री अल्कोहल का Oxidation कर दो और आपको माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेना पड़ेगा, याद है क्या तुम्हें? अगर आपने स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लिया, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लिया तो जो aldehyde होता है वो फर्दर Carboxylic acid में कन्वर्ट हो जाता है। तो लेट से ये आपका अल्कोहल है, ठीक है, वन डिग्री अल्कोहल है बेटा, और मैंने इसकी रिएक्शन करवा दी किसके साथ, पीसीसी के साथ, पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट। ये तो वन डिग्री आपका माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ना पीसीसी, लिखवा दिया था मैंने लास्ट क्लास में, सारी आपको वो सीरीज लिखवाई थी कि कौन सा माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है और कौन सा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। ये सारी चीजें हम लोगों ने अल्कोहल फिनॉल ईथर में डिस्कस करी थी, ठीक है ना। और मान लो यहां पर पीसीसी ले लो, पीडीसी ले लो, और क्या ले सकते हो, सीआरओ थ्री ले सकते हो एनहाइड्रस मीडियम में, है ना, ये सारी चीज ले सकते हो। ये बेटा टू डिग्री अल्कोहल है, तो टू डिग्री अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से क्या बन जाएगा, ketone बन जाएगा, ठीक है ना। क्या बनेगा बेटा, ketone बनेगा। एक और चीज मैं आपको यहां पर बताना चाह रहा हूं, है ना, एक और चीज मैं आपको बताना चाह रहा हूं, लेट से ऐसे लिखा हुआ है, ये वाला अल्कोहल लिखा हुआ है, अल्कोहल है वन डिग्री, ठीक है ना, और इसका ऑक्सीडेशन करवाना आपको पीसीसी के साथ, ठीक है, इसका ऑक्सीडेशन करवाना है पीसीसी के साथ। तो सुनियो मेरी बात मुन्ना, इधर देखना सारे लोग स्क्रीन पे, जब भी आप पीसीसी की बात करते हो, मेरा क्वेश्चन आपसे यह है, पीसीसी ये जो वन डिग्री अल्कोहल है इसका तो ऑक्सीडेशन कर देगा, क्या पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट डबल बॉन्ड को भी ऑक्सीडाइज कर देता है क्या? मुन्ना जी दादा एक बात बताओ, एक बात बताओ। अच्छा लक्ष्य जई वाले भी हैं इधर, अबे तुम यहां क्या कर रहे हो लक्ष्य जई वालों, अरे पढ़ाई करो अपनी जाके उधर भाई। हाँ मेरा क्वेश्चन बताओ, क्या पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट ये जो डबल बॉन्ड है क्या इसका भी ऑक्सीडेशन कर देगा? यस, हाँ जी करेगा क्या? डबल बॉन्ड नहीं कर पाएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ये एकदम आपने बढ़िया बात बोली है। ये भैया एक अच्छा क्वेश्चन हो सकता है, अगर neet को फंसाना होगा ना तो यहां पर फंसा सकता है आपको। डबल बॉन्ड के साथ पीसीसी कोई छेड़खानी नहीं करता है ना, ये अपने सीधे रास्ते आता है और सीधे रास्ते जाता है, इधर उधर गलियों में भटकता हुआ नहीं जाता ये तुम्हारी तरह है। स्कूल में जाते थे ना तुम, तो मुझे पता है कहीं ना कहीं आ, आ, उस वाली गली से, आज उस वाली गली से, है ना। इसका ध्यान, इसका ध्यान सिर्फ और सिर्फ किस पे रहता है, आपका जो वन डिग्री अल्कोहलिक ग्रुप है उस पे रहता है, उसको आप aldehyde में कन्वर्ट कर दोगे, बाकी डबल बॉन्ड के साथ ये छेड़खानी नहीं कर सकता। कोई कह रहा सर जोन्स रिएजेंट यूज कर सकते हैं क्या? जोन्स रिएजेंट बेटा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, उसको आप इस रिएक्शन में यूज नहीं कर सकते। एम्स 2004 का क्वेश्चन है, एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ना, बहुत आसान क्वेश्चन, बढ़िया क्या है इसमें, है ना, ये बहुत इजी क्वेश्चन है। देखो ये क्या दे रखा है, वन डिग्री अल्कोहल दे रखा है और वन डिग्री अल्कोहल को aldehyde में कन्वर्ट करना तो सारी दुनिया जानती है पीसीसी होगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, है ना। ये तो विद इन सेकंड, बस दो चार पांच सेकंड में खत्म हो गया रिएक्शन। बस आगे चलते हैं बेटा, आगे चलते हैं। अच्छा, अल्कोहल से एक और बनाने का तरीका है कैटालिटिक डिहाइड्रोजनेशन, है ना, कैटालिटिक डिहाइड्रोजनेशन ऑफ अल्कोहल। ये भी हम लोगों ने पिछले वाले चैप्टर में रिएक्शन पढ़ी थी। लेट से आपके पास वन डिग्री अल्कोहल है, कौन से डिग्री का? वन डिग्री अल्कोहल है। इसकी वेपर्स को आपने रेड हॉट कॉपर ट्यूब में से पास करवाया। टेम्परेचर कितना होता था याद है क्या तुम्हें? रेड हॉट कॉपर ट्यूब में से आपने पास करवाया, 573 केल्विन टेम्परेचर हुआ करता था। तो वन डिग्री अल्कोहल ऑक्सीडाइज हो जाता था किसमें? Aldehyde में। याद है तुम्हें ये चीज? वन डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीडाइजेशन हो जाता था aldehyde में। और अगर मान लो आपने यहीं पर टू डिग्री अल्कोहल की वेपर ली, यस, ये टू डिग्री अल्कोहल है, इसकी वेपर्स को आपने रेड हॉट कॉपर ट्यूब में से पास करवाया, बताओ क्या बनेगा? सर हमने पढ़ा है इससे बन जाएगा ketone. अच्छा एक बात और बताओ, अगर मान लो आपने टू डिग्री अल्कोहल की जगह थ्री डिग्री अल्कोहल ले लिया होता तो थ्री डिग्री अल्कोहल से क्या बनता? मुन्ना जी जल्दी बताइए, थ्री डिग्री अल्कोहल से क्या बनता? थ्री डिग्री अल्कोहल से क्या बनता, जल्दी बताओ, अभी पता लगेगा तुम कितना पढ़ाई कर रहे हो। थ्री डिग्री अल्कोहल से क्या बनेगा? हाँ जल्दी बताइए। कोई रिएक्शन नहीं होगी बेटा। अगर कोई ये कह रहा है कि कोई रिएक्शन नहीं होगी, वो बिल्कुल गलत बात कह रहा है, वो बिल्कुल गलत बात कह रहा है। एल्कीन बनेगी, क्या बात है, यश ने बिल्कुल सही जवाब दिया। और मैं देख रहा हूं बहुत सारे बच्चे, ओहो अब तो नाम भी नहीं पढ़ पा रहा मैं। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो बेटा, थ्री डिग्री अल्कोहल अगर आप लोगे इस रिएक्शन में तो एल्कीन का फॉर्मेशन हो जाएगा, है ना, एलिमिनेशन हो जाएगा। यस, अगर आपने वन डिग्री और टू डिग्री अल्कोहल लिया है तो उनका होता है मुन्ना जी क्या, Oxidation. और अगर आपने थ्री डिग्री अल्कोहल लिया है तो उससे हो जाता है एलिमिनेशन। इस चीज का आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक और बहुत ही आसान रिएक्शन लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन जिसका नाम है ozonolysis. Yes, ozonolysis of alkene. देखो जी, इस रिएक्शन में यह हाइड्रोकार्बन की रिएक्शन है। ओजोनोलिसिस में क्या होता है मैं आपको एक बार पूरा डिटेल में बता देता हूं, फिर उसके बाद इसकी शॉर्ट ट्रिक भी लिख लेंगे, है ना। तो देखो ओजोनोलिसिस में होता क्या है, जैसे लेट से ये आपका डबल बॉन्ड है, ठीक है, ये डबल बॉन्ड है, इसमें सबसे पहले रिएक्शन करवाई जाती है किसके साथ, ओजोन के साथ, in the presence of CCl4, ठीक है, in the presence of CCl4। अभी हम लोग रिडक्टिव ओजोनोलिसिस की बात कर रहे हैं बेटा सबसे पहले, है ना, हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, रिडक्टिव ओजोनोलिसिस, है ना, क्योंकि यही हमारे काम का है। ऑक्सीडेटिव से कई बार वो आ, Carboxylic acid बन जाएगा, aldehyde बनाना है ना, है ना, aldehyde बनाना है हमें। तो आपने ओ थ्री के साथ CCl4 के साथ रिएक्शन करवाई in the presence of CCl4, तो क्या बनता है सर? सबसे पहले याद है आप लोगों को क्या बनता था सर? ओजोनाइड का फॉर्मेशन होता है। इसको आप क्या कहते हो? अरे बोलो ना, इसको क्या कहा जाता है? ओजोनाइड कहा जाता है। कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन टूट जाएगा, है ना, यहां से डबल बॉन्ड टूट गया सर, ओजोनाइड बन गया। और इसके बाद इसकी रिएक्शन करवाई जाती है जिंक H2O के साथ। तो क्या होता है, यहां से ये वाला बॉन्ड टूटेगा, यहां से ये वाला बॉन्ड टूटेगा, ये वाला ऑक्सीजन कार्बन के पास चला जाएगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा, है ना, टू सी डबल बॉन्ड बन जाएंगे। अगर यहां पर आर और एच ग्रुप हुआ तो aldehyde बनेगा, और दोनों जगह अगर आर ग्रुप हुआ तो ketone बन जाएगा, है ना। याद है तुम्हें? यस, ये चीज तुम्हें याद है कि नहीं है? पढ़ा है ना आप लोगों ने। तो ये तो इसको पूरा ढंग से लिखने का तरीका। और अगर आप शॉर्टकट देखना चाहते हो इसका, डायरेक्ट अगर आप मेथड लिखना चाहते हो, डायरेक्ट प्रोडक्ट लिखना चाहते हो, तो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन को तोड़ो, एक ऑक्सीजन इधर और एक ऑक्सीजन इधर जोड़ो, काम खत्म हो गया, बस, है ना, काम खत्म हो गया। देखो C double bond O, C double bond O, दो मोल बन जाएंगे सी डबल बॉन्ड ओ के। समझ में आ गई क्या तुम्हें मेरी बात? हाँ जी, क्या आपको मेरी बात समझ में आ गई? देखो अगर मैं इसका एक एग्जाम्पल लिखता हूं, है ना, सुनो देखो अभी समझ में आएगा तुम्हें। C H three C H double bond C H C S three, और आपसे कहा गया, आपसे कहा गया कि इसका ओजोनोलिसिस करवाइए O three C C L four और फिर जिंक एच टू ओ के साथ रिएक्शन करवानी है, ठीक। तो क्या होगा, सुनो सुनो मुन्ना, इस वाले बॉन्ड को ब्रेक करो यहां से, एक ऑक्सीजन इधर एक ऑक्सीजन इधर, लिखो C S three C H O बन गया, कितने मोल, दो मोल बन जाएंगे सर एसिटल्डिहाइड के। याद आ रहा है कुछ? अरे याद आ रहा है। और अगर मान लो इसकी जगह मैं, इसकी जगह मैं ये वाली एल्कीन ले लेता हूं, ये वाली एल्कीन ले लेता हूं, तो क्या दिक्कत है इसमें? इसमें भी हमें तो कोई दिक्कत नहीं है, क्यों बोलो ना। अरे भैया डायरेक्ट प्रोडक्ट बनाना है, डायरेक्ट प्रोडक्ट बनाने की विधि आपको पता है, तरीका आपको पता है, है ना। यहां पर डबल बॉन्ड तोड़ना है, एक ऑक्सीजन इधर और एक ऑक्सीजन इधर जोड़ना है। ऑलराइट, तो जैसे इधर से तो बन जाएगा ketone, ये देखो इधर से क्या बन गया बेटा, ketone बन गया, और दूसरी साइड से क्या बनेगा, C S three C H C H three C H O, इस साइड से aldehyde बन जाएगा। अरे याद आ रहा है तुम्हें कुछ? हाँ जी याद आ रहा है ना, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। क्या कह रहे हो भाई, watch your stream on your phone, it's weird voice coming. हाँ क्या बात कर रहे हो, वियर्ड वॉइस है, कैसी आवाज, वियर्ड वॉइस कैसी आ रही है यार? मैं तो नहीं निकाल रहा वियर्ड वॉइस, मैं तो एकदम अच्छे से ही बोल रहा हूं, है। हाँ देखो, अब अगर मान लो ऐसा कुछ आ जाए, एक से ज्यादा डबल बॉन्ड आ जाए, अगर मान लो एक से ज्यादा डबल बॉन्ड आ गया तो सर क्या करें, इसके ओजोनोलिसिस से क्या बनेगा, इसके ओजोनोलिसिस से क्या बनेगा? तो यहां पर भी देखो, यहां पर भी देखो, तरीका बिल्कुल सेम है, है ना, आ, तरीका बिल्कुल सेम है बेटा। यहां पर भी ये वाला पाई बॉन्ड तोड़ना है, जितने भी पाई बॉन्ड है सबको तोड़ दो, एक ऑक्सीजन इधर एक ऑक्सीजन इधर जोड़ दो, ये वाला पाई बॉन्ड तोड़ो, एक ऑक्सीजन इधर एक ऑक्सीजन इधर जोड़ दो, ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही? तो यहां से क्या बना, C S three C H O बन गया, है ना, C H three C H O बन गया, एक मोल तो ये रहा। और देखो इधर से भी C S three C H O, इसका मतलब इसके दो मोल बन जाएंगे। और यहां से क्या बना है, यहां पर देखो अच्छे से, है भाई, अरे दादा इधर से देखो, इधर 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 इधर, यहां से देखो ना, यहां से क्या बनेगा, C H O C H O बनेगा, C double bond O H C double bond O H. बताओ देखे, ठीक है, क्या तुम्हें ये चीज समझ में आई क्या? क्या तुम्हें चीज समझ में आई क्या? यस। और, और देखो, अगर तुमसे कोई कह दे, अगर कोई तुमसे पूछ ले कि बेंजीन के ओजोनोलिसिस से क्या बनेगा, क्या पूछ ले आपसे कि बेंजीन के ओजोनोलिसिस से क्या बनेगा, तो क्या आप लोग बता पाओगे क्या बनेगा? हाँ जी, क्या आप लोग बता पाओगे बेंजीन के ओजोनोलिसिस से क्या बनने वाला है? सारे लोग देखो, देखे बेटा, सारे लोग इसको करने की कोशिश करो, बेंजीन के ओजोनोलिसिस से क्या बनेगा? अरे क्या बात कर रहे हो, आवाज सही नहीं आ रही क्या? ईमानदारी से बताओ यार, है भाई सही बताओ यार, वही सही नहीं आ रही क्या? कितने लोग ऐसे हैं जिनको लग रहा है सर आवाज सही नहीं आ रही? मजे मत लो, मजे ले लेना। हम्म, ईमानदारी से बताओ, वो फिर तुम्हारा टाइम वेस्ट होगा, तुम्हारा टाइम वेस्ट होगा फिर। क्लियर है? नॉट प्रॉपर क्लियर वॉइस, सही तो आ रही है। अब लो आ रही, थोड़ी वॉइस बढ़ा ले यार अपने उसकी, हैं? <laughs> एक बता क्या कह रहा है, एक कह रहा है सर इसके कानों को हार्पिक से साफ करो, हैं, इसके कानों को हार्पिक से साफ करो। कोई कह रहा है काने को हार्पिक से साफ करो, ठीक है। तो आओ देखो इधर देखो, तो बेटा इसमें कैसे प्रोडक्ट बनाना है, तरीका आज भी बिल्कुल सेम है महाराज, तरीका बिल्कुल सेम है। क्या करना है सर, इस वाले बॉन्ड को तोड़ो, डबल बॉन्ड तोड़ो, डबल बॉन्ड तोड़ के एक ऑक्सीजन इधर एक ऑक्सीजन इधर जोड़ दो, ठीक है। और देखो यहां पर भी ये वाला डबल बॉन्ड तोड़ो, एक ऑक्सीजन इधर एक ऑक्सीजन इधर जोड़ दो, ये वाला डबल बॉन्ड तोड़ो, एक ऑक्सीजन इधर और एक ऑक्सीजन इधर जोड़ दो, है ना, ऐसा ही होता है। तो अब यहां से देखो क्या बना है, H C double bond O C double bond O H, क्या बना देखो, H C double bond O C double bond O H, और इसके कितने मोल बन जाएंगे, तीन मोल बन जाएंगे बेटा, है ना। आप देख लो हर कहीं से, हर कहीं से H C double bond O C double bond O H C H O C H O, कितने मोल बन गए, तीन मोल बन गए। समझ में आई बात? ठीक है, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। तो ये ओजोनोलिसिस रिएक्शन जो है ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इस पे काफी सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं, ठीक है। चलिए फिर एआईपीएमटी 2007 का क्वेश्चन करिए। क्या कह रहा है question, a compound with the molecular formula C five H ten, C five H ten है that yields acetone on ozonolysis. जल्दी बताओ किसके ओजोनोलिसिस से, सिर्फ और सिर्फ ओजोनोलिसिस से सिर्फ और सिर्फ एसीटोन बनेगा। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, खटाखट बताओ देखें। और ये क्वेश्चन है बेटा एआईपीएमटी 2007 का, रिपीट हो सकते हैं ऐसे क्वेश्चन। हाँ जल्दी बताइए, जल्दी यार, जल्दी बताइए बेटा, जल्दी बताइए। अरे ठीक है, हार्पिक को छोड़ दो भाई, थोड़े दिनों बाद एग्जाम है, थोड़े दिनों बाद तुम्हारा एग्जाम है यार, neet का एग्जाम है, बताओ तुम हार्पिक पे लगाए लगे पड़े हो यहाँ। हाँ हाँ बेटा, रिंग भी टूट जाएगी, रिंग टूट जाएगी बिल्कुल, हाँ रिंग टूट जाएगी, बिल्कुल टूट जाएगी। बताइए कौन से ऑप्शन पे टिक कर दे, कौन से ऑप्शन पे टिक करें, हाँ बहुत सारे लोग कह रहे हैं सर ए ऑप्शन पे टिक कर दो। बेटा देखो two methyl but two ene, two methyl but two ene की स्ट्रक्चर बनानी आनी चाहिए। देखो पहली चीज तो ब्यूट है, इसका मतलब ऐसे बना लो, और टू इन मतलब ऐसे बना लो, और टू मिथाइल लिखा है वन टू, टू मिथाइल मतलब ऐसे लिखा है, ठीक है ना। तो ये हो गया बेटा two methyl but two ene. अगर मैंने इसका ओजोनोलिसिस करवाया, इसका ओजोनोलिसिस करवाया तो देखो इधर से क्या बनेगा सर, इसके ओजोनोलिसिस से एक तो ketone मिल रहा है हमें, कोई दिक्कत है ही नहीं, ठीक है ना, ketone मिल गया। और बेटा दूसरी साइड से क्या मिलेगा, देखो C S three C H O बन जाएगा। दूसरी साइड से क्या बनेगा बेटा, C S three C H O बनेगा, ठीक है ना। समझ में आ गई क्या मेरी बात? अरे भैया इसी को तो एसीटोन कहते हो मुन्ना, अरे यही तो है यार एसीटोन, है ना, एसीटोन इसका कॉमन नेम है बेटा। और ये जो C S three C H O है ना, ये है एसिटल्डिहाइड। क्या है ये? एसिटल्डिहाइड है, ये भी इसका कॉमन नेम है ना, इसका कॉमन नेम एसीटोन और ये है एसिटल्डिहाइड। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, बहुत बढ़िया। आगे चलो देखें, अगला मेथड है फ्रॉम हाइड्रोलिसिस ऑफ एल्काइन। और ये वाली जो रिएक्शन है बेटा, ये भी कौन सी चैप्टर की रिएक्शन है? हाइड्रोकार्बन। कौन से चैप्टर की रिएक्शन है? हाइड्रोकार्बन चैप्टर की। याद है तुम्हें? हाइड्रोलिसिस ऑफ एल्काइन, एल्काइन का हाइड्रोलिसिस करना है तो बताओ किसकी प्रेजेंस में होता है हाइड्रोलिसिस एल्काइन का? जैसे मान लो आ, ये वाला आपका एल्काइन है, मैंने लिया है, सबसे पहले सबसे छोटा एल्काइन ले लेते हैं, सबसे छोटा एल्काइन ले लेते हैं। इसको क्या कहते हो आप? इथाइन है, हाँ जी, अरे भाई ये इथाइन है ना, और इसकी रिएक्शन करवा देते हैं किसके साथ? H G S O four और H two S O four के साथ, है ना। H G S O four H two S O four की बजाय कई बार, कई बार वो कंजूसी कर देता है लिखने में, इतना लिख देता है सिर्फ एच टू प्लस और एच प्लस, है ना। तो आपको समझ जाना है, आपको समझ जाना है कि ये H G S O four और एच टू एस ओ फोर ही दिया हुआ है। मेरी बात समझ में आ रही? ऑलराइट, तो इसमें करते क्या है, इसमें करते क्या है बेटा, इसमें वाटर मॉलिक्यूल का एडिशन करते हैं अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकोव रूल। क्या किया जाता है इसमें, जल्दी बताइए सारे लोग। हाँ, इसमें क्या किया जाता है बेटा, मार्कोनिकोव रूल के अकॉर्डिंग हम लोग एडिशन करते हैं किसका, वाटर मॉलिक्यूल का, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, ठीक। कैसे करते हैं सर? देखो एक पाई बॉन्ड ब्रेक होगा, एक पाई बॉन्ड ब्रेक होने से एक कार्बन पे एच लगा दो और दूसरे कार्बन पे OH लगा दो, एक कार्बन पे एच और दूसरे कार्बन पे OH, ये लग गया। अरे भैया क्या आप इसको इनोल कहते हो क्या? हाँ जी, अरे क्या आप इसको इनोल कहते हो? क्या बात हो गया यार वॉइस में, अब सर वॉइस बहुत लो हो गई है। एक मिनट रुको बेटा, देखें इलाज करते हैं इस वॉइस का भी, एक मिनट रुको, आप होल्ड करो। हाँ अभी कर रहे हैं भाई, कर रहे हैं, कर रहे हैं, वॉइस का भी देखते हैं क्या, क्या चक्कर है। हाँ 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 बेटा वॉइस कर रहे हैं, कर रहे हैं, ठीक कर रहे हैं।
हाँ जी, तो बेटा देखो अब जैसे आपका इनोल बना, आप लोगों को पता है कि भैया इनोल जो होता है सर वो तो कम स्टेबल होता है, है ना सर। इनोल फॉर्म जो है वो तो कम स्टेबल होती है, और सर ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, ketone में। अब देखो ketone में कैसे कन्वर्ट होता था, आपने नाम सुना टोटोमराइजेशन का, टोटोमेरिज्म हो जाएगी यहां पर, क्या हो जाएगा, टोटोमराइजेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, टोटोमराइजेशन हो जाएगा। कैसे, टोटोमराइजेशन में क्या होता था, है ना, ये वाला जो बॉन्ड है, ये वाला जो बॉन्ड है बेटा यहां शिफ्ट हो जाता था, और यहां से ये वाला जो हाइड्रोजन है वो अगर मैं इसको नंबर वन दे दूं, टू दे दूं, थ्री दे दूं, वन से चला जाएगा थ्री पे, वन थ्री शिफ्ट होता था, और इसके बाद बन जाएगा एसिटल्डिहाइड। क्या बन गया इससे, एसिटल्डिहाइड बन गया। क्या मेरी बात समझ में आ रही है आपको? हाँ जी, क्या आपको मेरी बात समझ में आई? Aldehyde बन गया। ये है बेटा हाइड्रोलिसिस ऑफ एल्काइंस, ये है हाइड्रोलिसिस ऑफ एल्काइंस, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया जी। हाँ, अब देखो अगर मान लो अगर इथाइन की जगह, अगर इथाइन की जगह कोई दूसरा एल्काइन होता, सुना सुनना सुना, देखो कहानी में ट्विस्ट है अभी तो। अगर इथाइन की जगह कोई दूसरा एल्काइन होता, जैसे ये वाला एल्काइन है, और इसमें मुझे वाटर मॉलिक्यूल का एडिशन करना है अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकोव रूल, कैसे होगा सर? ये वाला पाई बॉन्ड टूटेगा, पाई बॉन्ड टूटेगा, आपका जो वाटर का H है उस कार्बन पे जाके जुड़ेगा जिसपे पहले से हाइड्रोजन ज्यादा हो, है ना, तो यहां H जुड़ेगा और इस कार्बन पे OH, है ना। मार्कोनिकोव रूल मेरे हिसाब से आपको सिखाने की जरूरत थोड़ी ना है यार, अभी अभी तुम्हें मार्कोनिकोव रूल सिखाने की जरूरत थोड़ी ना है यार। देखो यहां पर लग गया OH और यहां है बेटा डबल बॉन्ड CH2। ये क्या है बेटा, क्या मैं इसको भी इनोल कह सकता हूं? क्या मैं इसको इनोल कह सकता हूं? सर बिल्कुल कह सकते हो। और क्या इसका भी टोटोमराइजेशन हो जाएगा क्या? जल्दी बोलियो, क्या इसका भी टोटोमराइजेशन हो जाएगा? सर कैसे होगा? ये वाला जो बॉन्ड है बेटा, इस वाले बॉन्ड को यहां शिफ्ट कर दो, ये नंबर वन टू थ्री हाइड्रोजन यहां से भगा के इस पे भेज दो, तो यहां तो आ गया डबल बॉन्ड, और इससे क्या बन जाएगा, C H three C double bond O C H three, ketone बन गया बेटा। इसको आप कॉमन नेम इसका क्या है, एसीटोन है। इसका कॉमन नेम क्या है, एसीटोन है, ठीक है। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा। तो यहां से बताऊं तुम्हें, यहां से तुम्हें क्या चीज याद रखनी है, यहां से आपको एक चीज याद रखनी है कि अगर आपने इथाइन लिया, क्या लिया आपने, अगर आपने इथाइन लिया तो aldehyde बनेगा, तो क्या बनेगा, aldehyde बनेगा। और इथाइन के अलावा अगर कोई दूसरी एल्काइन आपने ले ली, इथाइन के अलावा अगर कोई दूसरी एल्काइन आपने ले ली तो उससे क्या बनेगा, ketone बनेगा। इस बात को याद रख लोगे क्या? हाँ ना बोलो देखें, यस। क्या आपने इस चीज को याद रख पाओगे आप? क्या आप इस चीज को याद रख पाओगे कि अगर आपने इथाइन लिया तो उससे aldehyde बनेगा, इथाइन के अलावा any other, एनी अदर एल्काइन अगर आपने लिया, अगर कोई दूसरा एल्काइन आपने लिया तो उससे क्या बनेगा, ketone बनेगा। इस बात को याद रखो। और अगर आपको विश्वास ना हो, है ना, विश्वास ना हो तो करके देख लेना खुद से, अपने आप ही विश्वास हो जाएगा। समझ में आई मेरी बात? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, वेरी गुड। तो ये वो मेथड्स थे, ये वो मेथड्स थे जिनसे aldehyde भी बनाया जा सकता है और जिनसे ketone भी बनाया जा सकता है, ठीक है ना। अच्छा, अब एक बात सुनो, अब हम लोग ऐसे मेथड्स के बारे में बात करने वाले हैं जिनसे सिर्फ और सिर्फ aldehyde बनाया जा सकता है, aldehydes ओनली। इन मेथड से सिर्फ क्या बनाया जा सकता है, aldehyde बनाया जा सकता है ना। हम लोग ऐसे मेथड्स के बारे में बात करने वाले हैं। और इसमें सबसे पहली रिएक्शन, सबसे पहली रिएक्शन है जिसका नाम है बेटा रोजनमुंड Reduction रिएक्शन। एक बहुत ही आसान सी रिएक्शन, बहुत आसान रोजनमुंड Reduction रिएक्शन मेरे हिसाब से सारी दुनिया जानती है कि आपको क्या करना होता है। आपको क्या करना होता है, असाइल हैलाइड लेना है, एसिड हैलाइड लेना है, उसका हाइड्रोजनेशन करवाना है बेटा, Reduction करवाना है, किसकी प्रेजेंस में, पीडीबीएसओ4 की प्रेजेंस में। याद है क्या तुम्हें? क्या आपको ये रिएक्शन याद है? सर इसमें प्रोडक्ट कैसे बनता था? सर इसमें carbon hydrogen, carbon chlorine bond तोड़ते थे, एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर जोड़ देते थे, है ना। तो यहां से बन जाएगा aldehyde, एसिड aldehyde बनेगा, है ना। सिर्फ और सिर्फ aldehyde बनाया जा सकता है, सिर्फ और सिर्फ aldehyde बनाया जा सकता है। इस मेथड से आप ketone नहीं बना सकते। ये एक बहुत ही आसान सी रिएक्शन है ना, बहुत आसान है। H two P D B S O four, yes, हाँ भाई सर ये सब ऑर्गेनिक कंपाउंड है ना, वाह क्या क्वेश्चन पूछा है बेटा ने, देख रहे हो आप जनाब का क्वेश्चन देख रहे हो, ऑर्गेनिक ही तो है भाई, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं यार, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो इसमें क्या पढ़ाऊंगा मैं तुम्हें, उर्दू थोड़ी पढ़ा रहा हूं, हैं? हाँ ये देखो, इसको क्या बोला जाता है, this is benzoyl chloride. इसका नाम क्या है मुन्ना, this is benzoyl chloride. क्या नाम है बेटा, बेंजोयल क्लोराइड। अगर आपने इसका हाइड्रोजनेशन करवाया, एक एच इधर एक एच इधर जोड़ दो, और यहां से भी क्या बन जाएगा, सिर्फ और सिर्फ एसिड aldehyde बनेगा इस मेथड से, सॉरी aldehyde बनेगा, है ना, जिसको हम बेंजाल्डिहाइड कहते हैं। इस मेथड से कभी भी कभी भी ketone नहीं बनाया जा सकता, इस बात को आप याद रखोगे। ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है भाई, है ना, ये रिएक्शन काफी इंपॉर्टेंट है। ऑलराइट, ठीक है जी, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। आइए फिर एक क्वेश्चन करते हैं इस पे, neet 2020 का क्वेश्चन है। देखो ये neet का क्वेश्चन है, इसको ना मेरी गारंटी है तुम देखते ही निपटा दोगे, देखते ही निपटा दोगे। बताओ कौन सा ऑप्शन सही है, जल्दी बताओ। देखें सर वॉइस क्लियर नहीं है, कान में चुभ रही है। बेटा चल रहा है अभी एक्सपेरिमेंट चल रहा है ना, तो ये जब ठीक हो जाएगा तो ठीक आने लगेगी, तब तक थोड़ा झेलना पड़ेगा तुम्हें। हाँ ये माइक चेंज करेंगे, एक मिनट। हाँ।
हाँ कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? बहुत ही बढ़िया बेटा, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया सर, ऑप्शन नंबर ए सही लग रहा है, है ना। अब बताओ ये क्वेश्चन कौन से साल का है, देख रहे हो तुम? हाँ बेटा माइक चेंज कर रहे हैं, कर रहे हैं बेटा। अब ये सारी चीज तुम्हारे लिए तो हो रही है यार, ये क्लास तुम्हारे लिए हो रही है, और तुम्हें अगर ढंग से सब कुछ चीज नहीं सुनाई देगी है ना, तो फिर कैसे काम चलेगा। ये सारी मेहनत तुम्हारे लिए तो है। संडे है, देखो संडे का दिन है, आज हमारा वीक ऑफ का दिन है, और फिर भी आपके लिए क्लास ले रहे हैं, है ना, तो ये तुम्हारे भले के लिए तो है। बेंजोइल क्लोराइड होगा बेटा, अभी हम लोगों ने बात कर ली, ऑप्शन नंबर ए सही है। अच्छा ये, ये वाला बताऊं क्या भाई, इसमें बताने की भी जरूरत है क्या तुम्हें? एक बात बताओ, ये कौन से साल में आया? ए I P M T 2002 का क्वेश्चन है। यहां एच लगाओ, यहां एच लगाओ, आर सी एच ओ बन जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। बताओ अब इसमें क्या ही बताएं भाई, ऐसे क्वेश्चन आते हैं neet में यार। बताओ तुमने अगर एक बार अच्छे से रिवाइज कर लिया ना, अच्छे से रिवाइज कर लिया तो फिर neet का क्वेश्चन गलत हो ही नहीं सकता। ठीक, आगे चलते हैं, एक और रिएक्शन की बात करते हैं, है ना, और इस रिएक्शन का नाम है स्टीफन रिएक्शन। क्योंकि नेम रिएक्शन है इसी वजह से काफी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। ठीक है, अच्छे से समझना इस रिएक्शन को, होती क्या है। हाँ होती क्या है बेटा, देखो अभी बेटा ठीक हो जाएगा, आवाज ठीक हो जाएगी, अभी थोड़ी सी वेट करो आप। स्टीफन रिएक्शन क्या होती है सुनना। सबसे पहली चीज, हम लोग इसमें नाइट्राइल नाम सुना है तुमने, आपने नाइट्राइल है ना, एल्काइल नाइट्राइल्स, ये क्या होते हैं? नाइट्राइल मतलब साइनाइड, सीएन ग्रुप जिसमें प्रेजेंट होता है ना उसको हम लोग नाइट्राइल्स बोलते हैं। क्या करते हैं इसमें बेटा, एल्काइल नाइट्राइल लिया और इसका Reduction करवाया जाता है, इसका Reduction करवाया जाता है in the presence of SnCl2 plus HCl। ठीक है, क्या करते हैं बेटा इसमें SnCl2 plus HCl की प्रेजेंस में इसका Reduction करवाया जाता है। Reduction का मतलब होता है एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, है ना, दो मोल नेसेंट हाइड्रोजन, है ना, कौन से दो मोल नेसेंट हाइड्रोजन के यूज होंगे। देखो प्रोडक्ट कैसे बनाया जाता है, इसमें क्या करना आपको, कार्बन नाइट्रोजन के बीच एक ये जो पाई बॉन्ड है, एक पाई बॉन्ड को ब्रेक करना है। जैसे एक पाई बॉन्ड ब्रेक करोगे, एक कार्बन और एक नाइट्रोजन की एक एक वैलेंसी खाली हो जाएगी, एक वैलेंसी पे H लगा दो, यहां पर भी H लगा दो, तो क्या बन जाएगा, R C H double bond N H बन जाएगा। ठीक है, और बेटा इसको बोला जाता है इमाइन। क्या बोला जाता है इसको? इमाइन बोला जाता है। अगले स्टेप में सिंपल सिंपल आपको इसका हाइड्रोलिसिस करवाना है, सिंपल हाइड्रोलिसिस करवाना है बेटा। यहां से क्या होगा, इस वाले बॉन्ड को तोड़ो, हाइड्रोलिसिस में H2 ऐसे लिख दो, आर सी एच ओ बन जाएगा। देखो ये रहा हमारा प्रोडक्ट aldehyde. बाकी बाई प्रोडक्ट क्या बना है उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें तो ये पता होना चाहिए कि सर aldehyde बन जाएगा। बताइए ठीक है, समझ में आई क्या मेरी बात? अरे कोई दिक्कत है इसमें? आसान है ना, आसान सी रिएक्शन है। देखो और देखो, और इसमें एग्जांपल देख लो, है ना, और तुम्हें समझ में आ जाएगा। लेट से ये वाला लिखा होता C H three C H two C triple bond लिखा होता, ठीक है ना, और आपसे कहा जाता sir S N C L two plus H C L के साथ रिएक्शन करवाओ, ठीक है ना, तो आप क्या कहते? तो आप कहते सर इसका Reduction करवाना है, एक पाई बॉन्ड तोड़ देना है, एक पाई बॉन्ड तोड़ो, दोनों कार्बन नाइट्रोजन की एक एक वैलेंसी खाली कर दो, और जो वैलेंसी खाली हुई है बेटा उस पर क्या जोड़ दो सर, उस पर जुड़ जाएगा H, C H double bond N जुड़ गया, इमाइन बन गया, और फिर इसका हाइड्रोलिसिस करवा दो। बताओ कितनी आसान रिएक्शन है। अरे बोलो ना यार, यहाँ ओ यहाँ एच टू, तो इधर से बन जाएगा C H three C H two C H O. ये रहा सर aldehyde आपकी स्क्रीन पर लिखा है, ठीक है, क्या बन गया बेटा, aldehyde आपकी स्क्रीन पे बन गया। आसान है कि नहीं है? यस, आसान है कि नहीं है बेटा? हाइड्रोजन जो होता है, नेसेंट हाइड्रोजन, वो प्रोड्यूस होता है S N C L two plus H C L से ना। Reduction का मतलब ही एडिशन ऑफ हाइड्रोजन या फिर removal of more electronegative element होता है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सी रिएक्शन है मेरे हिसाब से, स्टीफन रिएक्शन नेम रिएक्शन है, नेम रिएक्शन होने की वजह से ये रिएक्शन थोड़ी सी है ना, थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बन जाती है। क्लियर? चलो फिर आगे बढ़ते हैं, एक और रिएक्शन की बात करते हैं जिससे आप aldehyde बना सकते हो, और उसका नाम है फ्रॉम डाइबेल एच। ये डाइबेल क्या होता है भाई? What is DIBAL? बेटा इसकी मैकेनिज्म की जरूरत नहीं है आपको, देखो सही भाई, अभी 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 क्योंकि हम लोग रिवीजन कर रहे हैं ना, तो रिवीजन में वो चीज पढ़ो जो जो एग्जाम में पूछी जाएगी, है ना। S N C L two plus H C L Stephen का मैकेनिज्म की आपको neet में जरूरत नहीं है। अगर आप जेई के स्टूडेंट होते तो मैं आपको इसकी मैकेनिज्म भी बताता और कैसे प्रोडक्ट बना सारा बताता। neet में इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है और इस समय तो बिल्कुल भी नहीं है, वो चीज आपको बिल्कुल पढ़नी नहीं है जो जो एग्जाम में पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी कम होती है, ठीक है ना। मैकेनिज्म तो ऐसे डाइबेल एच की भी होती है, है ना, इससे भी प्रोडक्ट बनेगा, इसकी भी मैकेनिज्म नहीं बताऊंगा क्योंकि उसका रिक्वायरमेंट नहीं है यार, है ना। फालतू में मैं क्या करना उस चीज को पढ़ के जो neet में आएगी नहीं। यस, हाँ, तो देखो जी बेटा डाइबेल एच होता क्या है, डाइबेल का पूरा नाम बताऊं क्या है? This is di isobutyl, di isobutyl aluminium hydride, है ना। क्या नाम है बेटा इसका पूरा नाम? डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ये ऐसा लिखा होता है, है ना। आपको सिर्फ इसका डायरेक्ट नाम ही ध्यान रखना है, डाइबेल एच। आपको di isobutyl aluminium hydride exam में नहीं दिया हुआ रहेगा, आपको ये डाइबेल एच लिखा हुआ रहेगा, ठीक है ना। अब क्या करता है ये डाइबेल एच, क्या डाइबेल एच क्या करता है, सुनो देखो, डाइबेल एच Reduction का काम करता है। ये एक, ये एक आसान सा, एक बहुत ही अच्छा सा रिड्यूसिंग एजेंट है। इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले आप, आप Reduction करवा सकते हो बहुत सारे सब्सटेंसेस का, और सबसे पहला जो मैं Reduction करवा रहा हूं वो है आपका एल्काइल नाइट्राइल, ठीक है ना। इसका आप Reduction करवा सकते हो बेटा किसके साथ, आप डाइबेल एच के साथ Reduction करवाओ इसका, ठीक है ना। किसके साथ करवाओ आप, डाइबेल एच के साथ, और अगले स्टेप में आप इसका हाइड्रोलिसिस करवा दो। ऐसा कहा जाता है इस रिएक्शन में आप अगर टेम्परेचर लो लोगे, लो टेम्परेचर कुछ बुक्स में माइनस सेवेंटी एट डिग्री सेल्सियस भी लिखा होता है ना, कुछ जगह पर ऐसा लिखा होता है, कुछ जगह पर नहीं लिखा होता, आपको उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं। लो टेम्परेचर लिखा है तब भी अच्छी बात है, अगर नहीं भी लिखा, इतना लिखा है डाइबेल एच के साथ हाइड्रोलिसिस, तब भी आपका काम बन जाएगा, है ना, तब भी आपका काम बन जाएगा। और बेटा इसकी शॉर्ट ट्रिक आपको ध्यान में रखनी है, ये क्या करता है, ये जो आपका सीएन ग्रुप है, ये जो आपका सीएन ग्रुप है, इसको डायरेक्ट कन्वर्ट कर देगा किसमें, सीएचओ में। बस इसको डायरेक्ट किसमें कन्वर्ट कर देता है, सीएचओ में, aldehyde बना देता है। मतलब जितने कार्बन आपके नाइट्राइल में होंगे उतने ही कार्बन वाला aldehyde आपको दिखाई देगा। यस, जितने कार्बन, जितने कार्बन आपके नाइट्राइल में हैं उतने ही कार्बन वाला aldehyde आपको दिखाई देगा अगर आपने रिएक्शन डाइबेल एच के साथ करवाई है तो। यस, अच्छा, अरे भैया वॉइस का ज्यादा इशू आ गया क्या, डबल आवाज आ रही है, डबल आ रही है, क्या बात कर रहे हो? <laughs> हो, अच्छा रेनू मंडल वाली आवाज आ रही है तो यार।
आप ना या तो ये वाला क्वेश्चन खत्म करके जाओगे बाहर या कैसे जाओगे बताओ, क्योंकि यहाँ पे आपने लिख दिया।
हाँ जी, हाँ जी, सुनो देखो बेटा, अरे ये लास्ट रिएक्शन देखते हैं ना, इसके बाद ठीक करते हैं। ये लास्ट रिएक्शन देखते हैं, इसके बाद माइक एकदम ठीक हो जाएगा, है ना, प्रॉमिस। ये वाली रिएक्शन देखो, देखो तो हमने क्या किया, जैसे डाइबेल एच था, आरसीएन के साथ रिएक्शन करवाई डाइबेल एच, और आपका जो सीएन ग्रुप था वो बेटा किसमें कन्वर्ट हो गया, सीएचओ में कन्वर्ट हो गया। और ठीक है, सीएन ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो गया, सीएचओ में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अच्छा अब देखो, मान लो, मान लो ऐसा होता कुछ, कुछ इस तरह का होता, लेट से सी एच थ्री, ऐसा होता, सुनो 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 सुनो, ऐसा होता, ऐसा होता मुन्ना, ऐसा होता, ये वाला लिखा होता चीज, और इसकी डाइबेल एच के साथ Reduction करवाता है। मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, क्या डाइबेल एच, क्या डाइबेल एच डबल बॉन्ड को रिड्यूस कर पाएगा क्या? My question is, क्या डाइबेल एच, क्या डाइबेल एच डबल बॉन्ड को रिड्यूस कर पाएगा क्या? जल्दी बताइए, क्या डाइबेल एच डबल बॉन्ड को रिड्यूस कर पाएगा क्या? इस बात को आप हमेशा याद रखना, डाइबेल एच जो होता है वो डबल बॉन्ड को कभी रिड्यूस नहीं करता, वो सिर्फ और सिर्फ जो आपका सीएन ग्रुप है उसी के साथ छेड़खानी करेगा, उसी को सीएचओ में कन्वर्ट कर देगा, है ना। और इस पे neet में क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, इस वाले टॉपिक पे neet में क्वेश्चन पूछा गया है। ऑलराइट, अच्छा तो देखो डाइबेल एच ने क्या किया, सीएन ग्रुप को कर दिया। डाइबेल एच का एक और रिएक्शन भी आपको ध्यान में रखना है, और वो है एस्टर के साथ। देखो ये मैंने क्या लिखा है बेटा, ये लिखा है मैंने एस्टर, ठीक है, ये है एस्टर। एस्टर को भी रिड्यूस कर सकता है डाइबेल एच। कैसे कर सकता है सुनना, एस्टर को भी रिड्यूस कर सकता है डाइबेल एच। ये देखो जरा, अब इसमें आपको पता है क्या ध्यान में रखना है, इसमें पता है क्या ध्यान में रखना है, आपको ये वाला बॉन्ड ब्रेक करना है, ये वाला बॉन्ड ब्रेक करो। इसकी शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं, direct short trick, short trick, हाँ इसकी शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं बेटा, शॉर्ट ट्रिक ध्यान रखना। कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड को तोड़ना है, सी ऑक्सीजन बॉन्ड को तोड़ना है, एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर जोड़ना है, बस बन गया प्रोडक्ट। क्या बना इधर से आर सी एच ओ, क्या बना आर सी एच ओ, और दूसरी साइड से आपका R dash O H alcohol बन जाएगा। इससे हमें मतलब नहीं है, हमें मतलब है सिर्फ aldehyde से, ठीक है। जैसे मान लो आपका एस्टर ये वाला होता, देखना जरा, अगर आपका एस्टर, अगर आपका एस्टर ये वाला होता, अगर आपका ये वाला एस्टर होता, तो मुझे एक बात बताइए इससे क्या प्रोडक्ट बनता। इस वाले एस्टर का अगर मैं Reduction करवाता डाइबेल एच के साथ, इस वाले एस्टर का अगर मैं डाइबेल एच के साथ Reduction करवाता तो क्या बनता बताइए प्रोडक्ट। हाँ जी, इसमें क्या प्रोडक्ट बनता बेटा जल्दी बोलो। सर आप बोलते सर सीओ ऑक्सीजन बॉन्ड को तोड़ दो, ये वाला बॉन्ड तोड़ो और यहां पर हाइड्रोजन हाइड्रोजन जोड़ो, C H three C H two C H O, इससे प्रोपेनल बन जाता, C H three C H two C H O propanal बनता, और दूसरी साइड से, दूसरी साइड से C H three C H two O H बन जाता, ठीक है ना। तो मेरे हिसाब से डाइबेल एच के साथ रिएक्शन में कोई दिक्कत नहीं है। हाँ जी, डाइबेल एच के साथ रिएक्शन में कोई दिक्कत नहीं है, आसान है बेटा। इथाइल नहीं बनेगा, प्रोपाइल बनेगा। देखो तीन के तीन कार्बन है बेटा, प्रोपेनल बनेगा, तीन कार्बन है, एक दो तीन, तीन कार्बन है। ऑल राइट, अरे समझ में आ रही मेरी बात, तीन कार्बन है, ठीक है जी। डाइबेल एच के साथ दो, दो रिएक्शन आपको ध्यान रखनी है। सीएन ग्रुप का Reduction करता है सीएचओ में और एस्टर का Reduction करता है। डाइबेल एच डबल बॉन्ड को कभी भी रिड्यूस नहीं करता, इतना अगर तुमने ध्यान रख लिया तो तुम्हारा काम बन जाएगा, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। देखते हैं, देखें इस पे कोई क्वेश्चन अगर दिया हुआ हो तो एक क्वेश्चन करते हैं डाइबेल एच वाला। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन है बेटा, फटाफट से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। देखें एक मिनट का टाइम दे रहा हूं मैं आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। देखें।
ऑप्शन ठीक है। अच्छा ये तो अभी हमने डिस्कस कर ही लिया था, है ना। देखो सेम क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन, हम्म ठीक है बेटा, कर लिया आप लोगों ने, वेरी गुड वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया, है ना। ये डबल बॉन्ड के साथ कोई छेड़खानी नहीं करेगा, ये सिर्फ और सिर्फ सीएन ग्रुप को कन्वर्ट करेगा सीएचओ में। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। आप लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, मैक्सिमम बच्चों ने इस क्वेश्चन का एकदम जोरदार जवाब दिया है। बहुत बहुत बधाई हो आप लोगों को, बहुत बहुत बधाई हो, वेरी गुड बेटा। चलिए फिर आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, next, next reaction, next reaction के बारे में पढ़ते हैं, में पढ़ते हैं। डाइबेल एच के बाद अगली जो रिएक्शन है बेटा वो हम लोग बात करने वाले हैं benzaldehyde from, benzaldehyde from aromatic hydrocarbons. अभी कुछ ठीक हुआ है वे? अबे आवाज, आवाज ठीक हुई ना अभी? अबे आवाज ठीक हुई ना? अब बताओ ईमानदारी से बताना, अभी वॉइस ठीक हो गया ना? देखो एकदम जादू हुआ ना, जादू जादू किया ना, आवाज ठीक हुआ ना अभी? है, चार मार्क्स मिल गए, पक्का मिल गए ना? हाँ, yes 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 yes, all right, ठीक है बेटा, वेरी गुड, एकदम एकदम जोरदार। अब इसके बाद बेटा हम लोग सिर्फ और सिर्फ ऐसी रिएक्शंस देखने वाले हैं, ऐसी रिएक्शंस देखने वाले हैं। हो गया ना ठीक एकदम। अब thank you बोल दो जल्दी से, thank you बोलो जल्दी से। हाँ तो चलो अगली ऐसी रिएक्शन देखने वाले हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ बेंजल्डिहाइड बनेगा बेटा। क्या बनेगा? सिर्फ बेंजल्डिहाइड बनेगा ना, बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन होगा। एरोमेटिक aldehydes के बारे में हम लोग बात करेंगे और उसमें जो सबसे पहली रिएक्शन है वो है इटार्ड रिएक्शन। कौन सी इटार्ड रिएक्शन? नेम रिएक्शन जितनी भी होती है वो सारी की सारी इंपॉर्टेंट होती है। देखो इटार्ड रिएक्शन में क्या होता है, आपको क्या लेना है बेटा, इसका नाम क्या, क्या होता है, इसका नाम, इसका नाम बताओ देखें। सर इसका नाम है टॉलविन। क्या नाम है इसका? टॉलविन, ठीक है। और सर इसकी रिएक्शन आप करवा दो किसके साथ? C R O two C L two के साथ, in the presence of carbon disulphide आप इसमें मीडियम लेते हो। C R O two C L T को दुनिया किस नाम से जानती है? सर ये है आपका क्रोमाइल क्लोराइड। इसको दुनिया किस नाम से जानती है बेटा? This is your chromyl chloride, है ना। और इसमें, इसमें होगा क्या, सबसे पहले एक क्रोमियम कॉम्प्लेक्स बनेगा, ठीक है ना। आपको अगर वो क्रोमियम कॉम्प्लेक्स याद रहे तो बहुत ही अच्छी बात है, है ना। O C R O H C L two, ये क्रोमियम कॉम्प्लेक्स बनता है। आपको इसको इसी तरह से याद रखना है। और इसका अगले स्टेप में जब हाइड्रोलिसिस करवाया जाता है तो ये पूरी की जो पूरी चीज है वो कन्वर्ट हो जाती है किसमें? सी एच ओ में। और क्या बन जाता है सर? बेंजल्डिहाइड बन जाएगा, ठीक है। अरे मेरी बात समझे हो?
बीच में क्या बना है, क्रोमियम कॉम्प्लेक्स बना है, ठीक है ना। इसको क्या बोला जाता है बेटा, एक्चुअल नेम आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे ही याद रखो कि क्रोमियम कॉम्प्लेक्स बनेगा और जिसका फर्दर हाइड्रोलिसिस अगर होगा तो उससे बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। यस, इटार्ड रिएक्शन याद है तुम्हें? हाँ, तो ये इटार्ड रिएक्शन बहुत ही आसान है, इसमें और कुछ एज सच और फर्दर कोई क्वेश्चन बनता नहीं है ना। अब जैसे मान लो इटार्ड में ये क्वेश्चन तुमसे और पूछ ले कोई, लेट से यहां सी एस थ्री लिखा है और यहां एन ओ टू लिखा है, ठीक है ना, और इसमें तुमसे पूछ लिया कि सबसे पहले C R O two C L two carbon disulphide के साथ और फिर उसके बाद हाइड्रोलिसिस करवाया, बताइए क्या प्रोडक्ट बनेगा, है ना। तो आपको ध्यान रखना है जब Oxidation होगा, ये एक तरह से Oxidation ही तो हो रहा है, सुनो ना, हो क्या रहा है, Oxidation ही तो हो रहा है भैया। ये जो सी एस थ्री ग्रुप है बेटा, ये सी एच ओ में कन्वर्ट हो रहा है, तो हाइड्रोजन हट रहा है और उसकी जगह ऑक्सीजन लग रहा है, तो ये Oxidation का तो एग्जाम्पल हुआ ना, तो इसमें हो Oxidation ही रहा है, ठीक। तो अगर Oxidation की बात करें तो क्रोमाइल क्लोराइड जो है वो सिर्फ और सिर्फ सी एस थ्री को ऑक्सीडाइज करेगा, एन ओ टू के साथ ये कोई छेड़खानी नहीं करेगा, इसको सी एच ओ में कन्वर्ट कर देगा, जो आपका एन ओ टू है वो एज it is ऐसे का ऐसा पड़ा रहेगा। समझ में आई मेरी बात? कोई परेशानी नहीं है आपको, है ना? बहुत बढ़िया बेटा। और अगर मान लो दो सी एच, दो सी एस थ्री ग्रुप आ जाए, फिर जैसे मान लो ऊपर भी सी एस थ्री है और नीचे भी सी एस थ्री है और क्रोमाइल क्लोराइड के साथ आपने रिएक्शन करवा दी, तो सी एस थ्री जो है बेटा वो डिफ्रेंशिएट नहीं करता, ये जो आपका क्रोमाइल क्लोराइड है वो डिफ्रेंशिएट नहीं करता कि कौन सा सी एस थ्री है, ये दोनों को निपटा देगा, है ना, ये दोनों को निपटा देगा, ये प्रोडक्ट आपका बन जाएगा। समझ में आई बात? यस, ये डायरेक्ट प्रोडक्ट मैंने बना दिया, क्लियर। तो ये रिएक्शन थी बेटा क्रोमाइल क्लोराइड इटार्ड रिएक्शन। आगे बढ़ते हैं और एक और रिएक्शन की बात करते हैं जिसका नाम है बाय क्रोमिक ऑक्साइड, है ना। आप क्रोमिक ऑक्साइड से भी बेंजल्डिहाइड बना सकते हो। क्रोमिक ऑक्साइड मेरे हिसाब से आप सारे लोग जानते हो। देखो क्या होता है क्रोमिक ऑक्साइड के साथ रिएक्शन। आपने लिया वापस से टॉलविन लिया, सुनो अच्छे से गौर से सुनना, आपने लिया टॉलविन और इसकी रिएक्शन करवा दी सी आर ओ थ्री के साथ। ये जो रिएक्शन होती है बेटा, ये रिएक्शन होती है in the presence of anhydride, है ना, कार्बोक्सिलिक एनहाइड्राइड की प्रेजेंस में होती है ये वाली रिएक्शन। और यहां पर ऐसा बोला जाता है कि आपको टेम्परेचर भी थोड़ा लो रखना है, 273 से 283 केल्विन रखना है, ठीक है, इतना आपको टेम्परेचर लेना है। यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी आपका जो प्रोडक्ट बनेगा, यहां पर भी एक कॉम्प्लेक्स बनेगा बीच में ना, C H O C double bond O C H three whole twice, और इसका हाइड्रोलिसिस करना है, ठीक है, और इससे बन जाएगा सी एच ओ। इससे क्या बन जाएगा बेटा, सी एच ओ। तो दोनों में प्रोडक्ट तो सेम ही है। अगर आप फाइनल प्रोडक्ट देखोगे मुन्ना जी, फाइनल प्रोडक्ट में जो सी एच थ्री ग्रुप है वो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, सी एच ओ में कन्वर्ट हो रहा है। दोनों ही रिएक्शन में जो अल्टीमेट प्रोडक्ट है वो सेम ही बन रहा है। इसका नाम क्या है, इसका नाम जानते हो क्या तुम?
This is your known as benzylidene diacetate. क्या बोला जाता है बेटा? Benzylidene diacetate. This is known as benzylidene diacetate. क्या कहा जाता है इसको? बेंजाइलिडीन डाइएसिटेट। ठीक है, कोई परेशानी है यहां तक? कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत आसान है। सी एच थ्री ग्रुप को डायरेक्ट हमने कन्वर्ट करना है सी एच ओ ग्रुप में। ठीक है जी, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया बेटा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और एक छोटी सी रिएक्शन है साइड चेन क्लोरिनेशन, है ना। बाय साइड चेन क्लोरिनेशन से भी आप बना सकते हो aldehyde. देखो कैसे, सुनना मेरी बात सुनना। ये आपने ले रखा है सी एच थ्री, ठीक है, और आपने इसकी रिएक्शन करवाई C H chlorine H new के साथ, C L two H new के साथ, तो क्या होगा सर? फ्री रेडिकल रिएक्शन होगी, एक हाइड्रोजन हटेगा और हाइड्रोजन हटके उसकी जगह सर क्लोरीन लग जाएगा। सर क्लोरीन लगा दो सर, ये लो जी क्लोरीन लग गया सर, अभी मजा नहीं आया, एक और क्लोरीन लगाओ सर। यही रिएक्शन आप क्लोरीन के साथ एक बार और करवाओ, है ना, सी एल टू के साथ एच न्यू की प्रेजेंस में एक यही वाली रिएक्शन वापस करवाओ, वापस करवाओ, तो क्या बन जाएगा सर? एक और हाइड्रोजन हटेगा और एक और क्लोरीन लग जाएगा। अरे हाँ ना बोले यार, ठीक है। और सर अब आप इसका हाइड्रोलिसिस करवा दो, अब आप क्या करो, इसका हाइड्रोलिसिस करवा दो। न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का नाम सुने हो क्या मुन्ना? इधर इधर इधर, अबे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन सुना है? यहां पर हो जाएगा न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होगा, दोनों सीएल हटेंगे, दोनों सीएल हटेंगे और उसकी जगह क्या लग जाएगा? ओएच लग जाएगा। ये देख रहे हो, ओएच लग जाएगा। एक कार्बन पे दो ओएच ग्रुप आगे मुन्ना, क्या हुआ सर? एक कार्बन पे दो ओएच ग्रुप आगे, एक कार्बन पे दो ओएच स्टेबल नहीं होता। क्या तुमने सुना है ऐसा? क्या तुमने ऐसा सुना है कि एक कार्बन पे दो ओएच ग्रुप स्टेबल नहीं होता? सुने हो पक्का? तो सर क्या होगा फिर? सर यहां से पानी निकल जाएगा, जल बाहर निकल जाएगा, एच टू ओ बाहर निकाल दो, ये वाला जो बॉन्ड है यहां शिफ्ट हो जाएगा, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकला। लो जी सर, ये रहा आपका प्रोडक्ट, फाइनल प्रोडक्ट। इसको दुनिया बेंजाल्डिहाइड के नाम से जानती है। बताओ क्लियर है यहां तक? कोई दिक्कत नहीं? हाँ जी, पानी निकल जाएगा। हाँ, तो इस बात को हमेशा ध्यान रखो बेटा, एक कार्बन पे दो ओएच ग्रुप कभी भी स्टेबल नहीं होता, नहीं होता, नहीं होता। याद रख लो, कसम खा लो, भूलोगे नहीं आज के बाद। और कसम मेरी नहीं खानी, मेरी कसम नहीं खानी मतलब, हाँ वो तुम देख लेना भाई किसकी खानी है तुम्हें। आगे चलते हैं अगली रिएक्शन के बारे में। अच्छा, अगली रिएक्शन से पहले क्वेश्चन करते हैं। लो जी, neet 2020 का क्वेश्चन है मुन्ना, आपकी स्क्रीन पर बताओ कौन सा ऑप्शन सही है, कौन सा ऑप्शन सही है? आओ, अरे बताओ ना यार, इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? neet 2020 का क्वेश्चन है ये, neet 2020 का क्वेश्चन है। मेरी सुंदरता पे प्रकाश नहीं डालना आपको, आपको ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना है क्योंकि उस पर क्वेश्चन पूछा जाएगा, मेरे पे क्वेश्चन नहीं आएगा एग्जाम में। बताओ। हाँ भाई, कौन सा कौन सा ऑप्शन सही है? यहां पर एक्स क्या होना चाहिए, एक्स क्या होना चाहिए? neet 2020 सीधा एनसीईआरटी से क्वेश्चन पूछा है, सीधा एनसीईआरटी से। ये देख लो ना, हमें किसकी जरूरत है बेटा? इसकी जरूरत है, बेंजाइल बेंजल क्लोराइड है ना, किसकी जरूरत है? बेंजल की जरूरत है। तो ये बेंजल बन गया, कौन से ऑप्शन में बेंजल? ऑप्शन नंबर बी में, खत्म, है ना। बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं, एक और रिएक्शन के बारे में पढ़ते हैं। रिएक्शन का नाम है गेटरमैन कोच रिएक्शन। कौन सी? देखो अरे बेटा, गेटरमैन रिएक्शन अलग है, कोच रिएक्शन अलग है और गेटरमैन कोच रिएक्शन अलग है, तीनों रिएक्शन अलग अलग है, ठीक है। आइए, गेटरमैन कोच रिएक्शन क्या होती है? सबसे पहले जैसे मान लो आपने ले लिया बेंजीन, क्या लिया आपने? बेंजीन, ठीक है। और इसकी रिएक्शन आपको करवानी है किसके साथ? CO plus HCl के साथ, इन द प्रेजेंस ऑफ एक लुईस एसिड की जरूरत पड़ेगी हमें। किसकी जरूरत पड़ेगी? लुईस एसिड की, एनहाइड्रस AlCl3, या फिर आप चाहो तो एनहाइड्रस CuCl भी ले सकते हो। एक लुईस एसिड लेना, बेसिकली करना क्या है, लुईस एसिड की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, ठीक है। तो इस रिएक्शन में होगा क्या? इस रिएक्शन में होगा क्या? बेंजीन के ऊपर, बेंजीन के ऊपर सीधा सीधा CHO group का सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा। बेटा ये भी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का एग्जांपल है, ईएसआर रिएक्शन का एग्जांपल है, ठीक है। समझे क्या बात को मेरी? कोई परेशानी है इस रिएक्शन में? Gattermann Koch reaction, this is known as Gattermann Koch reaction. क्या किया? बेंजीन के साथ CO plus HCl लिया, एनहाइड्रस AlCl3 या फिर CuCl के साथ रिएक्शन करवा दी, तो ये जो आपका हाइड्रोजन था, हाइड्रोजन हटके क्या लग गया? CHO group लग गया, बेंजाल्डिहाइड बन गया। क्लियर? ये reaction new electrophilic aromatic substitution reaction का एग्जाम्पल है। मेरे हिसाब से यहां तक कोई परेशानी किसी को नहीं है। ये वाला क्वेश्चन हम लोग पहले ही पढ़ चुके थे, ठीक। हाँ, ये वाला क्वेश्चन तो हमने कर लिया था पहले। चलिए जी, तो ये बेटा वो रिएक्शंस थी, ये वो रिएक्शंस थी जिससे, जिससे क्या बनेगा, जिससे सिर्फ और सिर्फ आप aldehyde बना सकते हो, ketone का फॉर्मेशन इस रिएक्शन से नहीं हो सकता। एक बार बताइए आप, एक बात बताइए, यहां तक क्या आपको सारी बात अच्छे से समझ में आ रही है क्या? एक बार फटाफट हाँ ना में जवाब दे दो, किसी को अगर अच्छा लगे तो फायर वायर आग भी लगा दो, है ना, जल्दी से बताओ, यहां तक कोई दिक्कत है किसी को? सब समझ में आ रहा है? अब इसके बाद हम लोग वो रिएक्शंस पढ़ेंगे जिनमें सिर्फ और सिर्फ ketone बनाया जा सकता है। जल्दी बताओ बेटा। हाँ जी, जल्दी बताओ, देखें क्लियर एकदम ईमानदारी से बताना भाई, झूठ नहीं बोलना। झूठ बोले कौवा काटे, सुना है तुमने? काले कौवे से डरियो। और आगे मैं माइक के चली जाऊंगी, देखते रहियो, हैं। चलो हाँ जी, methods of preparation of ketones only, सिर्फ ketone बनाने जा रहे हैं। और सबसे पहली रिएक्शन है फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन रिएक्शन। ये तो बहुत आप लोगों की फेवरेट रिएक्शन है ना, ये तो फेवरेट रिएक्शन है फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन। क्या होता है ये देखो सर, आपने लिया मान लो बेंजीन, ठीक है, और आपने इसकी रिएक्शन करवा दी आर सी ओ सी एल के साथ, आर सी ओ सी एल के साथ in the presence of anhydrous A L C L three. बहुत बार हमने ये रिएक्शन पढ़ी है, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन, और यहां क्या बन जाएगा, C double bond O R बन जाएगा, ठीक है। चलो जी, हाँ तो देखो जैसे मान लो यहां पर ये ले लिया, आर की जगह मैंने सी एच थ्री ले लिया, C H three C double bond O C L ले लिया अगर, है ना, एनहाइड्रस A L C L three के साथ रिएक्शन, तो इसमें क्या बन जाएगा, ऊपर क्या लगेगा बेंजीन के ऊपर C double bond O C H three, electrophilic aromatic substitution का एग्जांपल है ये, और इसको दुनिया कहती है एसिटोफिनॉन। क्या कहती है इसको, एसिटोफिनॉन कहा जाता है भाई, है ना, ध्यान रखना, नाम इंपॉर्टेंट है, एसिटोफिनॉन। और अगर मान लो आपने इसकी यही वाली reaction C six H five C O C L benzoyl chloride के साथ करवा दी, है ना, in the presence of anhydrous A L C L three, तो यहीं पर, यहीं पर C double bond O C six H five लग जाएगा। इसको दुनिया किस नाम से जानती है बताइए, इसको दुनिया किस नाम से जानती है? जनता इसको कहती है बेंजोफिनोन। क्या है ये? बेंजोफिनोन है ना, this is known as benzophenone, है ना। तो अगर आपने मान लो C H three C O C L लिया है तो एसिटोफिनोन बनेगा, और अगर आपने बेंजोइल क्लोराइड लिया है तो उससे बेंजोइनफिनोन का, बेंजोइल, सॉरी, बेंजोफिनोन का फॉर्मेशन हो जाएगा। बहुत बढ़िया। अब एक चीज और देखो, अगली, अगली रिएक्शन, ये तो हम लोगों ने बहुत बार पढ़ ली। नेक्स्ट रिएक्शन सुनो, from acyl chloride. Acyl chloride से कैसे बनेगा, असाइल क्लोराइड से कैसे बनेगा सुनना। देखो आ, एक रिएक्शन होती है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। आपने क्या करना है, आर एम जी एक्स लेना है। मेरे हिसाब से सारी दुनिया जानती है इसको ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कहते हैं। बोलो भाई, हाँ ना बोलो, जानते हो ना, इसको ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कहा जाता है। और इसकी रिएक्शन करवानी है आपको कैडमियम क्लोराइड के साथ, C D C L two के साथ। किसके साथ? कैडमियम क्लोराइड C D C L two के साथ। होगा क्या, देखो कैडमियम के दोनों क्लोरीन हटेंगे, दोनों क्लोरीन हटके दो आर ग्रुप लग जाएंगे। क्या लग जाएंगे? दो आर ग्रुप लग जाएंगे, are to C D बन जाएगा। इसको बोला जाता है डाई अल्काइल कैडमियम। क्या बोला जाता है इसको? डाई अल्काइल कैडमियम, ठीक है, क्या बोला जाता है? Di alkyl cadmium. बाकी जो प्रोडक्ट है उसको हमें ध्यान रखने की ज्यादा कोई टेंशन है नहीं। एमजी के साथ एक्स लग जाएगा और यहां पर सीएल लग जाएगा, है ना, उसकी तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब ये जो डाई अल्काइल कैडमियम है, ये जो डाई अल्काइल कैडमियम है बेटा, इसकी रिएक्शन करवानी है तुम्हें असाइल क्लोराइड के साथ। ये रहा देखो, ये रहा तुम्हारा acyl chloride, this is your acyl chloride. इसकी रिएक्शन करवाओगे आप किसके साथ? R two C D, di alkyl cadmium के साथ। प्रोडक्ट क्या बनेगा? प्रोडक्ट क्या बनेगा? बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान लगता है, बहुत ही आसान है बेटा, बहुत ही आसान है। क्या करना है, सिर्फ ये वाला क्लोरीन हटाना है, ये वाला क्लोरीन हटाना है और उसकी जगह, उसकी जगह उसकी जगह ये वाला आर ग्रुप लगा देना है, बस। क्लोरीन हटा के वो वाला आर ग्रुप लगा दो, दो मोल बन जाएँगे R dash C double bond O R के, और आपका जो C D C L two है वो एज इट इज वापस बाहर आ जाएगा, ketone बन गया। आप लोगों को बहुत बहुत बधाई हो, है ना, बहुत बहुत बधाई हो, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया बेटा। समझ में आ गई क्या बात? हाँ जी। अरे मेटा पे कहां लगा है, मेटा पे कहां लगा है बे, कौन सा मेटा पे, पता नहीं कौन सी बात कर रहा है। हाँ ठीक है, अबे समझ में आई बात ये। अब जैसे इसमें मान लो अगर मैं एक एग्जांपल ले लूं, इसमें मैंने एग्जांपल ले लिया, लेट से ये दे रखा है दो मोल, ये रहा आपका Grignard reagent C S three M G B R, और इसकी रिएक्शन आपने C D C L two के साथ करवा दी, तो क्या बनेगा, डाई एल्काइल कैडमियम। तो यहां पर देखो आर ग्रुप कौन सा है, सी एच थ्री, तो ये बनेगा C S three twice C D, ये बन जाएगा डाई एल्काइल कैडमियम बन गया। और इसकी रिएक्शन, और इसकी रिएक्शन आपको करवानी है एसिड क्लोराइड के साथ, असाइल क्लोराइड के साथ। मान लो आपने ये वाला असाइल क्लोराइड ले रखा है और ये है आपका are to C D, तो होगा क्या, मैंने आपसे बोला था, मैंने आपसे बोला था क्लोरीन की जगह, क्लोरीन की जगह ये वाला मिथाइल ग्रुप लग जाएगा, बस इतना सा ही काम होना है। क्लोरीन की जगह ये वाला मिथाइल ग्रुप लगा दो, C H three C H two C double bond O C H three, ये आपका प्रोडक्ट बनके तैयार है ना, ये आपका प्रोडक्ट बनके तैयार है। बहुत ही सिंपल सी रिएक्शन है, बहुत ही आसान सी रिएक्शन है, बहुत बढ़िया बेटा। आगे चलते हैं, next reaction from Grignard reagent. Grignard reagent किससे कैसे बनेगा? एक्चुअली होना क्या है, ग्रिग्नार्ड की रिएक्शन आपको करवानी है किसके साथ, एल्काइल नाइट्राइल के साथ। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन किसके साथ करवानी है बेटा, एल्काइल नाइट्राइल के साथ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को रिएक्ट करवाना है। एल्काइल नाइट्राइल आप जानते हो क्या? देखो इधर R C triple bond N, यही है एल्काइल नाइट्राइल, और इसके साथ आपने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन करवा दी आर एम जी एक्स। आप सब लोग जानते हो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट हमेशा ड्राई ईथर के साथ ही रिएक्ट करता है, ड्राई ईथर की प्रेजेंस में रिएक्ट करता है। पानी आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ यूज नहीं कर सकते ना, क्योंकि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को पानी से बड़ा प्यार है, बहुत लगाव है, है ना, वो पानी का एच प्लस निकाल के भाग जाता है, इसलिए इसके साथ कभी भी वाटर यूज नहीं करते, ठीक है, वेरी गुड। तो देखो यहां पर कार्बन इसका हाइब्रिडाइजेशन एसपी, नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन एसपी, नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा है, कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव, नाइट्रोजन पे पार्शियल नेगेटिव। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में मैंने आपको बता ही दिया था आर पे पार्शियल नेगेटिव होता है, एमजी पे पार्शियल पॉजिटिव होता है, और ये जो आर माइनस है यहां से कूदेगा और डायरेक्ट इस कार्बन पे अटैक करेगा, ये वाला पाई बॉन्ड इस तरह से ब्रेक हो जाएगा। पता है आप लोगों को, ये तो, ये तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन हो रहा है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन हो रहा है ना भाई। देखो आर सी, इस पे क्या लग गया बेटा, आर लग गया ना, ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, चलो इसको आर डैश बोल देते, तो ये आर डैश लग गया, डबल बॉन्ड एन, और एन पे कौन लगेगा, एम जी बी आर। अगले स्टेप में इसका हाइड्रोलिसिस करवा दो, बस प्रोडक्ट बनके हाजिर है।
अगले स्टेप में इसका हाइड्रोलिसिस करवाइए, प्रोडक्ट बन के हाजिर है। यहां पर O लिख दो, यहां H2, एक मॉलिक्यूल हाइड्रोलिसिस में इस तरह से काम में लेना है और एक मॉलिक्यूल इस तरह से काम में लेना है। हमारा प्रोडक्ट तो यहीं पर बन गया R C double bond O R dash, ये रहा R C double bond O R dash. Ketone हमारे सामने है, बाकी जितने भी प्रोडक्ट हैं वो सारे के सारे बाई प्रोडक्ट हैं, उनके बारे में हमसे एग्जाम में जनरली पूछा नहीं जाता है। ठीक है, अरे समझे हो बात है भाई? आपको क्या लगता है क्या आएगा इस चैप्टर से? अरे भाई अगर मैं इतना बड़ा अंतर्यामी होता, अगर मैं इतना बड़ा अंतर्यामी होता तो मैं इतना लंबा चौड़ा session क्यों ले रहा होता? मैं डायरेक्ट तुम्हें वही क्वेश्चन करवा देता जो एग्जाम में आने वाले हैं। अब यार कुछ भी आ सकता है ना एग्जाम में तो, है भाई, कुछ भी आ सकता है, तो हम लोगों को सारी चीज पढ़नी पड़ेगी। लो आओ देखो एक रिएक्शन और देखते हैं। जैसे मान लो आपका यह है alkyl nitrile C S three C N, carbon पे पार्शियल पॉजिटिव, नाइट्रोजन पे पार्शियल नेगेटिव, ठीक है, और इसकी रिएक्शन मैंने करवा दी C six H five M G B R के साथ, ठीक है, in the presence of dry ether. अब की बार मैंने ये वाला ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यूज किया, ये वाला ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, इस पे आर पे पार्शियल नेगेटिव, एमजी पे पार्शियल पॉजिटिव, तो ये नेगेटिव आएगा, इस पे अटैक करेगा, ये वाला पाई बॉन्ड टूट जाएगा, खत्म। हाँ लो जी, रिएक्शन तो यहीं खत्म हो गई है। C H three C, C पे क्या लग जाएगा, C six H five double bond N M G B R, ठीक है, और इसका आपने फर्दर करवा दिया हाइड्रोलिसिस। डायरेक्ट प्रोडक्ट बनाने का तरीका आप जानते हो, क्या करना है सर, क्या करना है सर, ओ एच टू लिख दो, और एक और अगर आपको प्रोडक्ट बनाना है एच टू, यहाँ एन एच थ्री यहां से बाहर निकलेगा, है ना, तो ये बन गया देखो C H three C double bond O C six H five, है ना, और इसी को दुनिया एसिटोफिनोन के नाम से जानती है। किस नाम से जानती है? एसिटोफिनोन के नाम से जानती है। बताइए। वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया। यहां तक ठीक है क्या? क्या यहां तक ठीक है? क्या यहां तक आपको बात समझ में आ गई? हाँ जी, क्या यहां तक बात समझ में आ गई आपको? क्लियर है सब लोगों को? बेटा ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से आप इस तरह से प्रोडक्ट बना सकते हैं। एआईपीएमटी 2002 का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, फटाफट से बताइए कौन सा ऑप्शन सही है, जल्दी बताओ मुन्ना। है भाई, कौन सा ऑप्शन सही है? फास्ट। हाँ, कौन से ऑप्शन पे टिक करें बेटा, कौन से ऑप्शन पे टिक करें?
जल्दी बताइए कौन से ऑप्शन पे। बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। अरे अभी तो बताया यार, देखो ना हो क्या रहा है भाई, रिएक्शन में हो क्या रहा था, डायरेक्ट हमने अटैक करवाया कार्बन पे और ये जो सी एन है ये C double bond O group में कन्वर्ट हो गया। इस कार्बन पे partial negative, partial positive, partial negative का इस पे अटैक होगा, ये वाला पाई बॉन्ड टूट जाएगा, तो सीधा सा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, करेक्ट, ठीक है ना। क्या दिक्कत है इसमें? अरे भाई परेशानी क्या है इसमें, क्या दिक्कत आई इसमें, है ना? आसानी तो है, आसानी तो है। चलो आगे आओ, Physical properties के बारे में देखते हैं बेटा। हम लोग बात करने वाले हैं aldehyde और ketone की Physical properties की, और सबसे पहली Physical प्रॉपर्टी है सॉल्युबिलिटी। देखो सॉल्युबिलिटी के लिए हम लोग क्या चेक करते हैं, सॉल्युबिलिटी के लिए हम लोग देखते हैं कि क्या वो ऑर्गेनिक कंपाउंड वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर सकता है क्या। तो तुम मुझे एक बात बताओ, ये जो सीओ ग्रुप है इसमें कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव है, ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव है, क्या ये वाटर के साथ, क्या ये वाटर के साथ एच बॉन्डिंग कर लेगा? हाँ भाई, क्या ये वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेगा? आप बोलोगे सर कर तो लेगा, कौन रोकेगा इसको हाइड्रोजन बॉन्डिंग करने से? हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेगा, इसका मतलब ये सॉल्युबल हो जाएगा। यस, लेकिन सर एक दिक्कत है, एक दिक्कत है क्या, अगर ये कार्बन से यहां पर जो एल्काइल ग्रुप जुड़ा होगा, ये जो सर एल्काइल ग्रुप होता है ना सर, ये जो एल्काइल ग्रुप होता है ना सर, ये हाइड्रोफोबिक होता है। ये क्या होता है बेटा? हाइड्रोफोबिक होता है, इसको पानी से डर लगता है, है ना। ये कैसा होता है सर, ये हाइड्रोफोबिक होता है, इसको पानी से डर लगता है। ये एल्काइल ग्रुप जितना बड़ा होगा, एल्काइल ग्रुप जितना बड़ा होगा, ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग करने की टेंडेंसी उतनी ही धीरे धीरे कम होती जाएगी और बेटा इसकी सॉल्युबिलिटी धीरे धीरे डिक्रीज करती जाएगी। क्या तुमने मेरी बात समझी? सॉल्युबिलिटी धीरे धीरे डिक्रीज करेगी अगर आपका एल्काइल ग्रुप इंक्रीज करेगा। ये चीज लिखी है कि aldehyde और ketone up to four carbon atoms है ना, फोर तक ही सॉल्युबल है। क्यों? क्योंकि फोर से अगर ज्यादा कार्बन होंगे, यहां एल्काइल ग्रुप इतना बड़ा हो जाएगा कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाने में दिक्कत आएगी, ठीक है ना। तो ये सॉल्युबल होते हैं, soluble in water because of their ability to form hydrogen bond with water molecule, है ना, because of their ability to form hydrogen bond with water molecule, ठीक है। और ये लिखता है कि सॉल्युबिलिटी जो होगी वो डिक्रीज करती है, increase in molecular mass because of the increase in alkyl part, because ये जो एल्काइल पार्ट है ये कैसा होता है, हाइड्रोफोबिक पार्ट होता है, ठीक है जी। समझ में आ गई मेरी बात? ऑल राइट, चलो आगे बढ़ो। एक और चीज बॉइलिंग पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। देखो हम लोगों ने एक चीज सीखी है सर, हमने तो बहुत सारी चीजें सीखी है, आप कौन सी चीज की बात कर रहे हो? हाँ भाई, आप कौन सी चीज की बात कर रहे हो? तो मैं एक चीज की बात कर रहा हूं कि जो बॉइलिंग पॉइंट होता है it is directly proportional to intermolecular forces.
ये किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है? इंटरमोलिकुलर फोर्सेस के, है ना। ये चीज हम लोगों ने सीखी है, boiling point is directly proportional to intermolecular forces. मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि जो aldehyde हो या फिर ketone हो, इसके दो मॉलिक्यूल के बीच कौन सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन प्रेजेंट है? मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि aldehyde हो या फिर ketone हो, इसके दो मॉलिक्यूल के बीच कौन सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन प्रेजेंट है? जल्दी से बताइए। aldehyde हो या फिर ketone हो, इसके बीच कौन सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, यहां इंटरमोलिकुलर फोर्स कौन सा होगा? जल्दी बताओ, इंटरमोलिकुलर फोर्स कौन सा होगा? हाँ जी सर, देखो ये वाला एक डाइपोल है, दिख रहा है आपको डाइपोल, और सर ये भी डाइपोल है, तो यहां पर कौन सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है सर? यहां dipole dipole force of attraction है, ठीक है ना। ये कौन सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है बेटा? Van der Waals force of attraction, और वैंडरवॉल में कौन सा? Dipole dipole force of attraction, ठीक है। अच्छा, अगर मैं इसके बॉइलिंग पॉइंट को कंपेयर करूं, अगर मैं इसके बॉइलिंग पॉइंट को कंपेयर करूं अल्कोहल के साथ, इसके साथ अल्कोहल के साथ, तो आप लोगों ने पढ़ा है कि जो अल्कोहल के दो मॉलिक्यूल्स होते हैं इनके बीच कौन सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है? हम लोगों ने लास्ट क्लास में बात करी थी, लास्ट चैप्टर में हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। यहां पर इंटरमोलिकुलर फोर्स हाइड्रोजन बॉन्ड है बेटा, और यहां पर इंटरमोलिकुलर फोर्स वैंडरवॉल है, डाइपोल डाइपोल। हमें पता है अगर आप स्ट्रेंथ की बात करोगे, अगर आप स्ट्रेंथ की बात करोगे तो जो हाइड्रोजन बॉन्ड है वो ज्यादा स्ट्रांग होता है as compare to dipole dipole, ठीक है। तो अल्कोहल में, अल्कोहल में इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा स्ट्रांग है, दैट्स वाई अगर आप बॉइलिंग पॉइंट कंपेयर करते हो, अगर आप बॉइलिंग पॉइंट कंपेयर करते हो aldehyde और अल्कोहल का, तो जो आपके अल्कोहल होंगे उनका बॉइलिंग पॉइंट aldehyde के कंपैरिजन में ज्यादा होगा। क्या ये बात सही है? aldehyde हो या फिर यहां ketone हो, क्या ये बात सही है? हाँ जी, क्या आपको समझ में आई मेरी बात? ठीक, हाँ। लेकिन अगर अब मान लो आपने बॉइलिंग पॉइंट कंपेयर किया इसका हाइड्रोकार्बन के साथ, तो भैया हाइड्रोकार्बन में तो डिस्पर्शन फोर्स प्रेजेंट होता है, वो तो नॉन पोलर होता है, और नॉन पोलर में जो वैंडरवॉल होता है आपका डिस्पर्शन फोर्स, वो तो डाइपोल डाइपोल से भी वीक होता है। इसी वजह से अगर आप हाइड्रोकार्बन से कंपेयर करो, आप एल्काइल हैलाइड से कंपेयर करो, आप ईथर से कंपेयर करो, तो उनके कंपैरिजन में इसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है aldehyde या फिर ketone का, ठीक है। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। ये वाली इंफॉर्मेशन है जो आपको ध्यान में रखनी है। neet 2022 लेटेस्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, लेटेस्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। जल्दी से बताइए कौन सा सॉल्यूशन सही होने वाला है, कौन से ऑप्शन पे टिक कर दे, कौन से ऑप्शन पे टिक कर दे, जल्दी बताओ। हाँ, कौन से ऑप्शन पे टिक करना है, जल्दी बोलो भैया, अरे जल्दी जल्दी बोलो, कौन से ऑप्शन पे टिक करें, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है?
2022 का क्वेश्चन है। हाँ जी, कौन से पे टिक किया जाए? देखो क्या कह रहा है, the boiling point of aldehydes and ketones are higher than hydrocarbons of comparable molecular mass because of weak molecular association of aldehyde and ketone due to dipole dipole interactions. ठीक है, अच्छा कह रहा है कि बॉइलिंग पॉइंट जो होता है aldehyde और ketone का वो हाइड्रोकार्बन से ज्यादा होता है। बिल्कुल सही बात है, स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है, इसमें कोई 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 प्रॉब्लम है ही नहीं। और दूसरा कहता है the boiling point of aldehyde and ketone are lower than that of alcohols of similar molecular mass due to absence of H bonding. ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है सर, स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू दोनों ही करेक्ट है sir, option number B correct है। देख रहे हो कितना सिंपल क्वेश्चन था, बहुत ही आसान क्वेश्चन, सीधा सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन हमसे एग्जाम में पूछ लिया। ठीक है, समझ में आ गई बात। आगे बढ़ते हैं और बेटा हम लोग Chemical reactions के बारे में बात करने वाले हैं, aldehyde और ketone की Chemical reactions. ठीक है, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सी क्यों नहीं होगा? अब सी में क्या है, सी क्या है, सी क्या कह रहा है? सी कह रहा है कि स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू are incorrect. सी कैसे होगा भाई? अबे कौन सी दुनिया से आए हो भाई? अगर दोनों करेक्ट है तो दोनों इनकरेक्ट कैसे हो सकते हैं? प्रभु कहां आपके चरण? हम्म बेटा क्या कह रहा है? फर्स्ट वाला स्टेटमेंट क्या कह रहा है? फर्स्ट वाला स्टेटमेंट कह रहा है कि boiling point of aldehyde and ketone are higher than hydrocarbons. बिल्कुल सही बात तो है, हाइड्रोकार्बन के कंपैरिजन में ज्यादा ही तो होता है aldehyde और ketone का। अरे यार हाइड्रोकार्बन की अगर आप बात करो, अगर आप हाइड्रोकार्बन्स की बात करो तो हाइड्रोकार्बन में जो जैसे जैसे आपका एल्केन है, जैसे आपका एल्केन है तो एल्केन के जो दो मॉलिक्यूल्स होते हैं, एल्केन के जो दो मॉलिक्यूल होते हैं, एल्केन नॉन पोलर होता है ना, जब नॉन पोलर होता है तो उसके दो मॉलिक्यूल के बीच कौन सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है? लंदन फोर्स। कौन सा होता है? London force. और अगर मैं aldehyde की बात करूं, अगर आप लोगों ने बात की aldehyde की, तो aldehyde के जो दो मॉलिक्यूल्स हैं इनके बीच कौन सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा? यहां पर होगा सर डाइपोल डाइपोल। अरे तो भैया डाइपोल डाइपोल की जो स्ट्रेंथ है वो लंदन फोर्स से तो ज्यादा है ना यार। अगर लंदन फोर्स से ज्यादा आपका स्ट्रॉन्ग है dipole dipole force of attraction, इसका मतलब aldehyde ketone में इंटरमोलिकुलर फोर्स से ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, और ज्यादा स्ट्रॉन्ग है इसका मतलब इंटरमोलिकुलर फोर्स पे ही तो डिपेंड करता है यार बॉइलिंग पॉइंट। ज्यादा strong force of attraction boiling point ज्यादा होगा। एल्केन में आपका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो वीक होता है, खत्म। इसके कंपैरिजन में वीक है ना, तो आपका boiling point is directly proportional to intermolecular forces. ये तो चीज लिख रहा है ये। हाँ बहुत बढ़िया बेटा। चलो जी, अब हम लोग बात करते हैं aldehyde और ketone की Chemical reactions की। और Chemical reactions में Chemical reactions में Chemical reactions में न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन के बारे में सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन के बारे में सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है ना। तो क्या होती है nucleophilic substitution reaction? Nucleophilic addition, substitution नहीं, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन तो हम लोगों ने हेलो एल्केन हेलो अरीन्स में पढ़ा था, है ना। कहां पढ़ा था? Halo alkane and halo arene में पढ़ा था। ये वाला है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। देखो जी होता क्या है, न्यूक्लियोफाइल का एडिशन होता है aldehyde और ketone पे। यहां पर मैं आपके सामने दो केस कंसीडर करने वाला हूं। केस वन है आपका in case of strong nucleophile. अगर आपका जो न्यूक्लियोफाइल है बेटा वो स्ट्रॉन्ग है, है ना। सबसे पहला केस कौन सा है कि आपका जो न्यूक्लियोफाइल है कैसा है बेटा, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है। सारे लोग स्क्रीन पे देखें, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल के केस में क्या होने वाला है। सुनो जी गौर से देखना जरा बेटा। जैसे मान लो ये वाला दे रखा है आपको, सी डबल बॉन्ड हो, यह है न्यूक्लियोफाइल जो कि स्ट्रॉन्ग है। स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल का मतलब समझते हो, उसकी इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की टेंडेंसी काफी ज्यादा है, मतलब उसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव चार्ज की टेंडेंसी काफी हाई है, है ना, मैं ऐसे कह सकता हूं। तो ये न्यूक्लियर आपका न्यू, न्यूक्लियोफाइल है, इस कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव, यहां ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव, न्यूक्लियोफाइल आएगा इस कार्बन पे अटैक करेगा, ये वाला पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। सिंपल सी न्यूक्लियोफाइल का सिंपल एडिशन हो गया, इस कार्बन पे लग गया न्यूक्लियोफाइल, ऑक्सीजन पे आया बेटा नेगेटिव, और अगले स्टेप में, अगले स्टेप में इसने सॉल्वेंट से H plus ले लिया, O minus ने सॉल्वेंट से H plus ले लिया, Nu और OH बन गया, खत्म, है ना। ये जो पहला स्टेप है बेटा ये इसका आरडीएस स्टेप है, आरडीएस स्टेप है, इसका मतलब ये स्लो स्टेप है, खत्म कहानी। ऑलराइट, कोई दिक्कत है तो बताओ सर। इसमें रिएक्शन होने से पहले, रिएक्शन होने से पहले जो कार्बन है उसका हाइब्रिडाइजेशन sp2 रहता है, और जब रिएक्शन खत्म होती है तो उसके बाद ये जो कार्बन है इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 हो जाता है और इसकी ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल हो जाती है ना। तो रिएक्शन से पहले जो आपका कार्बोनाइल कंपाउंड था ये प्लेनर था, कैसा था? प्लेनर था, और आफ्टर रिएक्शन ये कैसा बन गया? टेट्राहेड्रल बन गया, हाइब्रिडाइजेशन हो गया sp3। क्या बात समझ में आई? क्या आपको मेरी बात समझ में आई? sp3 hybridisation carbon का हो चुका है, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री हो चुकी है। अच्छा, लेकिन, लेकिन मान लो ऐसा हो, कैसा हो? लेकिन अगर मान लो ऐसा हो, case two, in case of weak nucleophile, अगर आपका न्यूक्लियोफाइल कैसा है? वीक है बेटा। सर आप वीक न्यूक्लियोफाइल का एग्जांपल दे सकते हो क्या? बिल्कुल दे सकते हैं, वीक न्यूक्लियोफाइल का बिल्कुल एग्जांपल दे सकते हैं। जैसे अगर मान लो मैं आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछूं कि OH माइनस और H2O में से अच्छा न्यूक्लियोफाइल कौन है, तो आप बोलोगे सर ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज है, इसकी इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी ज्यादा है और इसी वजह से इसका न्यूक्लियोफिलिसिटी ज्यादा है, ये अच्छा न्यूक्लियोफाइल है। और यहां जो ऑक्सीजन है, यहां जो ऑक्सीजन है इसके ऊपर लोन पेयर है, यहां जो ऑक्सीजन है इसके ऊपर लोन पेयर है, इलेक्ट्रॉन डोनेट ये भी कर सकता है, लेकिन नेगेटिव चार्ज की इलेक्ट्रॉन डोनेशन की टेंडेंसी ज्यादा होती है, वो आसानी से इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। मेरी बात आपको समझ में आई क्या? हाँ जी, क्या ये बात सही है? स्ट्रॉन्ग और वीक में समझ में आया ना आपको डिफरेंस? बेटा स्ट्रॉन्ग और वीक में डिफरेंस समझ में आया? अगर ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल नहीं है बेटा, अगर वीक न्यूक्लियोफाइल है, अगर ये वीक न्यूक्लियोफाइल है तो उसको सहारा देना पड़ेगा। न्यूक्लियोफाइल को क्या करना पड़ता है? अच्छा, अगर मतलब अगर, अगर मान लो आपका वीक है तो उसको थोड़ा सहारा दो भाई, ताकि वो रिएक्शन को आगे बढ़ा सके। और बेटा सहारा कौन देता है? मान लो वीक है तो सबसे पहले मैंने डाल दिया इसमें H plus. H plus खुद क्या है अपने आप में? H, बेटा इसके सारे स्टेप रिवर्सिबल होते हैं, इस बात को याद रखना। ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, H plus खुद एक इलेक्ट्रोफाइल है, इसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, ऑक्सीजन अपना लोन पेयर डोनेट करता है इसको H plus को। जैसे इसको लोन पेयर डोनेट किया बेटा ऑक्सीजन पे चार्ज कैसा आ गया? सर एक लोन पेयर बचा है, एक लोन पेयर डोनेट कर दिया तो इस पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। सर पॉजिटिव चार्ज आने से हमें फायदा क्या हुआ? हमें यह फायदा हुआ कि ऑक्सीजन ने इस कार्बन से इलेक्ट्रॉन खींचना स्टार्ट कर दिया। सर वो तो पहले भी खींच रहा था, बिल्कुल खींच रहा था, लेकिन पॉजिटिव चार्ज आने के बाद इसकी इलेक्ट्रॉन खींचने की टेंडेंसी और ज्यादा हो गई है बेटा, इसकी इलेक्ट्रॉन खींचने की टेंडेंसी और ज्यादा हो गई है, ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा, इस कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव ज्यादा होगा। मेरी बात तुम्हें समझ में आ रही है? हाँ जी, अरे बोलो ना। इसकी इलेक्ट्रॉन खींचने की टेंडेंसी बढ़ गई है। यहां ऑक्सीजन न्यूट्रल था, न्यूट्रल था तो इलेक्ट्रॉन खींच रहा था, बहुत अच्छी बात है। यहां ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन का भूखा है, जब इलेक्ट्रॉन का भूखा है तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा, ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा, इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा होगा। और अगर इलेक्ट्रॉन पे, अगर कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है तो अगर आपका न्यूक्लियोफाइल वीक भी है ना, अगर न्यूक्लियोफाइल वीक भी है ना, तो क्योंकि यहां कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है तो न्यूक्लियोफाइल का इस पे अटैक करना पहले के कंपैरिजन में आसान हो जाएगा। तो प्रोडक्ट हालांकि दोनों में सेम बनता है, प्रोडक्ट हालांकि दोनों में सेम बनता है, लेकिन मैकेनिज्म में हल्का सा डिफरेंस है, न्यूक्लियोफाइल का एडिशन होता है बस। हाँ जी बताइए, क्या आपको यहां तक कोई परेशानी है? क्या यहां तक आपको कोई दिक्कत है? बेटा हाँ ना बोलना पड़ेगा। क्या ये दोनों केस समझ में आएगा आपको?
क्या आपको यहां तक कोई दिक्कत है? दोनों केस समझ में आया, क्लियर है? अच्छा, अब एक चीज और देखो, मान लो आपसे बात करें रिएक्टिविटी की, कि रेट ऑफ रिएक्शन जो है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन का वो किस चीज पे डिपेंड करेगी। तो बेटा रेट ऑफ रिएक्शन जो है ना दो फैक्टर पे डिपेंड करती है। कौन कौन सा फैक्टर? सबसे पहला आता है स्टेरिक फैक्टर और दूसरा आता है इलेक्ट्रॉनिक फैक्टर, है ना। स्टेरिक फैक्टर और इलेक्ट्रॉनिक फैक्टर दो फैक्टर हैं जिसपे आपकी रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करेगी। सर इलेक्ट्रॉनिक स्टेरिक फैक्टर का क्या मतलब है? दोनों बहुत आसान चीज है, दोनों बहुत आसान है। देखो दोनों बहुत आसान है, कैसे कैसे आसान है सर? एक बात बताइए, इस कार्बन पे जितने छोटे छोटे ग्रुप लगे होंगे, है ना, इस कार्बन पे जितने छोटे छोटे ग्रुप लगे होंगे, क्या न्यूक्लियोफाइल का अटैक करना उतना ही आसान है? तो इस कार्बन पे स्टेरिक क्राउडिंग जितनी कम हो, न्यूक्लियोफाइल आसानी, आसानी से अटैक करेगा, रेट ऑफ रिएक्शन उतना ही फास्ट होगा। That is your steric factor, है ना, that is your steric factor. तो आप इसको ऐसे कह सकते हो कि जो रेट ऑफ रिएक्शन है, रेट ऑफ रिएक्शन है, it is inversely proportional to steric hindrance. कोई परेशानी हो तो बताइए आप लोग, क्या मैं ऐसे कह सकता हूं? Rate of reaction is inversely proportional to steric hindrance. क्या ये सही है? हाँ जी, क्या ये बात सही है? अच्छा, ये तो हो गया बेटा स्टेरिक फैक्टर। और जो दूसरा फैक्टर है वो है इलेक्ट्रॉनिक फैक्टर। मतलब सुनो, न्यूक्लियोफाइल पे चार्ज है नेगेटिव और वो अटैक कर रहा है इस कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव पे, तो क्या मैं ऐसे कह सकता हूं इस कार्बन पे जितना ज्यादा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा, सुनना गौर से क्या कह रहा हूं मैं, इस कार्बन पे जितना ज्यादा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा न्यूक्लियोफाइल का अटैक उतनी आसानी से होगा, है ना, कह सकता हूं मैं ऐसा। और इस कार्बन पे ज्यादा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज कब आएगा? जब इस कार्बन से इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगे होंगे। इससे अगर मान लो डोनेटिंग ग्रुप लगा है कोई, वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप इस कार्बन को इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, कार्बन का पॉजिटिव चार्ज डिक्रीज करेगा, न्यूक्लियोफाइल का अटैक करना मुश्किल होगा, रेट ऑफ रिएक्शन स्लो हो जाएगी। हाँ ना बोलो ना यार, अरे बोलो ना यार, क्या मैं सही कह रहा हूं? समझ में आई मेरी बात? हाँ, तो इसका मतलब, इसका मतलब सर आप ऐसे भी लिख सकते हो, इसका मतलब सर आप ऐसे भी लिख सकते हो कि जो रेट ऑफ रिएक्शन है it is directly proportional to partial positive charge on carbonyl carbon. Yes, carbonyl carbon पे जितना ज्यादा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा रेट ऑफ रिएक्शन भी उतनी ही फास्ट होगी। ये दो फैक्टर है जिसपे आपकी रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करती है, ठीक है। तो अगर मैं एग्जांपल लिखूं आपके सामने, आप मुझे बताइएगा किसका रेट सबसे फास्ट होगा, है ना, order of rate of reaction, कौन सी रेट ऑफ रिएक्शन की बात कर रहे हैं हम लोग? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है ना, इसी की बात चल रही है अभी। Order of rate of reaction, let say एक मैंने लिखा है एसिटल्डिहाइड, सॉरी फॉर्मेल्डिहाइड, ए लिख दिया, और फिर उसके बाद लेट से मैंने ये आपका एसिटल्डिहाइड लिखा है बी, और लेट से मैंने ये लिख दिया सी, एक मैंने लिख दिया एसिटोफिनोन, ठीक है। तो इसमें ऑर्डर बताओ आप, ये है डी, और देखो एक लिख दिया मैंने C six H five C double bond O, ये है ई, और C six H five C six H five C double bond O, ये है आपका एफ। बताइए ऑर्डर बताइए जरा, जल्दी से बताओ बेटा सारे लोग, महाराज जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। अबे काम कर लो, ये ढंग की बात सीख लो, कुछ एग्जाम में काम आएगी। ये मैसेज वैसेज तो चलते रहेंगे आप लोगों के, है ना। इस साल भी मैसेज कर रहे हो, अगले साल फिर करोगे, उससे अगले साल फिर करोगे, है ना। ये मैसेजिंग तो चलती रहेगी। अगर पढ़ाई लिखाई कर लोगे ना तो कुछ जीवन में भला हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है, नहीं तो बोझ ही बने रहोगे तुम। स, स, समझ रहे हो बोझ किस पे है ना। एक टाइम के बाद तो घर वाले भी बोलेंगे भाई कुछ कर ले यार तू। हाँ ये देखो ये कौन है, कृष्ण, कृष्ण यादव, इसको बेस्टी बनाना। अबे जानता भी है क्या बेस्टी की फुल फॉर्म? हाँ भाई हाँ। देखो बेटा यहां देखो सर, इस कार्बन पे सबसे छोटे छोटे ग्रुप लगे हुए हैं सर, सबसे छोटे ग्रुप लगे हुए हैं, इस वजह से, इस वजह से सर इसमें रेट ऑफ रिएक्शन सबसे फास्ट होगी। सर यहां पर एक थोड़ा सा बड़ा ग्रुप आ गया और सर ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग भी है, इस वजह से इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी को थोड़ा और कम कर देगा। सर इस पे और बड़ा ग्रुप आ गया, सर यहां तो दो बड़े ग्रुप आ गए, सर यहां और बड़े ग्रुप आ गए, इसका मतलब ए जो है उसका रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा, बी सी डी ई और एफ, है ना। ये आपका ऑर्डर हो जाएगा रेट ऑफ रिएक्शन का, ठीक है। चलिए जी एक क्वेश्चन हम लोग करते हैं, एआईपीएमटी 2006 का क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। The nucleophilic addition reaction will be most favoured in, nucleophilic addition किसमें सबसे आसानी से होगा, मोस्ट फेवर्ड इन किसमें सबसे आसानी से होगा? रेट ऑफ रिएक्शन पे क्वेश्चन पूछा गया, 2006 पे क्वेश्चन आता है। बताओ जल्दी बताओ, जल्दी बताओ फास्ट। कह रहा है इतनी भारी बेइज्जती नहीं बे, तुम्हारी बेइज्जती नहीं होती। कुछ लोग तो इतने बड़े बेशरम होते हैं ना, उनको तुम कितना ही कह दो उनको बात ही समझ में नहीं आती, उनको लगता है ठीक है, उनके बारे में कुछ अच्छा, उनके बारे में कुछ बोला जा रहा है, है ना, है ना। वो लोग ऐसे सोचते हैं कि यार उसका उतना नाम हुआ है जो जितना बदनाम हुआ है, है ना, तो वो बेइज्जती भी फील नहीं करते। और ऐसे लोगों को मैं सैल्यूट करता हूं दिल से। कौन सा ऑप्शन?
कौन सा ऑप्शन? बिल्कुल सही बात है सर, ये तो ketone है, ketone की रिएक्टिविटी कम होगी, ये भी ketone है, ये aldehyde है, और aldehyde में भी खास बात यह है कि सर यहां पर एक छोटा सा ग्रुप सी एस थ्री और एच दो छोटे ग्रुप लगे हुए हैं ना बाकी के कंपैरिजन में, तो ऑप्शन नंबर डी इस केस में करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ो, ये वाला क्वेश्चन करो सर, ये है एआईपीएमटी 2014 का, 2014, ये वाला क्वेश्चन करो, देखें इसमें बताओ कौन सा ऑप्शन सही है। हाँ भाई, हाँ ऑप्शन ये बताइए जरा, which of the following is most reactive towards nucleophilic addition reaction? AIPMT 2014 का क्वेश्चन है, इसमें कौन से ऑप्शन पे टिक करूं? हाँ कौन से पे टिक करूं? अच्छा देखो, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, सुना है, कुछ कुछ लोग ना ऐसे भी होते हैं जैसे वो पढ़ाई कर रहे हैं तो उन्होंने ना चैट ऑन कर रखी होगी और जो म्यूट कर रखा होगा, आवाज आवाज सब बंद कर रखी होगी। ऐसा करने से क्या होता है, ऐसा करने से अगर कोई टीचर अपनी बेइज्जती भी करे, है ना, टीचर कुछ ऐसा बोले भी ना, तब भी बेइज्जती फील नहीं होती, क्योंकि हमारे कानों तक वो बात पहुंचती नहीं है, है ना। तो ऐसा भी होता है, कुछ लोग ऐसा भी करते हैं, उनको भी सैल्यूट है मुझे मेरा दिल से। हाँ यहां पर देखो बेटा, यह है ketone सर, यह है aldehyde सर, यहां पर भी aldehyde है, लेकिन सर यहां सी एस थ्री लगा है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है सर, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जो होता है वो रेट ऑफ रिएक्शन को कम करता है। सर यहां एनओ टू ग्रुप लगा है, पहली बात तो aldehyde है, aldehyde ज्यादा रिएक्टिव होता है ketone के कंपैरिजन में, और एनओ टू ग्रुप सर यहां इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, इलेक्ट्रॉन खींचेगा, इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो यहां इस कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी बढ़ेगी, और जितना ज्यादा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा सर आपका रेट ऑफ रिएक्शन भी उतना ही फास्ट होगा, है ना। तो ये कुछ reactions थी, ये कुछ reactions थी, मतलब ये हमने रेट ऑफ रिएक्शन की बात करी, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन क्या होती है, किस तरह से काम करती है, ये हम लोगों ने बात करी। अब हम लोग बहुत सारी न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन के एग्जाम्पल्स देखने वाले हैं ना। हम क्या देखने वाले हैं, बहुत सारी न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन के एग्जाम्पल्स देखने वाले हैं, और उनमें सबसे पहला जो एग्जाम्पल है वो है बेटा एडिशन ऑफ एचसीएन, है ना, हाइड्रोजन साइनाइड एचसीएन का एडिशन। देखो एचसीएन का एडिशन कैसे होता है, यह है आपका कार्बोनाइल कंपाउंड, इस पे एचसीएन का एडिशन करवाना है, ठीक है, एचसीएन का एडिशन करवाना है, क्या होगा, ये वाला पाई बॉन्ड टूटेगा, OH और सीएन लग जाएगा। एक ही कार्बन पे अगर OH और सीएन लगा हो तो बताइए जरा, बताइए जरा, बताइए जरा, ऐसे कंपाउंड को क्या बोला जाता है? क्या आप लोगों ने नाम सुना है साइनोहाइड्रिन का? अरे बोलो ना, क्या आप लोगों ने नाम सुना है साइनोहाइड्रिन का? सर इस केस में साइनोहाइड्रिन का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है, क्या बनता है, साइनोहाइड्रिन का फॉर्मेशन होता है। चाहो तो आप मैकेनिज्म देख सकते हो, है ना, एज सच कोई दिक्कत नहीं है, मैकेनिज्म बिल्कुल वैसा ही है जैसा अभी हम लोगों ने बात करी थी। एचसीएन आपका एक वीक एसिड होता है ना, वीक एसिड होता है, बहुत कम डिसोसिएट होता है हालांकि, है ना, डिसोसिएशन इसका रिवर्सिबल होता है, H plus plus C N minus में डिसोसिएट होगा, सी एन माइनस यहां पर एक न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर रहा है, ठीक। आ, ये सीओ ग्रुप है, C N minus nucleophile है, इस कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव, ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव, C N minus आएगा, इस कार्बन पे अटैक करेगा और ये वाला पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, ठीक है ना। सी ओ माइनस और सी एन यहां लग जाएगा। अगले स्टेप में ये जो H प्लस बचा हुआ था, O माइनस इस H प्लस को ले लेगा और हमारा साइनोहाइड्रिन का फॉर्मेशन हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सी रिएक्शन है, है ना, बहुत आसान रिएक्शन है, इसमें मेरे हिसाब से आपको कोई तकलीफ हो नहीं सकती। अब जैसे मान लो ये लिखा है यहां पर, है ना, ये लिख दूं मैं, ये क्या है बेटा, इसको आप किस नाम से जानते हो, this is your acetaldehyde, है ना, ये क्या है, एसिटल्डिहाइड, है ना, ये क्या है बेटा, एसिटल्डिहाइड है। अरे हाँ ना बोलना यार। और इसकी अगर आपने रिएक्शन HCN के साथ करवाई है, इसकी रिएक्शन अगर आप लोगों ने HCN के साथ करवाई है तो ये बन जाएगा एसिटल्डिहाइड साइनोहाइड्रिन, है ना। तो ये तो आप यहां आर और एच जो आपकी मर्जी हो वो चेंज कर सकते हो, जैसे जैसे चेंज करोगे उसके अकॉर्डिंग आपका प्रोडक्ट भी चेंज होता जाएगा, ठीक। यस, बहुत बढ़िया। अब इसने एक बहुत ही प्यारी चीज लिखी है, एक बहुत ही प्यारी चीज लिखी है कि सर ये जो रिएक्शन होती है ना बहुत स्लो होती है, है ना। अगर आपने प्योर HCN लिया ना तो ये रिएक्शन बहुत स्लो है। ऐसा क्यों है? क्योंकि जो प्योर HCN होता है एक वीक एसिड होता है, ये वीक एसिड होता है और वीक एसिड है तो ये बहुत कम डिसोसिएट होता है, बहुत कम डिसोसिएट होता है। जो आपका जो न्यूक्लियोफाइल है ना CN माइनस, ये बहुत ही कम बनेगा। इसकी जो कॉन्सेंट्रेशन होगी, है ना, इसकी जो कॉन्सेंट्रेशन होगी वो बहुत ही कम होगी। CN माइनस का जो कॉन्सेंट्रेशन होगा वो बहुत कम होगा, इसी वजह से रेट ऑफ रिएक्शन स्लो होगा। तो क्या किया जाता है, ये रिएक्शन जो है उसको कैटलाइज करवा सकते हो आप बेस की प्रेजेंस में। अच्छा तो सर बेस क्या कर देगा? बेस इसमें कमाल कर देता है। क्या देखो, अगर आपने इस रिएक्शन को बेस से कैटलाइज करवाया है तो बेटा OH माइनस क्या करता है, OH माइनस इस H प्लस को रिमूव करता है। OH माइनस क्या करेगा, H प्लस को रिमूव करेगा, H2O बनाएगा और साथ में CN माइनस प्रोड्यूस करेगा। और CN माइनस इस रिएक्शन में न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करता है। तो आपका जो बेस है वो CN माइनस प्रोड्यूस करने में हेल्प कर रहा है, ये इस एसिड को ज्यादा डिसोसिएट कर रहा है। बेस जो होगा वो एसिड को ज्यादा डिसोसिएट करेगा तो जो आपका न्यूक्लियोफाइल होगा वो भी ज्यादा बनेगा, न्यूक्लियोफाइल ज्यादा बनेगा, न्यूक्लियोफाइल का कॉन्सेंट्रेशन जितना ज्यादा होगा रेट ऑफ रिएक्शन भी उतना ही फास्ट होगा। हाँ ना बोलना पड़ेगा। क्या आपको ये वाली बात समझ में आई? हाँ जी, क्या ये बात सही है? क्लियर? पक्का? बहुत बढ़िया, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। एक और एडिशन रिएक्शन का एग्जांपल देखते हैं और वो है addition of sodium hydrogen sulphite. इसको क्या बोला जाता है? NaHSO3। क्या कह सकते हो इसको आप? सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइट या सोडियम बाइसल्फाइट भी बोला जाता है ना।
या फिर सोडियम बाइसल्फाइट भी बोला जा सकता है, है ना। ये एक सॉल्ट होता है। क्या होता है ये एक, ये एक सॉल्ट होता है। और ये कैसे टूटता है, Na plus plus HSO3 minus में टूटता है। और ये जो HSO3 माइनस है, क्योंकि इसमें नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है तो यही HSO3 माइनस रिएक्ट करता है, ये बिहेव करता है किसकी तरह, न्यूक्लियोफाइल की तरह। किसकी तरह बिहेव करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह। तो आओ देखो रिएक्शन देखो, सारे लोग स्क्रीन पे देखना बेटा, सारे लोग स्क्रीन पे देखो। HSO3 माइनस होगा, ये न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा। सर इस कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव, ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव है, इसका अटैक होगा इस कार्बन पे, ये वाला पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। बहुत ही आसान सिंपल सी रिएक्शन, O माइनस SO3H, है ना, क्या बन गया, SO3H बन गया। ऑलराइट, अब देखो अगले स्टेप में क्या होता है, अगले स्टेप में क्या होगा, बहुत बढ़िया बेटा, अगले स्टेप में SO3H एक बहुत ही भयंकर एसिड है, बहुत जबरदस्त स्ट्रॉन्ग एसिड है। ये क्या करता है, अपना प्रोटॉन एक्सचेंज कर लेता है, अपना H प्लस O माइनस को दे देता है। This process is known as proton exchange, है ना। इसने अपना H प्लस इसको दे दिया तो OH बन गया, और यहां SO3 माइनस आया, और SO3 माइनस पे Na प्लस लग जाएगा, SO3 Na बन जाएगा। इसको बाइसल्फाइट प्रोडक्ट बोला जाता है, है ना। ये क्या है बेटा, बाइसल्फाइट प्रोडक्ट है। इसकी खास बात बताऊं क्या है, ये एक तरह का क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। इसकी खास बात लिखी है क्या, कि ये एक तरह का क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है और ये वाटर में सॉल्यूबल होता है। ये क्या होता है, वाटर में सॉल्यूबल होता है। ये इसकी खास बात लिखी है। क्या आपको ये वाली एडिशन रिएक्शन समझ में आई क्या? हाँ जी, क्या आपको ये वाले एडिशन रिएक्शन समझ में आई? कोई परेशानी है आपको इसमें? हाँ, प्रोटॉन, प्रोटॉन एक्सचेंज बोल सकते हो, प्रोटॉन ट्रांसफर बोल सकते हो, है ना। ये बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये बेसिक ग्रुप है, इसने H प्लस इसको दे दिया, OH SO3 माइनस, SO3 माइनस पे Na प्लस लग गया, बाइसल्फाइट प्रोडक्ट बन गया। ये एक एडिशन प्रोडक्ट होता है, ये क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है जो कि वाटर में सॉल्यूबल होता है, ठीक है। अच्छा, अब इसके बारे में बहुत अच्छी चीज मैं आपको बता देता हूं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आपको यहां पर ध्यान में रखनी है। क्या ध्यान में रखनी है कि आपका जो डाइथाइल ketone होता है, जो आपका एसिटोफिनोन होता है, एसिटोफिनोन एंड बेंजोफिनोन, जो बेंजोफिनोन होता है वो ये रिएक्शन शो नहीं करते। Do not give this reaction, ऐसा बोला जाता है। कोई मुझे बता सकता है ऐसा क्यों? बिकॉज ऑफ, क्या कोई बता सकता है ऐसा क्यों? ये वाले जो डाइथाइल ketone, एसिटोफिनोन, बेंजोफिनोन है, वो ये वाली रिएक्शन शो नहीं करते। कोई ऐसा है जो ये बता दे कि ऐसा क्यों नहीं होता? है कोई ऐसा? बता दो, देखिए जल्दी से फटाफट बेटा, फटाफट इसका रीजन बता दो कि सर ऐसा क्यों नहीं होता।
ऐसा क्यों नहीं होता? जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो बेटा, जल्दी से बोलो। हाँ, स्टेरिक हिंड्रेंस, स्टेरिक रिपल्शन, पक्का? Yes, very good very good very good. देखो सिंपल सी कहानी है कि भैया डाइथाइल ketone हो गया, एसिटोफिनोन हो गया, बेंजोफिनोन हो गया, इसमें जो एल्काइल ग्रुप होता है ना, एल्काइल ग्रुप काफी बड़ा होता है, है ना। बड़ा एल्काइल ग्रुप होने की वजह से न्यूक्लियोफाइल भी काफी बड़ा है। यहां पर क्योंकि दो बल्कि ग्रुप लगे होते हैं, इस वजह से रेट ऑफ रिएक्शन काफी स्लो हो जाती है। ठीक है, बात समझ में आ गई। अच्छा, एक चीज ऐसी भी लिखी जाती है, अगर यहां पर आपने aldehyde लिया तो aldehyde ज्यादा रिएक्टिव होता है, ज्यादा रिएक्टिव होगा तो जो प्रोडक्ट बनेगा वो ज्यादा बनेगा। Yes, rate of reaction fast होगी। अगर मान लो यहां पर आपने ketone लिया तो ketone जो होता है, क्योंकि उसमें स्टेरिक क्राउडिंग ज्यादा होती है, ketone NaHCO3 के साथ रिएक्ट करने का टेंडेंसी कम रखता है, ketone के केस में रेट ऑफ रिएक्शन स्लो होती है। तो ऐसा लिखा होता है कई जगह कि एनसीईआरटी में लिखी हुई ये वाली लाइन कि अगर आप aldehyde लोगे तो आपका जो आपका इक्विलिब्रियम होगा वो प्रोडक्ट को फेवर करेगा, और अगर आपने ketone लिया तो जो प्रोडक्ट है वो आपका जो रिएक्शन इक्विलिब्रियम है वो रिएक्टेंट साइड को फेवर करेगा, रिएक्टेंट ज्यादा बनेगा, है ना। देखो ये लिखा है, the position of equilibrium lies largely to the right hand side for most aldehyde. Right side मतलब प्रोडक्ट की साइड, aldehyde के लिए इक्विलिब्रियम प्रोडक्ट साइड में लाई करता है, मतलब प्रोडक्ट ज्यादा बनेगा। और अगर आपने ketone लिया है तो आपका इक्विलिब्रियम लेफ्ट साइड में लाई करेगा, मतलब रिएक्टेंट वाली साइड, क्योंकि रेट ऑफ रिएक्शन उस केस में स्लो हो जाता है। ठीक है, मेरी बात समझ में आई? बहुत बढ़िया। कहता है the sodium hydrogen sulphide product is water soluble and can be converted back to original carbonyl compound by treating it with dilute mineral acid और अल्कली। अच्छी बात क्या है पता है? सबसे अच्छी चीज क्या है, अगर ये जो बाइसल्फाइड प्रोडक्ट है ना, ये जो बाइसल्फाइड प्रोडक्ट है बेटा, आप इसको वापस डाइल्यूट एसिड या फिर अल्कली, डाइल्यूट एसिड या फिर अल्कली अगर इसमें डाल देते हो तो ये वापस किसमें कन्वर्ट हो जाता है? Aldehyde में कन्वर्ट हो जाता है, इस वाले में, इस aldehyde में कन्वर्ट हो जाएगा। ये इसकी खास बात है। क्या बोला मैंने, वापस सुनो। अगर ये जो बाइसल्फाइड प्रोडक्ट है इसमें आप क्या डालो, इसमें आप क्या डालो, डाइल्यूट अल्कली या फिर बेस, है ना, एसिड या फिर बेस डाल दो, डाइल्यूट अल्कली या फिर एसिड डाल दो, डाइल्यूट अल्कली या फिर एसिड डाल दो, तो ये जो आपका बाइसल्फाइड प्रोडक्ट होता है ये वापस किसमें कन्वर्ट हो जाता है, जो आपका इनिशियल, जो आपका इनिशियल aldehyde या फिर ketone था उसमें कन्वर्ट हो जाता है। और ऐसा बोला जाता है, ऐसा बोला जाता है कि, कि ये जो रिएक्शन है, ये जो रिएक्शन है ये आपके aldehyde और ketone को प्योरिफिकेशन में यूज की जाती है। किसमें यूज की जाती है? प्योरिफिकेशन में आप इसको यूज कर सकते हो। कुछ बच्चों का क्वेश्चन होगा कि सर प्योरिफिकेशन में कैसे यूज कर सकते हैं, तो सुनो मेरी बात। जैसे मान लो आपके पास इंप्योर aldehyde या ketone है, है ना, यहां पर इंप्योर है, इसमें कुछ इंप्योरिटीज प्रेजेंट है, कुछ प्योर aldehyde या ketone है। आपने NaHCO3 के साथ रिएक्शन करवाई, ठीक, तो जो प्योर aldehyde होगा वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, इसमें, इंप्योरिटीज पीछे रह जाएगी। ये वाटर में सॉल्यूबल है, आपने इसको छान लिया, अलग से अलग कर लिया, यस, और फिर इसकी रिएक्शन वापस एसिड या फिर अल्कली के साथ करवा दी तो आपको वापस aldehyde या ketone मिल जाएगा। लेकिन आज ये जो aldehyde होगा या फिर ketone होगा ये प्योर होगा। क्यों? क्योंकि इंप्योरिटीज तो पीछे रह चुकी है, यहीं पर इंप्योरिटीज थी वो इसके साथ रिएक्ट करके आगे नहीं आई थी, वाटर में इनसॉल्यूबल थी, वो पीछे रह गई थी। मेरी बात समझ में आई? यहां पर जो आपको aldehyde या ketone मिलेगा वो प्योर वाला होगा, इंप्योर वाला पीछे ही छूट चुका होगा। इसीलिए ये जो थर्ड वाला पॉइंट लिखा है, ये थर्ड वाला पॉइंट यही लिखा है, therefore these are useful for separation and purification of aldehyde and ketones. बताओ, बताओ रे बाबा, क्या ये बात सही है? क्या आपको समझ में आई मेरी बात, है ना? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन कर लेते हैं, एम्स 2004 का क्वेश्चन है, करके बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। The reagent use for the separation of acetaldehyde from acetophenone. Acetophenone, देखो एसिटोफिनोन तो ये होता है, अभी मैंने आपको लिखवाया था, this is your acetophenone, और एक होता है एसिटल्डिहाइड ये वाला, है ना। तो भैया एसिटल्डिहाइड के साथ तो सर NaHSO3 react कर लेगा सर, और सर बेंजोफिन एसिटोफिनोन है ना सर, इसके साथ NaHSO3 react नहीं करेगा। तो आप NaHSO3 की हेल्प से इन दोनों में डिस्टिंग्विश कर सकते हो, इन दोनों में डिस्टिंग्विश बड़े आराम से कर सकते हो। क्या ये बात सही है? हो गया क्वेश्चन, कितना आसान क्वेश्चन था, है ना? वेरी गुड, बहुत बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलो जी बेटा, अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, अगली न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन के बारे में बात करते हैं, और वो है एडिशन ऑफ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, जो हम लोग पढ़ चुके हैं पिछले चैप्टर में। एडिशन ऑफ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जो हम लोग पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, बट फिर भी कोई बात नहीं, एक बार वापस देख लेते हैं। देखो ये वाला C double bond O group है, कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव, ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव। सबसे पहले आपको Grignard reagent R M G X के साथ रिएक्शन करवानी है, है ना। आपको पता ही है, in the presence of dry ether आपको लेना पड़ेगा। आर पे पार्शियल नेगेटिव, एमजी पे पार्शियल पॉजिटिव, are minus आएगा, इस कार्बन पे अटैक करेगा, ये वाला पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, ठीक है, ऐसा ही था ना। O minus M G B R और यहां हो जाएगा सी एस थ्री। अगले स्टेप में क्या करना है, हाइड्रोलिसिस करवा देना है, खत्म हो गया, खत्म। ओ के साथ एच लगा दो और यहां ओ एच लगा दो, लो जी C O H C H three क्या बन जाएगा, अल्कोहल बन जाएगा। क्या ऐसे ही होता है?
अगर आपने aldehyde या ketone की रिएक्शन ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ करवाई, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ करवाई तो क्या बनेगा सर? अल्कोहल बनेगा, है ना। और अगर तुम लोगों ने ऐसा सुना हो, अगर तुम लोगों ने ऐसा सुना है कि अगर तुमने इस रिएक्शन में फॉर्मेल्डिहाइड यूज किया तो सर फॉर्मेल्डिहाइड से हमेशा वन डिग्री अल्कोहल बनता है। सर आपने फॉर्मेल्डिहाइड के अलावा एनी अदर aldehyde यूज किया, अगर कोई दूसरा aldehyde यूज किया तो उससे सर टू डिग्री अल्कोहल बनेगा। और सर आपने कोई भी ketone यूज कर लिया, क्या किया आपने, कोई भी ketone यूज कर लिया तो उससे क्या बनेगा सर? थ्री डिग्री अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाएगा। क्या ये चीज तुम्हें याद है? क्या ये चीज आपको पता है? हाँ जी बोलिए जनाब, क्या ये चीज आपको याद है? क्या ये चीज आपको पता है? पक्का है ना? तो ये हम लोग रिएक्शन पहले पढ़ चुके हैं। एक क्वेश्चन एआईपीएमटी 2011 का है, वो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, फटाफट से बता दो कौन सा ऑप्शन इस केस में करेक्ट होगा। हाँ जी, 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 बताइए जनाब कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। The correct order of reactivity of phenyl magnesium bromide with the following compounds. Aldehyde और ketone दे रखे हैं आपको, इनके साथ आपको ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्ट करवाना है। सर ये रिएक्शन कौन सी है पहले तो ये बताइए। सर ये रिएक्शन है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, और जहाँ स्टेरिक क्राउडिंग कम होगा सर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन का रेट उतना ही फास्ट होगा। ये aldehyde है, ये ketone है, ये भी ketone है, लेकिन aldehyde में स्टेरिक क्राउडिंग यहां पर सबसे कम है। फिर यहाँ ketone में दो सी एस थ्री लगे हैं, इस वाले ketone में दो और भी बल्कि ग्रुप लगे हैं, तो रिएक्टिविटी का ऑर्डर ये वाला होगा one two three, option number A correct है। आप लोगों को बहुत बहुत बधाई हो, आपने बड़े आराम से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था, ठीक है, वेरी गुड। चलिए फिर आगे चलते हैं और हम लोग बात करते हैं अगली एडिशन रिएक्शन की, जिसमें हम लोग अब देखो दो एडिशन और पढ़ेंगे हम लोग, एक होगा एडिशन ऑफ अल्कोहल्स और दूसरा होगा addition of nitrogen ammonia and its derivatives, है ना। दो एडिशन रिएक्शन हमें और पढ़नी है, ठीक है। आ जाओ फिर एडिशन ऑफ अल्कोहल देख लेते हैं। सुनो अल्कोहल का एडिशन कैसे होगा, सुनियो सुनियो सुनियो, इधर इधर सुनना जरा। देखो बेटा ये है C double bond O group, ठीक है, इसके ऊपर अल्कोहल का एडिशन करवाना है। इन दी, ये रिवर्सिबल, सारा सारा रिवर्सिबल होता है ना, in the presence of dry HCl। किसकी प्रेजेंस में होगा ये? ड्राई एचसीएल की प्रेजेंस में होगा, ठीक है ना। तो क्या बनेगा, सुनो सुनियो जरा क्या बनेगा, OH OR, इसको क्या कहते हो, हेमी एसिटल। अगर यहां पर aldehyde लिया तो हेमी एसिटल बनेगा, और अगर आपने यहां पर ketone लिया तो हेमी कीटल बन जाएगा। क्या बना, हेमी एसिटल या फिर हेमी कीटल, ठीक। यही रिएक्शन, यही रिएक्शन एक बार और होगी।
यही रिएक्शन एक बार और होगी ड्राई HCl के साथ। सर इस बार क्या होगा? सर यहां पर भी OR लगेगा, यहां पर भी OR लगेगा। सर इसको आप एसिटल कह सकते हो अगर आपने aldehyde लिया है, और कीटल कह सकते हो अगर आपने ketone लिया है। बताइए क्या बात आपको समझ में आई? हाँ जी, क्या बात आपको समझ में आई? अगर एक कार्बन पे एक OH और OR group लगा हो तो उसको हेमी एसिटल या फिर हेमी कीटल बोला जाता है, और अगर मान लो दोनों ही OR group लगे हों तो उसको कीटल या फिर एसिटल बोला जाता है। ठीक है, जैसे अगर मैं एक एग्जांपल लिखूं आपके सामने, अब एग्जांपल तो बहुत आसान है, है ना, बहुत इजी है, बहुत आसान एग्जांपल है। जैसे मान लो आ, ये वाला मैंने aldehyde ले रखा है, ठीक है, और इस aldehyde के साथ मैंने रिएक्शन करवा दी किसकी, आ, कौन से वाले अल्कोहल की करवाएं, ये वाला अल्कोहल ले लो, चलो C S three C H two O H ले लेते हैं, है ना। इस अल्कोहल की रिएक्शन करवा दी in the presence of dry HCl। तो देखो होगा क्या, ये वाला जो कार्बन है बेटा, ये वाला जो कार्बन है कार्बोनाइल कार्बन, इस पे एक तो लगेगा OH और दूसरा लगेगा अल्कोहल का आर ग्रुप। अरे मुन्ना अल्कोहल का आर ग्रुप कौन सा है, C H two C H three, O R लगेगा ना, तो ये आर कौन सा है, C H two C H three, ये बन गया हेमी एसिटल। देख रहे हो आप क्या बन गया, हेमी एसिटल। और यही रिएक्शन, यही रिएक्शन आप एक बार और करवा दो, बोलिए एक बार और करवा दी तो यहां पर भी O C two H five, यहां पर भी O C two H five acetal बन जाएगा। क्या मेरी बात समझ में आ रही है आपको? हाँ जी, क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? कोई परेशानी है इसमें? अच्छा, कोई मुझे एक बात बता सकता है, कोई मुझे एक बात बता सकता है सर, इस रिएक्शन में ये जो आपने ड्राई HCl use किया है सर, इसका काम क्या है सर? इस ड्राई HCl का काम क्या है ये बताइए। कौन ऐसा बच्चा है जिसने एकदम ईमानदारी से पढ़ाई करी है और जो इस क्वेश्चन का जवाब दे सकता है, वही जवाब दे सकता है जिसने अच्छे से पढ़ा है। हाँ, जिसने अच्छे से पढ़ा है वही जवाब दे सकता है। बताओ देखें कौन है वो अच्छे से पढ़ने वाला बालक। पानी निकलेगा? नहीं नहीं नहीं, पानी से कोई मतलब नहीं है, पानी से कोई मतलब नहीं है बेटा। रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करना, सरफेस प्रोवाइड करना, अब्जॉर्ब करना, नहीं जी, इनमें से किसी भी बात में कोई सच्चाई नहीं है। प्रोटोनेट ऑक्सीजन, हाँ ये किसी का जवाब आया, प्रोटोनेट ऑक्सीजन। अरे बेटा अभी देखो मैंने आपको एक चीज बताई थी, अभी मैंने आपको एक चीज बताई थी कि जब आप, जब आपका, आ, न्यूक्लियोफाइल वीक हो, सुन रहे हो, देखो जब आपका न्यूक्लियोफाइल वीक था ना, तो मैंने दो केस बताए थे ना आपको, दो केस, दो केस बताए थे। देखो यहां पर दो केस मैंने आपको बताए थे। ये देखो, जब आपका न्यूक्लियोफाइल वीक होता था तो हमें क्या करना पड़ता था, H plus पहले देना पड़ता था। वो जो H plus है वो क्या करता था, वो जो H plus है वो क्या करता था, ऑक्सीजन को प्रोटोनेट करता था। ऑक्सीजन को प्रोटोनेट करता था तो इसकी वजह से क्या होता था, कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी बढ़ जाती थी, इसकी इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ जाती थी। इसी वजह से जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज इस कार्बन पे होता था, न्यूक्लियोफाइल अगर वीक भी है तब भी वो न्यूक्लियोफाइल आके इस पे अटैक कर सकता है, because इस कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी बहुत ही ज्यादा है। मेरी बात समझ में आई? तो मैंने बोला ना सहारा देना पड़ता है न्यूक्लियोफाइल को। अगर आपका न्यूक्लियोफाइल वीक है तो उसको सहारा देना पड़ेगा, और वो सहारा कौन दे रहा है, H plus. H plus क्या करता है, ऑक्सीजन को प्रोटोनेट करता है, कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी को बढ़ाता है और कार्बन की, अ, ऑक्सीजन की, सॉरी, इस कार्बन की इलेक्ट्रोफिलिसिटी को बढ़ाता है, जिससे कि जो न्यूक्लियोफाइल है वीक न्यूक्लियोफाइल होते हुए बड़े आराम से अटैक कर सके। और जो पानी है आपका वो एक वीक न्यूक्लियोफाइल होता है, अल्कोहल भी बेटा वीक न्यूक्लियोफाइल होता है, इसी वजह से हमने उसको सहारा देने के लिए H plus इसमें यूज किया है। मेरी बात आपको समझ में आई? ठीक है, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। हाँ, अल्टीमेटली रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ी है। देखो ये लिखा है dry hydrogen chloride protonates the oxygen of the carbonyl compound and therefore increases the electrophilicity of carbonyl carbon, facilitating the nucleophilic attack of ethylene glycol, है ना। रेट ऑफ रिएक्शन इस केस में बढ़ जाती है। ऑलराइट, अच्छा अब जैसे मान लो आपका ketone है कोई, है ना, जैसे ये ketone है, ये आपका इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ रिएक्ट कर सकता है। देखो इथाइलिन ग्लाइकोल यही तो होता है, डायोल, डायोल, इसके पास दो OH ग्रुप है, इस वजह से इसको मैं क्या कहूंगा, डायोल बोलूंगा, है ना। तो ये डायोल के साथ रिएक्ट करके यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा, है ना, यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा और साइक्लिक कीटल का फॉर्मेशन करेगा। ये देखो साइक्लिक कीटल देख रहे हो, O C two H five O C H two, ये है साइक्लिक कीटल, है ना। ये देखो रिंग बन गई ना यार, देखो ना, ए मुन्ना इधर देखना यार, देख इधर रिंग बन गई ना एक, ये रिंग बनी है कि नहीं बनी? अरे हाँ ना बोलना यार, ये रिंग बनी ना। तो आपका ये है इथाइलिन ग्लाइकोल, है ना। तो जो आपके ketones होते हैं बेटा वो इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ रिएक्ट करके साइक्लिक कीटल का फॉर्मेशन कर सकते हैं। ठीक, बहुत बढ़िया। अच्छा, और एक और बहुत ही खास बात है, एक और बहुत ही जबरदस्त बात बताऊं मैं तुम्हें, क्या है? एक और बहुत ही खास बात यह है कि जो एल्डी, एसिटल और कीटल होते हैं ना, इनको आप हाइड्रोलिसिस करवा सकते हो एसिड के साथ। जैसे मान लो आपका ये वाला, ये वाला कोई एसिटल है, ठीक है, ये वाला कोई एसिटल है और आपने इसका हाइड्रोलिसिस करवा दिया। हाइड्रोलिसिस तीन अलग-अलग केसेस में हो सकता है। एक तो हाइड्रोलिसिस हो सकता है एसिड की प्रेजेंस में, यस, एक हाइड्रोलिसिस हो सकता है नॉर्मल हाइड्रोलिसिस, एक हाइड्रोलिसिस हो सकता है बेस की प्रेजेंस में। तो पहली चीज तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये वाला हाइड्रोलिसिस और ये वाला हाइड्रोलिसिस पॉसिबल नहीं है। एसिटल या फिर कीटल का अगर आप हाइड्रोलिसिस करवाते हो, है ना, अगर आप एसिटल या फिर कीटल का फॉर्मे, आ, आप, आप हाइड्रोलिसिस करवाते हो तो वो हाइड्रोलिसिस सिर्फ और सिर्फ एसिडिक मीडियम में ही होगा, न्यूट्रल या फिर बेसिक मीडियम में हाइड्रोलिसिस नहीं होगा। पहली चीज तो आपको ये चीज ध्यान में रखनी है, ठीक है। अच्छा, और दूसरी चीज, जब इसका हाइड्रोलिसिस होगा तो क्या बनेगा? वही बनेगा जो इनिशियल पार्ट था, जो इनिशियल रिएक्टेंट था वो बन जाएगा, ये प्लस दो मोल इथाइलिन, इथाइल अल्कोहल के, है ना, वो वाला aldehyde या ketone बन जाएगा जिससे ये वाला एसिटल या फिर कीटल बना होगा। ये कीटल है बेटा, एसिटल नहीं है ये, है ना, ये क्या है, कीटल है। मेरी बात आपको समझ में आ रही है क्या? हाँ जी, क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? मतलब इसमें जब आप हाइड्रोलिसिस करवाते हो, पहली चीज तो मिनरल एसिड के साथ एसिडिक हाइड्रोलिसिस पॉसिबल होगा, और जब आप हाइड्रोलिसिस करवाओगे तो हाइड्रोलिसिस के बाद वही aldehyde या ketone बन जाएगा जिससे कि वो एसिटल या फिर कीटल बना होगा, मतलब वो इनिशियल रिएक्शन वापस पहुंच जाएगी पीछे, है ना, इनिशियल वाले पार्ट पे पहुंच जाएगी, ठीक है। आ, साइक्लिक फॉर्मेशन कर सकता है बेटा, aldehyde भी कर सकता है, ऐसा कहां लिखा है कि aldehyde नहीं कर सकता, लेकिन ketone की टेंडेंसी ज्यादा होती है। अगला, ये वाली रिएक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट, जबरदस्त इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा। हम लोग लास्ट न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन पढ़ रहे हैं, अंतिम न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है addition of ammonia and its derivatives. Ammonia और उसके डेरिवेटिव के साथ रिएक्शन। देखो अमोनिया का डेरिवेटिव कैसे बनेगा, लेट से अमोनिया होता क्या है, अमोनिया NH3 होता है बेटा। NH3 को मैं ऐसे लिख दूं, ये है अमोनिया, ठीक है, ये क्या है, अमोनिया, ठीक। और अगर मान लो अमोनिया का एक हाइड्रोजन हटा के मैं इसकी जगह कोई ग्रुप लगा दूं, क्या करूं, हाइड्रोजन हटा के कोई ग्रुप लगा दिया, यस, हाइड्रोजन हटा के कोई ग्रुप लगा दिया तो क्या बन जाता है, अमोनिया डेरिवेटिव बन जाता है, NG, this is your ammonia derivative. इसको क्या बोलोगे आप, अमोनिया डेरिवेटिव।
मेरी बात समझ में आई? यहां पर जी लगा होगा, वाटर का मॉलिक्यूल है ना, ये अमोनिया डेरिवेटिव बन गया। मेरी बात समझ रहे हो? अब अगर मान लो, अब अगर मान लो आप कार्बोनाइल कंपाउंड की रिएक्शन करवाते हो अमोनिया डेरिवेटिव के साथ, सी डबल बॉन्ड ओ है, इसका रिएक्शन आपने करवाया है अमोनिया डेरिवेटिव के साथ। ये देखो जी, ये रिएक्शन एसिड की प्रेजेंस में होती है, इस कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव, ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव है। इसका मैं आपको डायरेक्ट शॉर्टकट बता देता हूं, अमोनिया डेरिवेटिव के साथ अगर रिएक्शन होएगी तो यहां से बेटा वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा, सिंपल। क्या होगा सर, यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा और C double bond N G plus H two बन जाएगा। यह है आपका फाइनल प्रोडक्ट। बात समझ में आई? यह है आपका फाइनल प्रोडक्ट। अमोनिया डेरिवेटिव के साथ जब भी रिएक्शन हो, वाटर का मॉलिक्यूल आप बाहर निकाल सकते हो। यह भी एक तरह का, यह भी एक तरह का न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन ही है, और इसमें भी जो H plus आपने यूज किया है, इसमें भी जो आपने H plus use किया, उसका काम यही है, उसका काम यही है कि जो ऑक्सीजन है उसको सबसे पहले प्रोटोनेट करता है, और प्रोटोनेट करता है इसकी वजह से ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा और ऑक्सीजन इस कार्बन से ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा और कार्बन की इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ जाएगी, कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी बढ़ जाएगी। इसी वजह से आपका जो ये अमोनिया डेरिवेटिव है ना, या फिर अमोनिया है, ये भी तो वीक न्यूक्लियोफाइल ही है, न्यूट्रल ही है, इसका इस कार्बन पे अटैक करना आसान हो जाता है, है ना। ये किसकी तरह बिहेव करता है बेटा, न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा और इसका अटैक करना आसान है। न्यूक्लियोफाइल ये वीक है, वीक न्यूक्लियोफाइल को सहारा देने के लिए हमें जरूरत पड़ती है यहां पर भी HCl की। तो चाहे अमोनिया या फिर उसके डेरिवेटिव के साथ रिएक्शन हो या फिर, या फिर आपके अल्कोहल के साथ रिएक्शन हो, हमें साथ में H plus देने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि ये दोनों ही वीक न्यूक्लियोफाइल है। वीक न्यूक्लियोफाइल के साथ हमेशा H plus डालने की जरूरत हमें पड़ती है, ठीक है ना। तो अब जैसे मान लो मैं कुछ आपके सामने न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन का एग्जांपल लिखने जा रहा हूं, ठीक है। देखना जरा, देखना कौन कौन सी न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शंस हैं जो इंपॉर्टेंट है, जो इस चैप्टर से पूछी जाती है। सबसे पहले मान लो आपने रिएक्शन करवा दी अमोनिया के साथ, यह है अमोनिया, है ना, किसके साथ रिएक्शन करवाई, अमोनिया के साथ। तो बताइए क्या बनेगा, बताइए क्या बनेगा सर। यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा, ये रहा सर H2O बाहर निकाल दो। जैसे आपने H2O बाहर निकाला क्या बना, C डबल बॉन्ड NH बन जाएगा, और इसको दुनिया कहती है इमाइन। इसको दुनिया किस नाम से जानती है बेटा, इमाइन के नाम से जानती है, ठीक है ना। ये तो चीज आपको बताई है। अब लेट से आपने अमोनिया नहीं लिया और आपने अमाइन ले लिया, आर एन एच टू ले लिया, आर एन एच टू, है ना। क्या ले लिया आपने? अमाइन ले लिया बेटा, अमाइन आर एन एच टू। तो अगर आपने अमाइन लिया है तो प्रोडक्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वाटर का मॉलिक्यूल यहां पर भी, मतलब मेथड पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा बेटा, मेथड आज भी वही सेम रहेगा, है ना। अरे भाई मेथड आज भी सेम ही रहेगा, यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा, C double bond N R बन जाएगा। इसको क्या बोला जाता है बोलो? This is known as substituted imine, या फिर इसको शिफ्स बेस भी कहा जाता है। क्या कह सकते हो? सब्स्टिट्यूटेड इमाइन या फिर शिफ्स बेस भी कह सकते हो, कह सकते हो ना, सब्स्टिट्यूटेड इमाइन कह दो या फिर शिफ्स बेस कह दो। बहुत बढ़िया। अब अगर मान लो आपने रिएक्शन करवाई है इसकी हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ, किसके साथ? इसको बोला जाता है बेटा हाइड्रोक्सिल, ये OH ग्रुप की वजह से इसको हाइड्रोक्सिल अमाइन बोला है, है ना। हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ, तब भी यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा और जो प्रोडक्ट बना है C double bond N O H, इसको आप क्या कहते हो सर? इसको हम ऑक्साइम कहते हैं। क्या कहा जाता है इसको बेटा? ऑक्साइम कहा जाता है, ठीक है ना। अगली रिएक्शन देखो, अगर मान लो आपने रिएक्शन करवाई है हाइड्राजीन के साथ, इसको क्या कहा जाता है? हाइड्राजीन। क्या कहा जाता है? हाइड्राजीन। तो यहां पर भी सेम तरीका, बिल्कुल सेम है सब में। यहां पर भी वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा, यहां पर भी वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा और क्या बनेगा? Hydrazone, C double bond N, NH2 बनेगा, है ना, NH2 बनेगा, जिसको हम क्या कहते हैं बेटा? हाइड्राजोन कहते हैं, है ना। क्या कहा जाता है? हाइड्राजोन कहा जाता है। अच्छा, अब देखो हाइड्राजीन में क्या करूं मैं, हाइड्राजीन के साथ भी मैं थोड़ा सा खेल सकता हूं। हाइड्राजीन का मैंने क्या किया, एक हाइड्रोजन हटाया और उसकी जगह फिनाइल लगा दिया, है ना, ये फिनाइल लगा दिया, इसको बोला जाता है phenyl hydrazine. This is known as phenyl hydrazine, है ना। तो सर कोई प्रोडक्ट पे फर्क पड़ेगा क्या? प्रोडक्ट पे फर्क पड़ेगा, लेकिन मेथड पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आज भी यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा मेरे भाइयों, और सी डबल बॉन्ड एन और यहां N H C six H five बन जाएगा। इसको आप किस नाम से जानते हो? इसको आप किस नाम से जानते हो सर? ये है हमारा फिनाइल हाइड्राजोन। क्या कहा जाता है इसको मुन्ना? फिनाइल हाइड्राजोन, ठीक है। तुझे बात समझ में आ रही है क्या मेरी? हाँ जी बेटा, अरे हाना बोलते रहो भाई। अब देखो एक और छोटा सा खेल और खेलते हैं हम। ये जो आपका फिनाइल है, और इस फिनाइल में भी टू और फोर पोजीशन पे हम नाइट्रो ग्रुप लगा देते हैं। देखो ये है नंबर वन, टू, थ्री, फोर, दो पोजीशन पे NO2 लगा दिया। This is known as two four di nitro phenyl hydrazine. क्या बोला जाता है इसको? बोलो मेरे साथ, इसको क्या बोला जाएगा? Two four di nitro phenyl hydrazine.
है ना। तो क्या मेथड में कोई फर्क है? बिल्कुल भी नहीं। वाटर का मॉलिक्यूल यहीं से बाहर निकालना है, वाटर का मॉलिक्यूल यहीं से बाहर निकालना है, बस, तो प्रोडक्ट सेम ही तो रहेगा। अरे भैया दिक्कत किस बात की है? सर कोई दिक्कत नहीं है। किसने बोला आपको दिक्कत है? सर हमें कोई परेशानी नहीं है। ये देखिए, ये देखिए, यहां पर भी NO2, सर यहां पर भी NO2, सर ये टू फोर डाइनाइट्रो फिनाइल हाइड्राजोन बन जाएगा, फिनाइल हाइड्राजोन, ठीक है ना। और बेटा ये जो फिनाइल हाइड्राजोन डेरिवेटिव्स होते हैं ये रेड, ऑरेंज या फिर येलो कलर के होते हैं, इनका कलर होता है, है ना, रेड, ऑरेंज या फिर येलो कलर। और इसी वजह से इसको, इस रिएक्शन को एक टेस्ट की तरह भी यूज किया जाता है जिसको डीएनपी टेस्ट बोला जाता है, है ना, डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन टेस्ट, डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन टेस्ट, है ना। इससे यह पता लग जाता है, जैसे मान लो मैंने आपको डीएनपी दे दिया, टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन दे दिया और एक और दूसरा कंपाउंड दे दिया, मैंने आपसे पूछा कि ये aldehyde ketone है या फिर नहीं है, है ना, ये aldehyde ketone है या फिर नहीं है। आप क्या करोगे, उसमें टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन डालोगे। अगर मान लो उसका कलर रेड, ऑरेंज या फिर येलो हो गया तो आप बोल दोगे हाँ सर aldehyde या फिर ketone में से प्रेजेंट है। और अगर वो टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजोन के साथ रिएक्ट नहीं करता, इसका मतलब वो कार्बोनाइल कंपाउंड नहीं है। तो ये जो टेस्ट है ये कार्बोनाइल कंपाउंड की, अ, प्रेजेंस का पता लगाने के लिए यूज किया जा सकता है। ठीक है, समझ में आई मेरी बात? अच्छा, अब मान लो इसकी रिएक्शन आप सेमी कार्बाजाइड के साथ करवाते हो, ये भी एक इंपॉर्टेंट सी रिएक्शन है, N H two N H C double bond O N H two, ठीक है ना। इसको बोला जाता है बेटा सेमी कार्बाजाइड। क्या बोला जाता है? सेमी कार्बाजाइड, है ना। सेमी कार्बाजाइड के साथ अगर रिएक्शन हुई तो यहां से भी वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा, है ना, यहां से भी वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा। और बताइए क्या बनेगा, और बताइए क्या बनेगा सर? सेमी कार्बाजोन बन जाएगा, N N H C double bond O N H two बन जाएगा। This is known as semi carbazone, है ना, this is known as semi carbazone. Yes, नाम सुना आप लोगों ने? अच्छा, अब देखो यहां से एक और बढ़िया क्वेश्चन बनता है, सुनियो मुन्ना, ए भाई इधर इधर देख, ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि सर ये वाला जो नाइट्रोजन है ये वाटर का मॉलिक्यूल इस वाले नाइट्रोजन के दो हाइड्रोजन से भी तो बन सकता था। सर वाटर मॉलिक्यूल जब बाहर निकला तो ये वाले दो एच टू बाहर क्यों नहीं निकले, ये वाले दो एच टू बाहर क्यों नहीं निकले, क्यों निकले? इसका देखो एक सीधा सा सिंपल सा रीजन है कि सर यहां जो नाइट्रोजन के लोन पेयर हैं ये पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस में, रेजोनेंस में होने की वजह से ए जो नाइट्रोजन है ये डोनेशन के लिए अवेलेबल नहीं है। यहां जो नाइट्रोजन है इस नाइट्रोजन का अटैक इस कार्बन पे नहीं होगा।
मेरी बात तुम्हें समझ में आई? ये जो नाइट्रोजन है वो इस कार्बन पे अटैक नहीं करेगा because इस नाइट्रोजन के पास लोन पेयर जो है रेजोनेंस में इन्वॉल्व है। लेकिन यहाँ देखो सर, ये वाला जो नाइट्रोजन है इसके लोन पेयर खाली है, फ्री है, एकदम मस्त मोला है ये, है ना, ये लफंगर है, ये कहीं पर भी अटैक कर सकते हैं, मोले में नहीं होते क्या वो, वो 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 वैसे हैं, मतलब तुम्हारी तरह है ये, है ना, ये मस्त घूम रहे हैं, ये किसी के साथ रेजोनेंस में नहीं है। ये वाले नाइट्रोजन बोलेंगे यार दादा मेरा तो पहले से कहीं ना कहीं किसी के साथ जुगाड़ सेट है, है ना, मैं इधर रेजोनेंस कर रहा हूं, मैं किसी और पे अटैक नहीं कर सकता, है ना। और ये वाला नाइट्रोजन लोन पेयर बोलेगा भैया अपने तो फ्री हैं, अपने बंधे हुए नहीं है किसी के साथ, हम तो जहाँ मर्जी हो वहाँ मुँह मार सकते हैं। तो ये नाइट्रोजन जाएगा भाग के इस कार्बन पे अटैक करेगा और इसी वजह से जो H2 बाहर निकलेगा वो भी इसी नाइट्रोजन का बाहर निकलेगा, ठीक है ना। तो ये चीज है इंपॉर्टेंट बहुत है, यस, ये चीज बड़ी प्यारी, ठीक है जी। अरे समझ में आई क्या तुम्हें बात? हाँ हाँ, ये छपरी है तुम्हारी तरह, छप, कोई कह रहा छपरी है सर। हाँ जी, neet 2016 क्वेश्चन करो, neet 2016 क्वेश्चन करो, देखिए बताओ, भूख लगी है तुम्हें? अच्छा अब एक चीज देखो, तो भूख तो पेट तो मेरे भी है, भगवान ने मुझे भी पेट दिया है, है ना, भूख तो मुझे भी लगी होगी नहीं क्या? और मैं तो बके जा रहा हूँ कब से, दो घंटे और छह मिनट हो गए, तब से नॉन स्टॉप बोले जा रहा हूँ, है ना। तो ब्रेक की जरूरत तो मेरे हिसाब से मुझे ज्यादा है आप लोगों से, नहीं क्या, है कि नहीं? <laughs> हाँ आ जाओ आ जाओ, कौन सा ऑप्शन होगा भाई? aldehyde की रिएक्शन आपने प्राइमरी अमाइन के साथ करवाई, अबे अभी थोड़ी देर पहले करवाई हुई है। aldehyde अगर प्राइमरी अमाइन के साथ रिएक्ट करेगा तो शिफ्स बेस बनेगा, खत्म। अब यार इसमें बताओ तुम्हें क्या टाइम लग रहा है, पता नहीं क्यों। हाँ अगला क्वेश्चन आ जाओ, neet 2015, neet 2015 क्वेश्चन करो। The reaction of carbonyl compound with one of the following reagent involve nucleophilic addition followed by elimination of water. पहले कहता है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होना चाहिए और फिर अगले स्टेप में वाटर का एलिमिनेशन होना चाहिए। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ न्यूक्लियोफिलिक एडिशन तो होता है लेकिन एलिमिनेशन वाटर का मॉलिक्यूल बाहर नहीं निकलता, हमें तो हाइड्रोलिसिस बाहर से करवाना पड़ता है। नेक्स्ट में हाइड्रोसाइनिक एसिड HCN के साथ, इसमें भी, इसमें भी, इसमें तो क्या HCN का एडिशन होता है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होता है, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर नहीं निकलता, यहां पर भी एलिमिनेशन नहीं होता। NaHSO3 में भी कोई वाटर का मॉलिक्यूल एलिमिनेट नहीं होता। लेकिन अगर हम लोग रिएक्शन करवाते हैं हाइड्राजीन, मतलब जो आपके, जो आपके, आ, नाइट्रोजन और उसके डेरिवेटिव्स होते हैं ना, उसके साथ जब रिएक्शन होती है तो पहली चीज तो न्यूक्लियोफाइल का अटैक भी होता है और अगले स्टेप में वाटर का मॉलिक्यूल भी बाहर निकलता है। तो एडिशन भी होता है, वाटर का मॉलिक्यूल एलिमिनेशन भी होता है, किसके साथ? जो आपके फिनाइल हाइड्राजीन डेरिवेटिव्स होते हैं उनके साथ। ठीक है, समझ में आ गई बात। एक और क्वेश्चन 1999 का क्वेश्चन है, Acetaldehyde react with semicarbazide then the product will be. Semicarbazide के साथ अगर प्रोडक्ट रिएक्ट करेगा तो सेमीकार्बाजोन बनेगा, है ना, सेमीकार्बाजोन बनेगा। और मेरे हिसाब से जो सेमीकार्बाजोन होता है उसका स्ट्रक्चर ये होता है, सीधे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सीधा डायरेक्ट, है ना, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, इधर उधर घुमाता भी नहीं है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन और देख लो, आ, हाइड्राजीन के साथ रिएक्शन दे रखी है तो हाइड्राजोन बन जाएगा, C H double bond N N H two. बताओ ऑप्शन नंबर डी, ये कौन से साल में, ए आई पी एम टी 2000 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। देख रहे हो कितनी आसान, कितनी आसान रिएक्शंस है, बहुत इजी है बेटा, बहुत इजी है ना, बहुत ही इजी है, बहुत ही इजी है, बहुत ही इजी, बहुत ही इजी है बेटा, बहुत ही इजी है। चलो जी आपको फिर 10 मिनट का ब्रेक देते हैं, ठीक है, 10 मिनट के बाद वापस मुलाकात होगी आप सब लोगों से। तब तक सारे लोग, हाँ जी, तब तक के लिए सारे लोग ख्याल रखें। 10 मिनट में बेटा वापस मिलते हैं आप सब लोगों से। 10 मिनट का ब्रेक है, सिर्फ, सिर्फ 10 मिनट का।
हाँ जी आ जाइए, फिर टाइम हो गया खत्म, करें फिर स्टार्ट करें वापस। आवाज आ रही है मेरी आप लोगों को? हाँ जी सही है, स्टार्ट करें हम लोग। अब हम लोग Reduction reactions पढ़ने वाले हैं बेटा। क्या पढ़ने वाले हैं? Reduction reaction. आ जाओ आ जाओ सारे लोग, आ जाओ सारे लोग आ जाओ, खत्म करते हैं Reduction भी।
मैंने कुछ नहीं खाया भाई अभी, अभी कुछ नहीं खाया। अभी जो अगला ब्रेक दूंगा ना उसमें खाऊंगा, अभी कुछ नहीं खाया, अभी नेक्स्ट ब्रेक में खाएंगे, है ना। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो आपका ब्रेक होगा ना वो जल्दी होने वाला है, अगला ब्रेक बहुत जल्दी होने वाला है आप लोगों का। हाँ जी आ जाओ, अरे भाई आ जाओ। देखो Reduction reactions की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हम लोग aldehyde और ketone का Reduction करने वाले हैं OH अल्कोहल में। ये रिएक्शन, ये रिएक्शन हम लोगों ने कल वाली क्लास में पढ़ी थी, मतलब पिछली वाली जो क्लास हुई थी उसमें पढ़ी थी। लेट से, लेट से आपका aldehyde है, ये रहा aldehyde, इसका आपने Reduction करवा दिया। हम लोगों ने बोला था aldehyde के Reduction से, aldehyde के Reduction से क्या बनता है, वन डिग्री अल्कोहल बनता है। और अगर आपने ketone लिया, याद है क्या आपको, अगर आपने ketone लिया तो इसके Reduction से टू डिग्री अल्कोहल बनता है। अबे याद है तुम्हें ये चीज? ये पिछले वाले चैप्टर में methods of preparation of alcohol में हम लोगों ने बहुत डिटेल में पढ़ लिया था, है ना। और यहां पर जो रिड्यूसिंग एजेंट है वो भी कौन-कौन से ले सकते हो आप, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले सकते हो, सोडियम बोरोहाइड्राइड ले सकते हो, या फिर हम लोगों ने H two P T P D N I के साथ भी Reduction करवाया था। याद है ये रिएक्शन की भूल गए हो? अरे बोलो ना यार, याद है या फिर भूल गए हो ये चीज? याद है ना? देखो जैसे मान लो ये वाला aldehyde है, ये वाला aldehyde है और इसका आपने Reduction करवा दिया, तो aldehyde के Reduction से क्या बनता था, वन डिग्री अल्कोहल, है ना। तो जितने कार्बन आपके aldehyde में है उतने ही कार्बन वाला वन डिग्री अल्कोहल बन जाएगा, है ना। और लेट से आपका ketone होता, इसकी जगह अगर आपका ketone है तो इसका Reduction, ये इसको हमने बहुत डिटेल में अल्कोहल फिनॉल ईथर में पढ़ लिया था, है ना। तो वापस इस पे बहुत ज्यादा टाइम लगाने की हमें जरूरत है नहीं बेटा। वन डिग्री अल्कोहल के Reduction, सॉरी aldehyde के Reduction से वन डिग्री अल्कोहल बनेगा और ketone के Reduction से टू डिग्री अल्कोहल बनेगा, ठीक है। चलो आइए फिर आगे चलते हैं, नेक्स्ट रिएक्शन के बारे में बात करते हैं। अगली रिएक्शन है the product formed in the following chemical reaction. NEET 2021 का क्वेश्चन है, देखो जी चेक करो, चेक करो बेटा, neet 2021 का क्वेश्चन है। NaBH4 के साथ Reduction करवाना है। मैंने आपको लास्ट क्लास में बताई थी चीज, हम लोगों ने लास्ट क्लास में एक चीज डिस्कस करी थी। क्या चीज डिस्कस करी थी कि बेटा ये जो NaBH4 होता है ना, ये एस्टर को रिड्यूस नहीं कर पाता, याद है तुम्हें? NaBH4 ester को रिड्यूस नहीं कर पाएगा, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड कर देता है, है ना। तो ये एस्टर को रिड्यूस नहीं करेगा, सिर्फ ketone है, ketone को रिड्यूस करेगा, टू डिग्री अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। ऐसा कौन से ऑप्शन में है? ऐसा है ऑप्शन नंबर बी में। इस केस में ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। सिर्फ ketone का Oxidation होगा, Reduction होगा, आपका एस्टर जो है उसका Reduction इस रिएक्शन में नहीं हो पाएगा, ठीक है। और इस रिएक्शन में मैकेनिज्म कौन सी होती थी? अगर आपका aldehyde या ketone रिएक्ट करता था, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ, तो which type of mechanism is followed? मैंने आपको बताया था ना, बेटा एक चीज डिस्कस करी थी कि लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड क्या, क्या करता है, L I plus plus A L H four minus बनाता है, है ना। और ये जो A L H four minus है, इस कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव है, ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव है। एल पे पॉजिटिव, एल पे नेगेटिव चार्ज स्टेबल नहीं होता, स्टेबल नहीं होता, एल्यूमिनियम मेटल है उस पे नेगेटिव चार्ज स्टेबल नहीं है। तो यहां से H minus बाहर निकलता है और H minus इस कार्बन पे जाके अटैक करता है। बताया था आपको, कार्बन पे जो H लगता है वो रिड्यूसिंग एजेंट से आता है, ऑक्सीजन पे जो H लगता था वो कहां से आता था, सॉल्वेंट से आता था। ये याद होनी चाहिए आपको, है ना। तो यहां पे H minus का अटैक होगा इस कार्बन पे, H minus आपका एक न्यूक्लियोफाइल है, तो ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन का एग्जांपल है। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन आपका ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है, क्लियर। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन का एग्जांपल है। और देखो ये वाली रिएक्शन देखो, इसमें वही चीज काम में आएगी, वही चीज काम में आएगी। मैंने बोला था जब आप इसका Reduction करवाते हो, जब आप इसका Reduction करवाते हो तो पाई बॉन्ड टूटता है, एक कार्बन पे हाइड्रोजन लगेगा, एक ऑक्सीजन पे हाइड्रोजन लगेगा, है ना। तो बेटा कार्बन पे जो हाइड्रोजन लगता है ये कहां से आता है, मैंने बताया था ना आपको, फ्रॉम रिड्यूसिंग एजेंट। और ऑक्सीजन पे जो हाइड्रोजन लगता है वो कहां से आएगा मुन्ना जी, वो आता है बेटा फ्रॉम सॉल्वेंट। कहां से आता है, फ्रॉम सॉल्वेंट से। याद है ये चीज, कहां से आता है, फ्रॉम सॉल्वेंट से। तो अब देखो आपको क्या करना है, कार्बन पे डी लाना है। कार्बन पे डी कहां से आएगा, NaBD4 से। और ऑक्सीजन पे क्या लाना है, H लाना है। ऑक्सीजन पे H कहां से आएगा, सॉल्वेंट से। तो इसका मतलब मुझे लगता है ऑप्शन नंबर बी सही होना चाहिए। देखो NaBD4 दे रखा है तो ये क्या प्रोड्यूस करेगा, D, और D का अटैक कहां होगा, कार्बन पे, तो कार्बन पे D लग जाएगा। और ऑक्सीजन पे H, H कहां से लगेगा, H3O plus पे, है ना, ऑप्शन नंबर बी। ये चीज हम लोग लास्ट क्लास में बेटा डिस्कस कर चुके हैं, अभी मैंने वापस बता दिया। अच्छा, कुछ और नेम रिएक्शन है, उनमें सबसे पहले आती है क्लीमेंसन Reduction reaction. बहुत ही आसान, सी डबल बॉन्ड ओ है, आपको इसका Reduction करवाना है ZnHgHCl के साथ। बस जो CO group है ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, CH2 में। इसी को बोला जाता है क्लीमेंसन Reduction reaction. बस खत्म, कहानी खत्म। इतनी सी रिएक्शन है, बताओ कितनी सिंपल रिएक्शन है बेटा, कितनी आसान रिएक्शन है। लेट से आपने ये ले रखा है, ये वाला aldehyde ले रखा है, क्लीमेंसन Reduction करवाना है, CO group किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, CH2 में, तो क्या बन जाएगा, हाइड्रोकार्बन बन जाएगा CH3 CH3। बोलो, अरे बोलो ना बेटा, अरे आसान है कि नहीं ये रिएक्शन? आपको सिर्फ रिएजेंट के बारे में पता होना जरूरी है, ठीक है ना। तो यहां पर भी देख लो, ये CO group है, इसका Reduction हो जाएगा CH2 में। लो जी करवा दो, ये CH2 CH3 बन गया, बन गया प्रोडक्ट आपका, है ना। तो बहुत ही आसान रिएक्शन है क्लीमेंसन Reduction reaction. और क्लीमेंसन का ही एक और बड़ा भाई है जिसका नाम है वुल्फ किश्नर Reduction reaction. क्या नाम है? वुल्फ किश्नर।
ये वुल्फ किश्नर क्या होता है, देखो इसमें भी वापस से वही सेम चीज होगी, हाइड्रोकार्बन में रिड्यूस कर सकते हो आप। C double bond O group है, सबसे पहला इसका Reduction करवाया जाता है हाइड्राजीन के साथ, NH2 NH2 के साथ, और अगले स्टेप में इसको इथाइलिन ग्लाइकोल और KOH के साथ हीट कर दिया जाता है, है ना। तो आपका जो CO ग्रुप है बेटा जी, ये CO ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो जाता है सर? CH2 में कन्वर्ट हो जाता है। आपकी Wolff reaction, Wolff Kishner reaction भी हो गई खत्म। देख रहे हो कितना सिंपल है, है ना। इनकी मैकेनिज्म्स वगैरह हमें देखने की जरूरत नहीं है बेटा, मैकेनिज्म हमारे सिलेबस में नहीं होती इनकी, ठीक है ना। ये इस बात को आप याद रखें, मैकेनिज्म हमें नहीं देखनी है। आ, तो वापस से वही रिएक्शन है, अब इसमें क्या ही वापस लिखें। जैसे मान लो ये वाली चीज है, बेंजोफिनोन दिया है, इसका आपको Reduction करवाना है। सीओ ग्रुप जो होगा, वुल्फ किश्नर दे रखा है ना, जो सीओ ग्रुप है बेटा वो कन्वर्ट हो जाएगा CH2 में, बस ये वाला प्रोडक्ट बन जाएगा। नेम है, रिएक्शन का नाम है वुल्फ किश्नर Reduction रिएक्शन। बहुत ही आसान, बहुत ही इजी सी रिएक्शन है। अच्छा, एक और Reduction रिएक्शन के बारे में पढ़ते हैं, reduction with red phosphorus plus HI। सुनो, ये जो रेड फॉस्फोरस प्लस HI है ना, ये एक बहुत ही जबरदस्त रिड्यूसिंग एजेंट होता है। ये बाप होता है, बाप, रिड्यूसिंग एजेंट्स का बाप है ये। जो भी इसके रास्ते में आता है ना, सुनना, जो भी इसके रास्ते में आता है ना, ये सबको रिड्यूस कर देता है। जो भी इसके रास्ते में आता है, हम्म, ये सबको रिड्यूस कर देता है। किसमें? डायरेक्ट हाइड्रोकार्बन में। कैसे? CO group red phosphorus plus HI लिया और CO किसमें चला जाएगा? CH2 में, बस ये रिएक्शन होती है। नॉर्मल सी रिएक्शन है, मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम है नहीं। लेट से आपने ये वाला aldehyde ले रखा है, इसका रेड फॉस्फोरस HI के साथ रिएक्शन करवा दिया, तो CO ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? CH2 में, तो CH3 बन जाएगा, है ना। और लेट से आपने ketone ले रखा है, तब भी कोई दिक्कत नहीं है, रेड फॉस्फोरस HI, जो आपका CO ग्रुप है बेटा ये कन्वर्ट हो जाएगा CH2 में, ठीक। तो ये प्रोडक्ट बन जाएगा। बहुत आसान है, बहुत ही आसान है, सिंपल सी रिएक्शन आती है, है ना, बहुत ही आसान रिएक्शन आती है। क्वेश्चन देख लेते हैं, AIPMT 2007 का क्वेश्चन है, फटाफट से बता दीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होने वाला है इसमें, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। लिखता है reduction of aldehydes and ketones into hydrocarbons using amalgam and concentrated HCl। इसको क्या बोला जाता है बेटा? ये तो ZnHgHCl zinc amalgam Clemmensen reduction। बताओ, नेम ही पूछ लिया रिएक्शन का, रिएक्शन भी नहीं पूछी इसने पूरी। हाँ देखो 2016 का क्वेश्चन है, एम्स का क्वेश्चन है।
पढ़िए देखिए, हाँ जी सुनो, कहता है पी और क्यू क्या होगा। अरे भैया ये जो सी एच थ्री ग्रुप है इसको कन्वर्ट करना है सी एच ओ में, सी एच थ्री को सी एच ओ में कन्वर्ट करना है, कैसे करें? क्या सर एन ए ओ सी एल ले लें? ऐसी तो हमने कोई रिएक्शन नहीं पढ़ी। क्या सर हम के एम एन ओ फोर यूज कर लें? ऐसा भी हमने नहीं पढ़ा। सर हमने पढ़ा है सी आर ओ थ्री और क्रोमाइल क्लोराइड। देखो इन दोनों में से मैं एक चीज यूज कर सकता हूं, दोनों में से कोई भी यूज कर सकता हूं, बिल्कुल सही बात है, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर इसको मुझे कन्वर्ट करना है, इसकी अगर रिएक्शन Z N H G H C L के साथ करवाऊंगा तो ये जो सी एच ओ है बेटा ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? ये सी एच ओ कन्वर्ट हो जाएगा सी एच थ्री में, और सी एच थ्री कौन से ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर बी में है। क्या तुम्हें मेरी बात समझ में आई है ना भाई? यहां से यहां तक तो आप सी आर ओ थ्री से भी जा सकते हो, क्रोमाइल क्लोराइड से भी जा सकते हो, लेकिन इसका Reduction करवाओगे तो लास्ट में क्या बनेगा अल्टीमेटली? बेंजीन, है ना, टोलुइन बनेगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। बहुत बढ़िया। लो NEET यूजी 2000 कौन से 2013 का क्वेश्चन एक और है, reaction by which benzaldehyde can not be formed. Benzaldehyde किससे नहीं बन सकता? टोलुइन की रिएक्शन क्रोमाइल क्लोराइड के साथ, इटार्ड रिएक्शन है, इससे बन जाएगा। सीओसीएल ये तो वो हो गया P two B S, P D B S O four के साथ, और ये सीओसीएचसीएल ये तो हमने बात करी थी अभी, गेटरमैन कोच रिएक्शन तीनों से बन जाएगा। क्या हमने Carboxylic acid की कोई रिएक्शन Z N H G H C L के साथ देखी है? भाई aldehyde और ketone तो Z N H G H C L के साथ रिएक्ट करता है, Carboxylic acid की कोई रिएक्शन हमने नहीं देखी। मतलब इस मेथड से आप लोग बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन नहीं कर पाओगे, है ना। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो ये Reduction reaction तो aldehyde ketone की बहुत ही आसान है। हम लोग डायरेक्ट चलते हैं कौन सी रिएक्शंस पे, oxidation reactions of aldehyde and ketones पे। देखो सबसे पहले बात करते हैं Oxidation of aldehydes की। तो आपको एक चीज बताई गई थी, बताइए aldehyde के Oxidation से क्या बनता है, जल्दी बताओ। अगर आपने aldehyde लिया, इस aldehyde के Oxidation से क्या बनेगा, पहले तो ये बताओ, क्या aldehyde के Oxidation से Carboxylic acid बनता है? हाँ जी, क्या aldehyde के Oxidation से Carboxylic acid बनता है? बिल्कुल बनता है सर। तो आप ये बताइए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन-कौन से यूज कर सकते हैं यहाँ? हाँ, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आपको बहुत सारे लिखवा रखे थे सर। आप यहाँ पर K two C R two O seven use कर सकते हो एसिडिक मीडियम में, है ना। सर आप यहाँ पर के एम एन ओ फोर भी यूज कर सकते हो एसिडिक मीडियम में।
सर आप यहाँ KMnO4 को बेसिक मीडियम में यूज करते हुए हीट भी कर सकते हो। सर आप यहाँ पर कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 भी यूज कर सकते हो। सर यहाँ पर आप H2CrO4 chromic acid भी यूज कर सकते हो। यस सर आप यहाँ पर जोन्स रिएजेंट भी यूज कर सकते हो। ऐसे बहुत सारे स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट्स आपको पहले से बता रखे हैं। ये वाले रिड्यूसिंग एजेंट्स क्या कर देंगे, आपका जो aldehyde है बेटा इसको किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, Carboxylic acid में। बहुत ही आसान सी रिएक्शन होती है, है ना, बहुत सिंपल रिएक्शन होती है। लेट से ये वाला aldehyde है और आपसे कहा गया KMnO4 H plus के साथ, तो सीधा जो आपका CHO group है इसको CWH में कन्वर्ट कर दो, है ना। कुछ ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, कुछ ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। जैसे CHO दिया हुआ है, है ना, और आपसे कहा गया ये रिएक्ट कर रहा है K2Cr2O7 H plus के साथ, तो क्या करोगे इसके साथ, सर जो CHO दे रखा है ना, सर जो CHO दे रखा है ना, इसको CWH में डाल दो, ये लो बेंजोइक एसिड बन गया। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? यस। तो आप डायरेक्ट रिएक्शन को प्रोडक्ट बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम है नहीं। हालाँकि ये Oxidation हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन इन Oxidation से ज्यादा जो इंपॉर्टेंट Oxidation है वो है oxidation by Tollens reagent, oxidation by Fehling solution and oxidation by Benedict solution. ये जो Oxidation है, ये जो Oxidation वाली reactions हैं, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। और इनमें सबसे पहले आता है टॉलेंस रिएजेंट के साथ Oxidation. मुझे एक बात बताओ, टॉलेंस रिएजेंट क्या होता है? क्या अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट को, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट को आप टॉलेंस रिएजेंट बोलते हो क्या, है ना? ऐसे लिखा होता है कई जगह, NH4OH plus AgNO3, है ना, इसी को बोला जाता है। और कुछ जगह पर ऐसे भी लिखा हुआ मिलेगा AgNH3 twice plus OH minus, है ना, ऐसे भी लिखा हो सकता है। This is your ammoniacal silver nitrate, या फिर टॉलेंस रिएजेंट भी आप इसको बोल सकते हो। सर क्या करता है टॉलेंस रिएजेंट? टॉलेंस रिएजेंट बहुत बढ़िया काम करता है। देखो सुनो, जैसे मान लो आपका aldehyde है और आपने इसको टॉलेंस रिएजेंट के साथ रिएक्ट करवा दिया, है ना, टॉलेंस रिएजेंट के साथ इसके आपने रिएक्शन करवा दी, तो सुनिए देखो होगा क्या भाई। ये वाला है aldehyde, इसका Oxidation होगा, Oxidation से क्या बनता है सर? Carboxylic acid बनता है। Carboxylic acid तो बनेगा, लेकिन यहां पर मीडियम कौन सा है? बेसिक मीडियम है, तो Carboxylic acid का H plus, ये जो OH माइनस होगा वो H plus ले जाएगा, H plus ले जाएगा तो सॉल्ट बन जाएगा RCO minus. और पता है क्या बनेगा? ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो यहां पर जो Ag है वो खुद रिड्यूस हो जाएगा, बाकी NH3H2O अलग से पड़े रहेंगे, इनसे हमें कोई मतलब नहीं है, हमें मतलब है इस प्रेसिपिटेट से। सिल्वर का प्रेसिपिटेट बनता है जो कि मिरर जैसा दिखता है, इसको सिल्वर मिरर भी बोला जाता है। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आपकी मैं जानकारी के लिए बता दूं, इस टेस्ट को टॉलेंस टेस्ट भी लिखते हैं कुछ लोग, और कुछ लोग इसको सिल्वर मिरर टेस्ट भी लिखते हैं, है ना। तो दोनों में से कुछ भी लिखा हो बेटा, दोनों में से कुछ भी लिखा हो, दोनों ही बात बिल्कुल सही है, ठीक है। लेकिन हाँ, सिल्वर मिरर टेस्ट भी कहते हैं ना, इससे पता लगेगा बेटा, इस सिल्वर मिरर से पता लगेगा, है ना। This is your silver mirror, है ना, इससे पता लगेगा आपने किसके साथ रिएक्ट करवाया है, aldehyde के साथ। और खास बात बताऊं क्या है, खास बात बताऊं क्या है, ये ketone ये वाली रिएक्शन शो नहीं करते, ketones do not give this test. क्या ये बात आपको पता है, है ना? ketone जो होता है वो ये टेस्ट नहीं देते, और सारे के सारे aldehydes, चाहे वो एलिफेटिक हो चाहे वो एरोमेटिक हो, वो ये वाला टेस्ट देते हैं। जैसे सिल्वर मिरर बनेगा आप बोल दोगे aldehyde था। तो क्या आप इस रिएक्शन की हेल्प से aldehyde और ketone को डिस्टिंग्विश कर सकते हो? जल्दी बताइए, क्या आप इस रिएक्शन की हेल्प से aldehyde और ketone को डिस्टिंग्विश कर सकते हो? कर सकते हो क्या? हाँ जी कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हैं, है ना, क्योंकि ketone ये रिएक्शन शो नहीं करते। बहुत ही बढ़िया। अच्छा, अब इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं oxidation by Fehling's reagent. Sir ये फेलिंग्स रिएजेंट क्या होता है? देखो फेलिंग्स रिएजेंट एक मिक्सचर होता है, किस किस का? दो सॉल्यूशंस का, फेलिंग सॉल्यूशन ए और फेलिंग सॉल्यूशन बी, इन दोनों का मिक्सचर होता है कौन? आपका Fehling's reagent. Sir Fehling A क्या होता है? फेलिंग रिएजेंट ए होता है बेटा एक्वस कॉपर सल्फेट, है ना, एक्वस कॉपर सल्फेट को फेलिंग ए बोला जाता है। और फेलिंग बी क्या होता है सर? ये होता है सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट। क्या होता है? सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट, है ना, टार्ट्रिक एसिड का सॉल्ट होता है सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट। इन दोनों सॉल्यूशंस का जो मिक्सचर होगा उसको बोला जाएगा फेलिंग सॉल्यूशन। क्लियर? मेरी बात समझ में आ रही है? Very good. अब देखो यहां पर भी रिएक्शन क्या होगी, आपने aldehyde ले रखा है और फेलिंग सॉल्यूशन, फेलिंग सॉल्यूशन में भी जो रिएक्टिंग स्पीसी है बेटा वो Cu2 प्लस ही होता है। बेसिक मीडियम में रिएक्ट करेगा, बेसिक मीडियम में रिएक्ट करेगा aldehyde के साथ और वापस से इसको ऑक्सीडाइज कर देगा। मीडियम क्योंकि बेसिक है तो सॉल्ट की फॉर्म में प्रेजेंट होगा, क्या बनेगा? Cu2O बनेगा। और मुझे बताइए क्यूप्रस क्लोराइड का कलर कैसा होता है? कैसा कलर होता है, कोई बताएगा? हाँ भाई, अरे भैया क्यूप्रस क्लोराइड का कलर कैसा होगा जल्दी बताइए। क्या ये रेडिश ऑरेंज कलर का होता है क्या? कुछ लोग रेडिश लिखते हैं, कुछ लोग ऑरेंज लिखते हैं, तो मैं दोनों ही लिख देता हूं, है ना। क्या कलर कैसा होता है? ये होता है सर रेडिश ऑरेंज कलर, है ना। तो यहां पर अगर रेडिश ऑरेंज कलर का प्रेसिपिटेट मिलता है, इसका मतलब यहां क्या रहा हो, ये Cu2 प्लस कहां से आया बेटा? ये आया फेलिंग रिएजेंट से, है ना, फेलिंग रिएजेंट से। इसका मतलब वो aldehyde था। लेकिन यहां पर खास बात क्या है? खास बात यह है कि एरोमेटिक aldehydes Aromatic aldehydes and ketones do not give this test, है ना, do not give this test. Aromatic aldehyde भी ये टेस्ट नहीं देते और आपके ketone भी ये टेस्ट नहीं देते, है ना। हम्म, बहुत बढ़िया बेटा। रेडिश ब्राउन, रेडिश ऑरेंज, या फिर कुछ जगह सिर्फ ब्राउन सिर्फ ऑरेंज लिखा होता है, दोनों में से कुछ भी लिखा हो, ये बात एक ही है, ठीक है ना। ये बहुत बढ़िया चीज है। तो इस, इस, इस फेलिंग्स रिएजेंट की हेल्प से क्या मैं एरोमेटिक और एलिफेटिक aldehyde में भी डिस्टिंग्विश कर सकता हूं क्या? हाँ जी, क्या मैं एरोमेटिक और एलिफेटिक में भी डिस्टिंग्विश कर सकता हूं? बिल्कुल। अगर मान लो मुझे पता लगाना है कि ये वाला एरोमेटिक aldehyde है या एलिफेटिक, तो मैं किसके साथ रिएक्ट करवाऊंगा? फेलिंग रिएजेंट के साथ उस रिएक्शन को करवा सकता हूं, ठीक है। चलो जी आगे बढ़ते हैं और हम लोग बात करते हैं, और हम लोग बात करते हैं Oxidation बाय बेनेडिक्ट सॉल्यूशन, है ना। बेनेडिक्ट सॉल्यूशन क्या होता है? ये भी मिक्सचर होता है किस किस का, ये कॉम्प्लेक्स मिक्सचर होता है बेटा, सोडियम कार्बोनेट जिसको आप लोग जानते हो, सोडियम सिट्रेट है ना, सिट्रिक एसिड का सॉल्ट होता है, and copper sulphate pentahydrate. Copper sulphate pentahydrate का मतलब C U S O four dot five H two है ना, इसकी बात कर रहे हैं। इसके मिक्सचर को बोला जाता है बेनेडिक्ट सॉल्यूशन। तो जो काम, जो काम आपके फेलिंग सॉल्यूशन ने किया था, बिल्कुल सेम वही काम आपका बेनेडिक्ट सॉल्यूशन करेगा। ये सी यू टू प्लस आपका बेनेडिक्ट से आया है, ठीक है। वापस से सेम वही रिएक्शन होएगी, सेम वही रिएक्शन होएगी और वही क्यूप्रस ऑक्साइड का सॉल्ट बनेगा जो कि रेडिश कलर का होता है, है ना। और यहां पर भी आपको सेम वही चीज ध्यान में रखनी है, सेम वही चीज ध्यान में रखनी है कि एरोमेटिक aldehydes, यहां पर भी क्या ध्यान में रखना है बेटा कि aromatic aldehydes and ketones do not give this test. इस बात को आप याद रखोगे, aromatic aldehydes and ketones do not give this test, है ना। तो ये वाली जो टेस्ट है, ये वाली जो रिएक्शन है, वो भी एरोमेटिक और एलिफेटिक aldehyde को अलग-अलग कर सकती है, डिस्टिंग्विश कर सकती है, और, और aldehyde और ketone को भी अलग-अलग किया जा सकता है इस टेस्ट की हेल्प से। बताओ। हाँ, एरोमेटिक को छोड़ के, बिल्कुल सही कह रहे हो बेटा, एरोमेटिक को छोड़ के एलिफेटिक ये सारे के सारे टेस्ट देंगे। एक और रिएक्शन होती है <clears throat> Oxidation की, एक और रिएक्शन होती है हैलोफॉर्म रिएक्शन, है ना। Oxidation की एक और रिएक्शन है हैलोफॉर्म रिएक्शन, ये भी काफी इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है भाई, है ना। हैलोफॉर्म रिएक्शन देने की कंडीशन क्या है? सबसे पहली चीज तो ये कि aldehydes and ketones, ऐसे aldehyde और ketones, ये रिएक्शन हैलोफॉर्म रिएक्शन हम लोगों ने उधर भी पढ़ी थी, अल्कोहल में भी, अल्कोहल भी हैलोफॉर्म टेस्ट देते थे, है ना। तो aldehyde and ketones having, C S three C O methyl ketone group give this reaction, है ना। चाहे कोई भी aldehyde या ketone हो, जिसके पास अगर ये वाला ग्रुप प्रेजेंट है तो वो ये वाली रिएक्शन शो करेगा। जैसे एग्जांपल बताऊं मैं आपको, जैसे लेट से एग्जांपल लिखा है आपके सामने ये वाला, क्या ये टेस्ट देगा? सर बिल्कुल देगा, ये वाला ग्रुप रहा। और कोई आपसे अगर मान ले बोले कि ये रहा आपका एसीटोन है, क्या ये हैलोफॉर्म रिएक्शन शो करेगा? सर ये वाला ग्रुप प्रेजेंट है, बिल्कुल करेगा, है ना। जैसे मान लो आपके पास ये थ्री पेंटेनॉन है, थ्री पेंटेनॉन है, आपसे कोई पूछे क्या ये हैलोफॉर्म टेस्ट शो कर सकता है, आप बोलोगे सर हैलोफॉर्म रिएक्शन नहीं शो करेगा, है ना, नहीं देगा। मिथाइल ketone होना जरूरी है, ठीक है। कोई आपसे ये पूछ ले, अगर कोई पूछ ले मुझसे कि बताइए क्या ये टेस्ट दे सकता है, आप बोलोगे सर बिल्कुल देगा, ये वाला ग्रुप प्रेजेंट है, ये भी देगा, एसिटोफिनोन भी देगा। लेकिन, लेकिन अगर कोई पूछे तुमसे कि क्या बेंजोफिनोन ये टेस्ट दे सकता है, आप बोलोगे सर इसमें मिथाइल ग्रुप नहीं है, बेंजोफिनोन ये वाला टेस्ट नहीं देगा। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? हाँ जी, तो रिएक्शन तो बहुत ही आसान है, है ना। सर इसमें होता क्या है आप तो ये बताइए, रिएक्शन में होता क्या है, अब हम लोग बात कर लेते हैं। देखो R C double bond O C H three, ये है आपका aldehyde या ketone, कुछ भी हो सकता है। इसकी रिएक्शन करवाई जाती है हैलोफॉर्म के साथ, एक्स टू के साथ, हेलो, हेलोजन के साथ, in the presence of NaOH। यहां X two plus NaOH भी लिखा हो सकता है और शॉर्ट में उसका अगर मन हुआ तो वो NaOH भी लिख सकता है ना। वो चाहे कि डायरेक्ट पूरा मुझे नहीं देना, X two plus NaOH नहीं लिखना, मैं NaOH लिख सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। ध्यान रखना, ध्यान रखना, ये जो सी एच थ्री है इसको अलग ले जाओ, ये जो सी एच थ्री है ये कन्वर्ट हो जाएगा सी एच एक्स थ्री में, इसी को आप बोलते हो हैलोफॉर्म। और ये जो इधर वाला ग्रुप बच गया ये बेटा हो जाता है ऑक्सीडाइज, और ऑक्सीडाइज होके O माइनस Carboxylic acid में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि मीडियम बेसिक है तो सॉल्ट बन जाता है। हाँ जी, क्या मेरी बात आपको समझ में आई है? बोलिए। जैसे मैं कुछ एग्जांपल आपकी स्क्रीन पे लिख देता हूं, है ना, बिना रिस्क लेते हुए, कोई रिस्क लिए बिना मैं आपके सामने कुछ एग्जांपल्स लिखना चाहता हूं। तो देखो एग्जांपल ये रहा, लेट से, आ, ये लिखा है मैंने, ठीक है, और इसकी reaction B R two N A O H के साथ करवा दी है ना, या फिर क्या लिखा हो सकता है, N A O B R लिखा हो सकता है। तो क्या होगा, देखो मैंने आपसे कहा ये जो मिथाइल ketone का मिथाइल वाला पार्ट है ना, इसको अलग से ले जाओ, इसको कन्वर्ट कर दो C H B R three में, यस, और जो बाकी बच गया, तीन कार्बन बच गए ना, तो तीन कार्बन वाला Carboxylic acid का सॉल्ट बना दो, C H three C H two C double bond O O minus N A plus, ये बन गया सॉल्ट। समझ में आई बात? और देखो, और देखिए अभी जैसे मान लो ये लिखा है, ये लिखा है, इसकी रिएक्शन करवाई है आई टू NaOH के साथ, है ना, आई टू NaOH के साथ, या फिर और क्या लिखा हो सकता है बेटा, NaOI भी लिखा हो सकता है। तो वापस से क्या करना है, सी एस थ्री को अलग से पकड़ दो, सी एस थ्री को अलग से पकड़ के क्या बना दो, सी एच आई थ्री बना दो। आयोडोफॉर्म बोला जाता है इसको बेटा। आयोडोफॉर्म जो होता है इसका पेल येलो कलर होता है। क्या होता है इसका कलर? पेल येलो कलर का होता है ये ना। क्या होता है ये? पेल येलो कलर का होता है। और बाकी जो चीज बच गई ना, बाकी जो चीज बच गई उसको आप ऑक्सीडाइज करवा दो एज इट इज। इसको ऑक्सीडाइज करवाओ तो क्या बनेगा, C double bond O, O minus N A plus. बताइए क्या हेलोफॉर्म रिएक्शन आपको क्लियर है? हाँ जी जनाब, क्या हेलोफॉर्म रिएक्शन आपको क्लियर है? जल्दी से बताओ, देखें जल्दी बताओ, ये रिएक्शन ठीक है, समझ में आ गया आपको? हम्म, आगे चले, ठीक है बेटा आगे चलते हैं। फिर देखो एक क्वेश्चन कर लो, फिर 2015 का क्वेश्चन करो ये वाला। हाँ आ जाओ आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जी। अरे भैया एक क्वेश्चन देखो, कहता है एक, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड एक्स जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ये होना चाहिए, यील्ड्स फिनाइल हाइड्राजीन, फिनाइल हाइड्राजीन मतलब बनाता है ये, है ना, इसका हाइड्राजोन होगा यहाँ, यील्ड्स फिनाइल हाइड्राजोन, आ, इसका मतलब ये aldehyde या ketone हो सकता है, and gives negative response to the iodoform test. Negative response to the iodoform test मतलब ये आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं देता। आयोडोफॉर्म टेस्ट कौन सा नहीं देगा? देखो यहां पर लिखा है थ्री पेंटेनोन, थ्री पेंटेनोन ये होता है ना, देखो चेक करो, थ्री पेंटेनोन ये होता है, और ये जो थ्री पेंटेनोन है, क्या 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 इसके पास C S three C O group present है? अगर C S three C O group present नहीं है तो ये आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा, ठीक है ना। ये, ये बेटा अल्कोहल दे रखा है, देखो याद करो अल्कोहल, हमने ये लिखा था कि अल्कोहल में अगर ये वाला ग्रुप प्रेजेंट है, किसी अल्कोहल के पास ये वाला ग्रुप प्रेजेंट है तो वो हेलोफॉर्म टेस्ट दे देता था। तो ये जो आपका एन प्रोपाइल अल्कोहल है उसके पास ये वाला ग्रुप प्रेजेंट होगा क्या?
है ना। ये तो हो ही नहीं सकता ना, ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि ये तो हाइड्राजोन बनाएगा नहीं, है ना। तो इसके बारे में सोचने की जरूरत ही नहीं है हमें, इसके बारे में तो सोचने की जरूरत ही नहीं है ना, है भाई, समझ रहे हो बात को? ठीक है, एक और question, which of the following compound will give a positive iodoform test? Positive iodoform test मतलब उसके पास C S three C O group present होना चाहिए। आप टू पेंटेनोन को चेक करो, क्या टू पेंटेनोन की शक्ल ऐसी होती है? बताइए, क्या टू पेंटेनोन दिखने में ऐसा होता है? तो इसके पास तो C S three C O group present है, इसका मतलब ये, ये वाली रिएक्शन शो कर देगा, है ना, ये पॉजिटिव हैलोफॉर्म टेस्ट देगा। बहुत बढ़िया। अब देखो, ये तो बेटा था Oxidation of aldehydes. अब हम लोग बात करते हैं Oxidation of ketones की। तो Oxidation of ketone बताने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि ketone का Oxidation नॉर्मल कंडीशंस में नहीं किया जा सकता, है ना। ketone का Oxidation नॉर्मल कंडीशंस में नहीं हो सकता। उसका Oxidation के लिए हमें जरूरत पड़ती है बहुत हाई टेम्परेचर की। किसकी जरूरत पड़ेगी? बहुत हाई टेम्परेचर की। और, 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 और हमें जरूरत पड़ेगी एक बहुत ही जबरदस्त स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की। क्या लिख रहे हो? एलिफेटिक ketone टॉलेंस टेस्ट देगा, पिछले क्वेश्चन में लिखा है टॉलेंस। हाँ तो टॉलेंस टेस्ट देगा ना, एलिफेटिक क्यों नहीं देगा? एलिफेटिक भी देगा, एरोमेटिक भी देगा, क्या दिक्कत है? हम्म, अरे क्या हो गया पिछले क्वेश्चन में, क्या दिक्कत हो गई है? हम्म, अबे प्रोपेनल कैसे देगा बे? ए, कहां से आए हो भाई? प्रोपेनल के पास C S three C O group कहां से लेके आए हो? कहां से लेके आए हो C S three C O group? इसके पास है क्या? तो कैसे देगा Tollens test? Three pentanone, three pentanone अभी लिखा था हमने, ये भी नहीं देगा। साइक्लोहेक्सेनोन, साइक्लोहेक्सेनोन ये होता है, ये वाला होता है साइक्लोहेक्सेनोन, ये कैसे देगा? और बेंजोफिनोन, बेंजोफिनोन में भी C S three C O group नहीं होता, ये भी नहीं देगा। और क्या था पिछले क्वेश्चन में? Pentanal, and it produces N pentane on reduction. अच्छा अच्छा अच्छा, इस क्वेश्चन की बात कर रहे हो क्या? इस क्वेश्चन की बात कर रहे हो? इस क्वेश्चन की बात कर रहे हो? अच्छा जी, ऑल राइट, तो वापस देख लेते हैं। चलो क्या क्या दिक्कत है इसमें। एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला C five H ten O है, इसका molecular formula C five H ten O है, बिल्कुल है सर। फिनाइल हाइड्राजोन बनाएगा सर, बिल्कुल बनाएगा। And gives negative response to the iodoform test, बिल्कुल सही है। ये negative response to the iodoform test and Tollens test, and Tollens test, ये टॉलेंस टेस्ट भी नहीं देना चाहिए। अरे भैया यहाँ लिख रखा है आयोडोफॉर्म टेस्ट भी ना दे और टॉलेंस टेस्ट भी ना दे, तो जो आपका पेंटेनल है ये टॉलेंस टेस्ट तो दे देगा ना। क्वेश्चन में पूछा है टॉलेंस टेस्ट भी नहीं देना चाहिए और आयोडोफॉर्म टेस्ट भी नहीं देना चाहिए, तो ये आयोडोफॉर्म तो नहीं देता लेकिन टॉलेंस तो दे देता है। ये वाला ना तो आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा और ना ही टॉलेंस टेस्ट देगा, इसलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। क्वेश्चन तो थोड़ा ढंग से देखा करो। और इसके Reduction से एन पेंटेन बिल्कुल बनेगा, पाँच कार्बन वाला पेंटेन बन जाएगा, दिक्कत क्या है, आप समझे हो? हाँ, तो वापस पते की बात करते हैं, वापस पते की बात करते हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन? आ सॉरी, Oxidation of ketone. तो हमने कहा ketone के Oxidation के लिए भाई आपको जरूरत पड़ेगी एक बहुत तगड़े ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की, और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ साथ हमें जरूरत पड़ती है बहुत हाई टेम्परेचर की, एलिवेटेड टेम्परेचर की, ठीक है ना, उसकी जरूरत पड़ती है, ठीक है। लेकिन इसमें होता क्या है, इसमें कार्बन कार्बन बॉन्ड ब्रेक होता है। सुनो क्या होता है इसमें, कार्बन कार्बन बॉन्ड ब्रेक होता है। ये ketone है और इस ketone का मुझे Oxidation करवाना है। सुनियो, कार्बन कार्बन कौन सा बॉन्ड ब्रेक होता है, जैसे मैं नंबर दे दूँ वन टू थ्री ऐसे दे दिया। ये जो सीओ के आसपास वाले कार्बन कार्बन बॉन्ड है ना, ये टूटते हैं। तो मान लो ये वाला कार्बन कार्बन बॉन्ड टूटा, एक बार के लिए मानो, तो जितने भी टुकड़े हुए हैं ना उसके, उन सारे टुकड़ों को Carboxylic acid में कन्वर्ट कर दो। ये इसका ट्रिक है। जितने भी टुकड़े हुए हैं टूटने के बाद सबको किसमें कन्वर्ट कर दो, Carboxylic acid में। जैसे ये आर सी एच टू है ना, इसको कन्वर्ट कर दो Carboxylic acid में आर सी डब्ल्यू एच, और इधर से जितने कार्बन है ना सबको कन्वर्ट कर दो Carboxylic acid में R dash C H two C W H. भाई Oxidation से बनना तो Carboxylic acid ही है, लेकिन सिर्फ फर्क इतना सा है कि यहां कार्बन कार्बन बॉन्ड टूट के फिर Carboxylic acid बनता है। तो ये जो प्रोडक्ट बने हैं ये कौन से बॉन्ड के टूटने से बने हैं, C one C two bond के टूटने से, ठीक है। अब अगर मान लो ऐसा हो, अब अगर मान लो ऐसा हो कि C two C three bond टूट रहा है, ये वाला बॉन्ड टूट रहा है, है ना, तो इधर जितना ग्रुप है R C H two C O group, इसको कन्वर्ट कर दो Carboxylic acid में, तो R C H two C W H बन जाएगा। और इधर से क्या बना है R dash C H two, तो इसको कन्वर्ट कर दो R dash C W H में, तो Carboxylic acid का मिक्सचर बन जाएगा C two C three bond को टूटने से ये बना है। आपको मेरी बात समझ में आई क्या? हाँ जी, क्या आपको मेरी बात समझ में आई? तो ये है बेटा Oxidation of ketones. हालांकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, Oxidation of ketones पे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते नहीं है ना, तो इस पे बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। Oxidation of ketone के लिए एक छोटा सा रूल भी आता है, ये भी कोई बहुत इंपॉर्टेंट रूल नहीं है, जिसको पोपोव रूल बोला जाता है, है ना, पोपोव रूल। ये किसके लिए आता है बेटा? अनसिमेट्रिकल ketones के लिए। जैसे मैं आपके सामने एक एग्जांपल लिखता हूं, ये एक अनसिमेट्रिकल ketone है, ठीक है, और आपसे कहा गया इसका Oxidation करवाइए। इस ऑक्सीजन पे मैं 18 लिख देता हूं, है ना, ओ एटीन है। तो पोपोव रूल क्या कहता है? पोपोव रूल का यह कहना है कि जब आप अनसिमेट्रिकल ketone का Oxidation करवाओगे तो ये जो सीओ ग्रुप होता है ना, ये जो सीओ ग्रुप होता है ना, ये छोटे एल्काइल ग्रुप के साथ जाता है। क्या कह रहा हूं मैं? जब आप इसका Oxidation करवाओगे, जब आप अनसिमेट्रिकल ketone का Oxidation करवाते हो तो जो सीओ ग्रुप होता है वो छोटे एल्काइल ग्रुप के साथ जाता है। छोटे एल्काइल ग्रुप के साथ जाएगा मतलब ये बॉन्ड इस तरह से टूटेगा, है ना। तो इधर से दो कार्बन वाला Carboxylic acid बनेगा, C H three C W H बनेगा, और ये ऑक्सीजन इधर प्रेजेंट होगा, और इधर से तीन कार्बन वाला Carboxylic acid बनेगा, C H three C H two C W H. क्या आपको पोपोव रूल समझ में आया? हाँ जी, क्या आपको पोपोव रूल समझ में आया? क्या होता है पोपोव रूल, है ना? बहुत आसान है। जो छोटा एल्काइल ग्रुप होता है उसके साथ सीओ ग्रुप जाता है। इधर दो कार्बन, दो कार्बन वाला Carboxylic acid, इधर तीन कार्बन, तीन कार्बन वाला Carboxylic acid. बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी है, ठीक है। ऑल राइट, ऑल राइट। अब इसके बाद जो और काम की रिएक्शंस हैं, और काम की रिएक्शन है वो हम लोग देख लेते हैं। वो है बेटा reactions due to alpha hydrogen, reactions due to alpha hydrogen of aldehyde and ketones. ये वाली रिएक्शंस काफी इंपॉर्टेंट है और ऐसा कहा जाता है, इसमें हम लोग एल्डोल वगैरह की बात करेंगे। एल्डोल कंडेंसेशन यहीं पे आएगा भाई, एल्डोल कंडेंसेशन यहीं पे आएगा। क्या कहता है देखो, लिखता है कि दी अल्फा हाइड्रोजन जो होता है ना aldehyde या ketone का, क्या कहता है इसमें कि जो अल्फा हाइड्रोजन होता है aldehyde या ketone का, वो alpha hydrogen acidic in nature होता है। क्या कहता है कि जो अल्फा हाइड्रोजन होता है that is acidic in nature aldehyde या ketone का। कोई आपसे ये पूछ ले कि ऐसा क्यों, तो इसके लिए आपको एक चीज पता होनी चाहिए। देखो मैंने आपको एक चीज बताई है हमेशा से कि जो एसिडिक स्ट्रेंथ होती है किसी भी कंपाउंड की, it is directly proportional to stability of conjugate base. बताओ क्या ऐसा ही होता है क्या? एसिडिक स्ट्रेंथ जो होती है क्या वो कॉन्जुगेट बेस की स्ट्रेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है? होता है ऐसा? जैसे मान लो मैंने एक aldehyde लिखा है, ये aldehyde लिखा है और इसका किसी बेस के साथ रिएक्शन करवा दिया, तो ये सीओ ग्रुप के जो जस्ट पास वाला कार्बन है, सीओ ग्रुप के जो जस्ट पास वाला कार्बन है बेटा, उसी को मैं अल्फा कार्बन बोलूंगा। ये वाला अल्फा कार्बन है, OH माइनस ने क्या किया, यहां से H plus निकाल लिया। जैसे ही H plus निकाला, अल्फा कार्बन अल्फा हाइड्रोजन हटने के बाद ये इसका कॉन्जुगेट बेस बन गया।
बोलिए, क्या ये aldehyde का कॉन्जुगेट बेस है? और ये जो कॉन्जुगेट बेस है इसका नेगेटिव चार्ज क्या पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस में है? हाँ जी, क्या ये कार्बन का नेगेटिव चार्ज इस पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस में है? तो क्या रेजोनेंस स्टेबलाइज कॉन्जुगेट बेस है? रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड कॉन्जुगेट बेस है? क्या मिला आपको रेजोनेंस स्टेबलाइज कॉन्जुगेट बेस? और जितना ज्यादा स्टेबल कॉन्जुगेट, स्टेबल आपको कॉन्जुगेट बेस मिलेगा, एसिडिक स्ट्रेंथ उतनी ही ज्यादा होगी। तो क्योंकि aldehyde या ketone का अल्फा हाइड्रोजन हटाने के बाद जो कॉन्जुगेट बेस बनता है, that conjugate base is, that conjugate base is resonance stabilized, that's why the alpha hydrogen of aldehyde and ketone is acidic in nature, है ना। जब भी किसी बेस के साथ रिएक्शन होगी, यहां से ये H प्लस रिमूव हो सकता है। इसको बेटा इनोलेट आयन बोला जाता है। क्या बोला जाता है इसको? इनोलेट आयन, है ना। तो मान लो अगर मैं इस पे H प्लस लगा दूं तो ये इनोल बन जाएगा, और यहां H प्लस लगा दूं तो ये कीटो फॉर्म बन जाएगी ना, कीटो इनोल टोटोमेरिज्म, ये इससे आप रिलेट कर सकते हो। ठीक है, समझ गए। तो यहां पर सबसे पहली रिएक्शन आती है एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन। ठीक है जी, एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन। और ये एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन भाई बड़ी ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसको आप अच्छे से समझ लेना, क्या होता है, कैसे होता है, प्रोडक्ट कैसे बनता है। ठीक है, एल्डोल में सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा self aldol condensation. Self aldol condensation, self aldol condensation. देखो सबसे पहली चीज इस रिएक्शन की क्या रिक्वायरमेंट्स है। एल्डोल कंडेंसेशन की कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या कि at least, at least one alpha hydrogen should be present, at least one alpha hydrogen होना चाहिए और डाइल्यूट बेस होना जरूरी है, है ना। क्वेश्चन में क्या लिखा होना चाहिए? डाइल्यूट बेस, है ना। जो आपका बेस है वो बहुत ज्यादा डाइल्यूट होना जरूरी है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब सुनो इस रिएक्शन में होता क्या है। आपने क्या किया, दो मोल लिए aldehyde के। देखो इसके पास ये वाला अल्फा कार्बन है, ये अल्फा कार्बन है, तो क्या ये आपका एल्डोल कंडेंसेशन शो कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है, अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है इसके बाद। बहुत बढ़िया। इसकी रिएक्शन मैंने करवा दी डाइल्यूट NaOH के साथ, ठीक है ना। जब डाइल्यूट NaOH के साथ रिएक्शन होएगी तो क्या बनता है? CH3, CHOH, CH2, CHO। कैसे बना अभी मैं समझाऊंगा आपको। देखो ये है अल्फा, ये है बीटा। क्या मैं इसको बीटा हाइड्रोक्सी aldehyde कह सकता हूं?
अगर मान लो यहां पर आप ketone लोगे तो ये बीटा हाइड्रोक्सी ketone हो जाएगा। बीटा पोजीशन पे हाइड्रोक्सी ग्रुप प्रेजेंट है, इसी को बोला जाता है एल्डोल। इसको एल्डोल क्यों बोला गया है? क्योंकि देखो यहां पर एक तो aldehyde ग्रुप प्रेजेंट है और अल्कोहलिक ग्रुप प्रेजेंट है, अल्कोहल का ओल और aldehyde का अल, तो इस वजह से इसको क्या बोल दिया, एल्डोल। और अब क्या किया जाता है, अगर इस एल्डोल को आप हीट कर दो, अगर आप इस एल्डोल को हीट कर दो तो यहां से जो जस्ट पास वाला सीओ के जो जस्ट पास वाला कार्बन है यहां से एच बाहर निकलता है और बीटा पोजीशन से OH बाहर निकलता है। क्या बोला मैंने, वापस सुनो, ये जो CHO के जस्ट पास वाला कार्बन है इससे H बाहर निकलेगा, यहां से OH बाहर निकलेगा, वाटर का मॉलिक्यूल यहां से बाहर चला जाएगा, यहां से OH निकला, यहां से H निकला, दोनों कार्बन के बीच डबल बॉन्ड आ जाएगा, CS3 CH double bond CHO। ये है अल्फा पोजीशन, ये है बीटा पोजीशन, इसको बोला जाता है अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड aldehyde. क्या बना? अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड aldehyde बन गया। तो सुनो, इससे भी कई बार, कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। कैसे? कई हमसे ये पूछ लेता है कि भाई एल्डोल में बताओ कौन सा प्रोडक्ट एल्डोल रिएक्शन का प्रोडक्ट नहीं है। तो सबसे पहले तो आपको ये ध्यान में रखना है कि बीटा हाइड्रोक्सी aldehyde या ketone बनना जरूरी है, और जब आप उसका हीट करवाओगे, जब उसका कंडेंसेशन होगा तो अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड aldehyde बनेगा। अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड ये होना जरूरी है। अब अगर मान लो मैं इसकी मैकेनिज्म की बात करूं कि ये बन कैसे गया, है ना, इसका अगर मैं मैकेनिज्म आपको बताऊं तो बहुत ही सिंपल सा मैकेनिज्म है भाई। देखो ये आपका aldehyde था, है ना, ये आपका aldehyde था, ये आपका aldehyde था, ये वाला अल्फा हाइड्रोजन है बेटा। जब आपने बेस यूज किया, जब आपने बेस यूज किया तो जो बेस होगा वो बेस क्या करेगा, बेस क्या करेगा, H plus alpha hydrogen निकालेगा, क्योंकि जो अल्फा हाइड्रोजन है वो एसिडिक होता है, तो बेस ने अल्फा हाइड्रोजन निकाल लिया, ये बन गया। यस, क्या इसको मैं न्यूक्लियोफाइल कह सकता हूं? हाँ जी, क्या मैं इसको न्यूक्लियोफाइल कह सकता हूं? सर बिल्कुल कह सकते हो। कार्बन पे नेगेटिव चार्ज है और कार्बन पे नेगेटिव चार्ज है, इसका मतलब इसकी टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन पे डोनेट करने की है, तो ये न्यूक्लियोफाइल की तरह बिल्कुल बिहेव करेगा। अगर ये न्यूक्लियोफाइल है तो इसका अटैक इसका अटैक जो aldehyde का दूसरा मॉलिक्यूल है इसके ऊपर हो जाएगा, न्यूक्लियोफाइल इस पर अटैक करेगा, ये वाला पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। ये तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन हो गई है। ये कौन सी रिएक्शन हुई? Nucleophilic addition reaction. और ये तो हम लोगों ने बहुत बार पढ़ी है। इस पे O minus आएगा बेटा, O minus solvent से H plus ले लेगा और बाकी चीज एज it is ऐसी हो जाएगी। ये देखो, ये बन गया तुम्हारा एल्डोल। और इसको हीट करोगे तो यहां से OH, यहां से H बाहर निकलेगा और C H three, C H double bond C H, C H O बन जाएगा। तो मैकेनिज्म में कोई बहुत ज्यादा लंबी चौड़ी चीज नहीं है। क्या कह रहा हूं मैं? हाँ, मैकेनिज्म में कोई बहुत लंबी चौड़ी चीज नहीं है। आपको सिर्फ एक काम करना है, आपको फर्स्ट वाले aldehyde का H plus निकालना है, अल्फा हाइड्रोजन H plus निकालो, न्यूक्लियोफाइल जनरेट करो और न्यूक्लियोफाइल का दूसरे वाले पे अटैक करवा दो, खत्म। इतनी सी कहानी है और कुछ नहीं है, ठीक। अच्छा, अब अगर मान लो आप ये चाहते हो कि सर हमें तो इस मैकेनिज्म से नहीं करना, इस मैकेनिज्म से नहीं करना, तो इसकी मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता देता हूं, डायरेक्ट प्रोडक्ट कैसे बनाए। देख लो जी, एल्डोल का डायरेक्ट प्रोडक्ट कैसे बनाए, सारे लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं, वो सब लोगों के काम में आएगा, सब लोगों के काम में आएगा। देखो क्या करना है, इसमें क्या करना है आपको, जैसे आपने ये लिखा है एल्डोल में, ये लिखा आपने C double bond O H, ठीक है, और जो दूसरा aldehyde है उसको आप ऐसे लिख दो H C H two C H O, ऐसे लिख दिया, अल्फा हाइड्रोजन इस तरह से निकाल दिया। अब देखो आप क्या करो, ये वाला जो पहला है सीओ में कार्बन पे प्लस ऑक्सीजन पे माइनस, तो बेटा ये वाला जो माइनस है इसके साथ इसका H plus भेज दो, ये H इसके पास भेज दो, जो अल्फा हाइड्रोजन वाला H है उसको यहां भेज दो, और ये वाला जो कार्बन है इसको इस कार्बन से जोड़ दो, बस इतना सा काम करना है। क्या करना है, कार्बन ऑक्सीजन प्लस माइनस तोड़ो, और ये वाला जो कार्बन है इससे अटैच हाइड्रोजन को इस ऑक्सीजन के पास भेज दो, और इस कार्बन को इस कार्बन से जोड़ दो। तो देखना सी एच थ्री, इस वाले कार्बन पे सी एच है, इस पे O minus, O minus पे इसका H plus लग गया तो OH बन जाएगा, और ये वाला कार्बन इस कार्बन से जुड़ गया, C H two, C H O बन गया। ये लो, ये रहा आपका फाइनल प्रोडक्ट। देखना, चेक करना जरा, क्या सेम बना है क्या, क्या ये दोनों प्रोडक्ट सेम है? हाँ जी, क्या ये दोनों प्रोडक्ट सेम है? तो आप इसको डायरेक्ट, डायरेक्ट इस तरह से प्रोडक्ट बना सकते हो, है ना बेटा, आप इस तरह से इसका डायरेक्ट प्रोडक्ट बना सकते हो अगर आप चाहो तो, नहीं तो मैकेनिज्म भी कोई बहुत लंबी चौड़ी मैकेनिज्म नहीं है। अब बात यह आती है कि इसको सर आपने सेल्फ एल्डोल क्यों बोला है, इसको आपने सेल्फ एल्डोल क्यों बोला है? सेल्फ एल्डोल इसलिए बोला है क्योंकि इसमें दोनों जो मॉलिक्यूल है aldehyde के वो सेम है, या फिर जो दोनों ketone है aldehyde के वो सेम है। अगर आपके दोनों aldehyde या ketone सेम हो तो आप तो आप क्या करोगे, उसको सेल्फ एल्डोल बोलोगे। और अगर दोनों मॉलिक्यूल डिफरेंट डिफरेंट है तो उसको क्रॉस एल्डोल बोला जाता है, है ना। जैसे अगर मान लो मैं एक एग्जांपल देता हूं और एक और एग्जांपल देते हैं, देखो सेल्फ एल्डोल का, जैसे ये वाला लिखा है, है ना, ये वाला लिखा है, और आपसे कहा गया डाइल्यूट NaOH के साथ रिएक्शन करवा रहे हो, बताइए क्या प्रोडक्ट बनेगा। तो इसकी शॉर्ट ट्रिक से करते हैं इसको, आओ इसको शॉर्ट ट्रिक से करते हैं। इसको आपने कैसे लिखा, C H three C double bond O C H three ऐसे लिख दिया, और जो दूसरा वाला आपका ketone है उसको आपने ऐसे लिख दिया C double bond O C H three. अब क्या किया देखो, अब क्या किया, इस कार्बन पे पॉजिटिव, ऑक्सीजन पे नेगेटिव, नेगेटिव पे इसका H प्लस भेज दिया, इस कार्बन को इस कार्बन से जोड़ दिया, खत्म। यस, तो क्या बना बेटा, C H three C H three C O minus, O minus पे H प्लस लग गया, OH, यहां सी एच थ्री पहले से था, ये कार्बन इस कार्बन से जुड़ गया, C H two C double bond O C H three, ये लो alpha beta, beta hydroxy aldehyde या ketone बन गया। और अगर आपने इसको हीट किया, हीट किया तो यहां से, यहां से बेटा OH निकलेगा, यहां से H निकलेगा, दोनों कार्बन के बीच डबल बॉन्ड आ जाएगा, C C H three double bond C H C double bond O C H three, alpha beta unsaturated aldehyde या ketone बन सकता है। मेरी बात आपको समझ में आई क्या? बोलिए जनाब, क्या आपको मेरी बात समझ में आई? क्लियर? तो बेटा शॉर्ट ट्रिक है कि नहीं काम की? भाई काम की है ना शॉर्ट ट्रिक, डायरेक्ट प्रोडक्ट बन गया है ना। अच्छा, अब बात यह आती है कि सर क्रॉस एल्डोल क्या होती है, है ना। सर क्रॉस एल्डोल क्या होता है? देखो क्रॉस एल्डोल में क्या होता है, क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन, इसके प्रोडक्ट आप खुद बनाओगे, है ना, इसके प्रोडक्ट आप खुद बनाओगे, मैं आपको तरीका बता देता हूं। क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन में when two different, when two different molecules of aldehydes and ketones are used, है ना, अगर आपने दो डिफरेंट मॉलिक्यूल यूज किए हैं aldehyde और ketone के, तो आप उसको क्रॉस एल्डोल कह सकते हो। जैसे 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 देखो, अगर रिएक्शन ऐसे लिखी है, ऐसे लिखी है ना, जैसे मान लो एक तो ये वाला aldehyde लिखा है और आपसे कहा एक ये वाला aldehyde, ठीक है जी। अब आपसे कह दिया बताओ डाइल्यूट NaOH के साथ रिएक्शन, और फिर हीट कर दिया। अब बताइए क्या प्रोडक्ट बनेगा। तो ये दोनों जो aldehyde के मॉलिक्यूल हैं बेटा, ये डिफरेंट डिफरेंट है कि नहीं है? ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट है? अरे बोलो। इसका मतलब ये जो एल्डोल कंडेंसेशन है ये कैसा होगा? क्रॉस एल्डोल होगा। अगर क्रॉस एल्डोल है तो इस केस में चार प्रोडक्ट बनते हैं। इस केस में कितने प्रोडक्ट बनते हैं? चार प्रोडक्ट बनते हैं। मेरी बात समझे? कितने प्रोडक्ट बनेंगे? चार प्रोडक्ट। सर चार कैसे बनेंगे? ए भाई दादा इधर देखो, चार कैसे बनेंगे? देखो पहला जो प्रोडक्ट बनेगा मैं लिख देता हूं, पहला प्रोडक्ट जो बनेगा वो इन दोनों मॉलिक्यूल के, ऐसे अगर दो मॉलिक्यूल आपस में मिले इनके सेल्फ एल्डोल से बनेगा। दूसरा जो प्रोडक्ट बनेगा वो इस तरह के दो मॉलिक्यूल के सेल्फ एल्डोल से बनेगा। अब सेल्फ एल्डोल मैं आपको समझा चुका हूं, है ना, ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे उसके सेल्फ एल्डोल से बनेगा। तीसरा और चौथा जो प्रोडक्ट होगा, तीसरा और जो चौथा प्रोडक्ट बनेगा वो इन दोनों से बनेगा। मतलब इसका न्यूक्लियोफाइल जनरेट करके इस पे अटैक करवाओ, पहली चीज, और दूसरा इसका न्यूक्लियोफाइल जनरेट करके इस पे अटैक करवाओ। मेरी बात तुम्हें समझ में आ रही है? जैसे ये वाला अल्फा हाइड्रोजन एग्जांपल लिखते हैं, ये वाला अल्फा हाइड्रोजन है, इसका अल्फा हाइड्रोजन आपने बाहर निकाला, अल्फा हाइड्रोजन बाहर निकाला तो ये वाला न्यूक्लियोफाइल बना, और इस न्यूक्लियोफाइल का अटैक, इस न्यूक्लियोफाइल का अटैक इस वाले aldehyde पे करवा दिया आप, इस पे करवा दिया, ये चौथा प्रोडक्ट हो गया, है ना। इस केस में चौथा प्रोडक्ट बनेगा ये वाला। देखो अगर मैं प्रोडक्ट बना भी दूं पूरा तो C H two C H O H और वहां से C H two C H O, ये तीसरा प्रोडक्ट बन गया। और जो चौथा प्रोडक्ट बनेगा उसमें क्या करना है हमें, उसमें क्या करना है, इसका न्यूक्लियोफाइल जनरेट करना है, इसका अल्फा हाइड्रोजन बाहर निकालना है और उस पर अटैक करवाना है। अबे मेरी बात समझ रहे हो? इसका न्यूक्लियोफाइल जनरेट करो, कैसे करोगे सर? इसका अल्फा हाइड्रोजन निकालो बाहर, यहां से H प्लस निकला, इस कार्बन पे नेगेटिव आ गया, यहां पे सी एस थ्री लगा हुआ है, और इसका अटैक करवा दो इस दूसरे वाले मॉलिक्यूल पे। इस पे पॉजिटिव चार्ज है, इस पे नेगेटिव चार्ज है, ये इस पे अटैक करेगा, ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। तो ये रहा आपका चौथा प्रोडक्ट, फोर्थ प्रोडक्ट। तो इस केस में टोटल, इस केस में टोटल बेटा चार प्रोडक्ट बनते हैं। कितने प्रोडक्ट बनते हैं टोटल? चार प्रोडक्ट बनेंगे, लेकिन दो तो बनेंगे सेल्फ वाले और दो बनेंगे क्रॉस वाले। हीट दिया है तो फिर आप इसको फर्दर हीट भी कर सकते हो, वाटर का मॉलिक्यूल यहां से OH और यहां से H बाहर निकलेगा, H2 बाहर निकल जाएगा, वो भी बना सकते हो, ठीक है ना। लेकिन वो तब जब आपको क्वेश्चन में हीट दिया हो, हीट नहीं दिया तो आपको रिएक्शन यहीं पर रोकनी है, कंडेंसेशन नहीं होगा फिर।
बताओ क्या आपको मेरी बात समझ में आई? और ये जो चार प्रोडक्ट बने हैं ना, इन चार प्रोडक्ट में मेजर माइनर डिसाइड नहीं किया जाता। क्या बोल रहा हूं मैं? इन चार प्रोडक्ट्स में मेजर माइनर प्रोडक्ट डिसाइड नहीं किया जाता, नहीं किया जाता। ये सारे के सारे जो प्रोडक्ट हैं आपके, ये मेजर प्रोडक्ट की तरह ही ट्रीट किए जाते हैं। ठीक है, सारे के सारे प्रोडक्ट ही मेजर प्रोडक्ट की तरह ट्रीट किए जाते हैं। अच्छा अच्छा, तो इसमें एक और आता है इंट्रामोलिकुलर एल्डोल। देखो अब ये इंट्रामोलिकुलर एल्डोल किस बला का नाम है? मतलब एक ही मॉलिक्यूल में इंट्रामोलिकुलर, मतलब एक ही मॉलिक्यूल में एल्डोल हो जाए। भाई यहां तो क्या जरूरत पड़ रही थी, देखो यहां पर हो क्या रहा था, यहां तो एक मॉलिक्यूल से न्यूक्लियोफाइल जनरेट होता था और दूसरे मॉलिक्यूल पे अटैक करता था, तो दो अलग-अलग मॉलिक्यूल की जरूरत पड़ती थी, है ना। अब अगर मान लो आपका एल्डोल कंडेंसेशन एक ही मॉलिक्यूल में हो जाए, that will be known as cross aldol condensation, uh, that will be known as intramolecular. अब ये इंट्रामोलिकुलर होता कैसे है, इसका मैं एक बहुत ही प्यारा सा एग्जांपल आपको देने जा रहा हूं, देखना जरा। ठीक है, जैसे ये वाला एग्जांपल आपकी स्क्रीन पर लिखा है, या इसको ऐसे लिख दो, हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। जैसे लेट से यहां से C H two C H O इस तरह से लिखा हुआ है, ठीक। हाँ जी, इंट्रामोलिकुलर एल्डोल का मतलब देखो यहां ये चीज समझने से पहले, ये चीज समझने से पहले आपको ये पता होना चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए कि अगर मैं रिंग की स्टेबिलिटी की बात करूं, पहले तो ये बताओ मुझे, अगर मैं रिंग की स्टेबिलिटी की बात करूं, रिंग स्टेबिलिटी, तो आपको ये चीज तो पता है ना, आपको ये चीज तो पता है ना कि जो सिक्स मेंबर्ड रिंग होती है वो ज्यादा स्टेबल होती है, यस। फिर उसके बाद फाइव मेंबर्ड रिंग आती है, फिर उसके बाद फोर मेंबर्ड, थ्री मेंबर्ड। क्या आपको ये चीज पता है, है ना? सिक्स मेंबर्ड रिंग की जो स्टेबिलिटी होती है वो हमेशा ज्यादा होती है फाइव मेंबर्ड, फोर मेंबर्ड या फिर थ्री मेंबर्ड से। और यही चीज होती है जो बेटा यहां पर बहुत ही काम की चीज है। ये जो चीज है बेटा वो इस केस में बहुत ही काम की चीज है, क्योंकि इसके बिना काम नहीं चलेगा। क्लियर? कैसे? अब एक बात बताओ, अगर मान लो एल्डोल कंडेंसेशन में कहीं पर फोर या फिर फाइव मेंबर रिंग बनने की पॉसिबिलिटी होगी, तो कौन सी पॉसिबिलिटी, कौन सी रिंग बनाओगे तुम?
है भाई? जैसे मान लो फोर या फिर फाइव मेंबर रिंग बनने की पॉसिबिलिटी है। अभी जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था, है ना, जैसे एक एग्जांपल से लिखते हैं, उससे, उससे पता लगाते हैं कि कैसे रिंग कैसे बनेगी, रिंग कैसे बनेगी। तो लेट से एक मैं एग्जांपल लिख रहा हूं आपके सामने बढ़िया सा, एक मिनट रुकना जरा, एक एग्जांपल लिखते हैं बेटा। लेट से ऐसा कोई एग्जांपल लिख दिया मान लो मैंने, C H three C double bond O, C H two, एक दो तीन चार पांच, ये ऐसा कुछ एग्जांपल लिख दिया लेट से मैंने, है ना। और आपसे कहा इसकी रिएक्शन डाइल्यूट NaOH के साथ करवा दो, ठीक है ना, इसकी रिएक्शन डाइल्यूट NaOH के साथ करवाओ और फिर उसके बाद उसको हीट भी कर दो, बताइए क्या प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है, क्या प्रोडक्ट बनेगा। तो अब देखो मैंने क्या किया, सबसे पहली चीज तो मुझे पता है कि अल्फा हाइड्रोजन रिमूव होगा, ठीक, और अल्फा हाइड्रोजन रिमूव होने के बाद दूसरे पे अटैक होगा। अब सोच के देखो, ये सी डबल बॉन्ड ओ के जस्ट पास वाला कार्बन, ये वाला अल्फा कार्बन है। अगर मान लो ये वाला मैं H plus remove करूं, इस कार्बन पे नेगेटिव आएगा, यस, और ये जो नेगेटिव है बेटा इस कार्बन पे अटैक करेगा तो एक रिंग बन गई कि नहीं बन गई, इस कार्बन और इस कार्बन के बीच एक रिंग बन जाएगी। लेकिन ये जो रिंग होगी, ये जो रिंग होगी इसमें कितने एटम है, एक दो तीन, तीन ही तो एटम है, तीन एटम वाली रिंग बनेगी। भैया तीन एटम वाली रिंग स्टेबल नहीं होती है ना, इसका मतलब इस पॉसिबिलिटी को हमें अवॉइड करना है, ठीक। अच्छा अब मैं क्या करूं, मैंने क्या किया, ये वाला अल्फा हाइड्रोजन लिया और ये वाला अल्फा हाइड्रोजन यहां से रिमूव किया, H plus remove किया। H plus remove करने के बाद देखो, H plus remove करने के बाद क्या हुआ, CH2 minus आया, C डबल बॉन्ड O, इसको मैंने ऐसे लिख दिया CH2, CH2, C double bond O, CH3, ऐसे लिख दिया मैंने इसको। लिख सकता हूं क्या ऐसे? ऐसे लिख सकता हूं मैं? यस। इस कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव है बेटा, ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव है, ये जो C minus है इसका अटैक होगा इस कार्बन पे और ये वाला पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। ऐसा करने से ये वाला कार्बन और ये वाला कार्बन दोनों आपस में एक दूसरे से जुड़ गए, एक रिंग बन गई। लेकिन अब की बार जो रिंग बनी है कितने एटम की है, एक दो तीन चार पांच, पांच एटम की रिंग है। और जो पांच एटम की रिंग है बेटा वो तीन एटम वाली रिंग के कंपैरिजन में ज्यादा स्टेबल होती है। तो इसी वजह से ये चीज होने की पॉसिबिलिटी ज्यादा होगी पिछले वाले के कंपैरिजन, ठीक है। तो ये फाइव मेंबर रिंग बनाओ पहले तो, लो जी ये रही सर फाइव मेंबर रिंग, है ना।
और ये वाला जो कार्बन है लेट से इसको मैं नंबर वन टू थ्री फोर five और सिक्स दे देता हूं, ठीक है। तो ये वाला भी यहां पर भी नंबरिंग कर दो, वन टू थ्री फोर और फाइव। बेटा सेकंड कार्बन पे क्या प्रेजेंट है, डबल बॉन्ड ओ प्रेजेंट है, तो ये रहा सेकंड कार्बन पे डबल बॉन्ड ओ। और ये जो बेटा फिफ्थ कार्बन है, जो फिफ्थ कार्बन है ओ माइनस ओ माइनस पे एच प्लस लगेगा, तो ये रहा OH। और फिफ्थ कार्बन पे क्या प्रेजेंट है, ग्रुप प्रेजेंट है सी एच थ्री, ये रहा सी एच थ्री। ये बन गया, ये बन गया। देखो ये अल्फा पोजीशन, इसके जस्ट पास वाला अल्फा, ये बीटा, बीटा हाइड्रोक्सी ketone बन गया, बीटा हाइड्रोक्सी ketone बन गया। अब मैं इसको क्या करूंगा, हीट करूंगा। जैसे ही मैं इसको हीट करूंगा, सीओ के जो जस्ट पास वाला कार्बन है यहां से एच निकलेगा, यहां से OH निकलेगा, दोनों कार्बन के बीच डबल बॉन्ड आ जाएगा, दोनों कार्बन के बीच डबल बॉन्ड आ गया और ये सी एच थ्री ये प्रोडक्ट बन गया, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड aldehyde और ketone. तो ये तो भाई आपको एक बार सोचना पड़ेगा, है ना, ये तो आपको सोचना पड़ेगा, आपको सोचना पड़ेगा कि आपने जो प्रोडक्ट बनाया है, आपकी जो रिंग है वो कितने कार्बन वाली रिंग है। ठीक है, आपको ये बात समझ में आई। आपको रिंग वो बनानी है which ring is more stable, जितनी ज्यादा हो सके ना। फोर मेंबर्ड है, कोशिश करनी है फाइव मेंबर्ड बनाओ, कोशिश करनी है सिक्स मेंबर्ड बनाओ, है ना। बाकी तो सारा प्रोसेस वही है, अल्फा हाइड्रोजन हटाओ और दूसरे वाले पे अटैक करवा दो। अब क्योंकि ये रिएक्शन एक ही मॉलिक्यूल में हो रही है, that's why this is known as intramolecular hydrogen, intramolecular aldol condensation, ठीक है ना। तो ये वाली रिएक्शन थी इंट्रामोलिकुलर एल्डोल कंडेंसेशन। neet 2017 का एक क्वेश्चन है, फटाफट से बताइए इसका सॉल्यूशन क्या होना चाहिए। हाँ जी, फटाफट से बताइए क्या प्रोडक्ट बनेगा इसमें, कौन सा ऑप्शन होना चाहिए। What does cyclohexanone produce after undergoing aldol condensation and heating? Heating भी हो रही है, एल्डोल कंडेंसेशन भी हो रही है, बताओ देखें क्या प्रोडक्ट बन रहा है। बेटा अभी तो Carboxylic acid और बचा है, अभी aldehyde ketone खत्म होने वाला है, इसके बाद Carboxylic acid बचा है, है ना, Carboxylic acid भी करेंगे उसका। अभी तो क्या साढ़े तीन घंटे हुए हैं यार, अभी तो साढ़े तीन घंटे हुए हैं यार। देखो मैंने आपको एक चीज बताई थी ना, डायरेक्ट प्रोडक्ट कैसे बनेगा सर, इसमें डायरेक्ट प्रोडक्ट बनता है अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड aldehyde या ketone बनता है, बनता है ना।
Alpha beta unsaturated aldehyde या फिर ketone बनेगा फाइनल प्रोडक्ट। तो यहां पर अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड aldehyde या ketone किसमें है? देखो यहां पर चेक करो, ये सीओ के जस्ट पास वाला कार्बन, ये वाला अल्फा, ये वाला बीटा, ये अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड ketone है। यहां तो दो ketone है, ये तो दो ketone तो आ नहीं सकते। यहां पर चेक करो, यहां तो OH भी आ गया, OH नहीं आएगा। यहां पर OH है, ketone है ही नहीं। एक ही ऑप्शन है सीधा सीधा सा, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड aldehyde या ketone, ऑप्शन नंबर ए एक में ही है। आपको आगे पीछे कुछ ज्यादा घूमने की जरूरत ही नहीं थी। मेरी बात समझ में आ रही है? आपको ज्यादा आगे पीछे घूमने की जरूरत नहीं थी, आपको सिर्फ ये चेक करना था किसमें अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड aldehyde या ketone बन रहा है। एक और क्वेश्चन है आपका एआईपीएमटी 2008 का, strong base can abstract an alpha hydrogen. Base जो है अल्फा हाइड्रोजन कहां से हटा सकता है? अभी हमने बात करी ketone का अल्फा हाइड्रोजन एसिडिक होता है, बेस यहां से अल्फा हाइड्रोजन हटा सकता है, है ना। इसमें कोई बहुत लंबा चौड़ा क्वेश्चन ये था नहीं। What is the product formed in aldol condensation? Aldol condensation में क्या बनता है? क्या बीटा हाइड्रोक्साइल एसिड बनता है? नहीं। क्या बीटा हाइड्रोक्सी aldehyde या बीटा हाइड्रोक्सी ketone बनता है? बिल्कुल बनता है। क्या अल्फा हाइड्रोक्सी aldehyde या ketone बनता है? नहीं। क्या अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एस्टर बनता है? नहीं। अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड aldehyde या ketone बनता है। कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। Beta hydroxy, beta hydroxy aldehyde या फिर बीटा हाइड्रोक्सी ketone का फॉर्मेशन होता है जब भी हम लोग, जब भी हम लोग किसकी बात करते हैं? एल्डोल कंडेंसेशन की बात करते हैं। कौन से ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर बी में। अरे भैया डी में अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एस्टर दे रखा है, एस्टर थोड़ी ना बनता है, यहां तो aldehyde या ketone बनता है। समझ में आई बात? यस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड बेटा। तो ये रिएक्शन हो गई है एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन। अब इसके बाद हम लोग कुछ और रिएक्शंस पढ़ेंगे, other reactions of aldehyde and ketone, some other reactions of aldehyde and ketone. और उसमें सबसे पहली रिएक्शन आती है, सबसे पहली रिएक्शन आती है कैनिजारो रिएक्शन। और कैनिजारो में भी सेल्फ कैनिजारो। देखो कैनिजारो होती क्या है, सबसे पहली चीज तो ये बताओ, कैनिजारो की रिक्वायरमेंट क्या है? नो अल्फा हाइड्रोजन। और रिक्वायरमेंट क्या है? कॉन्सेंट्रेटेड बेस, है ना। क्या होना चाहिए? कॉन्सेंट्रेटेड बेस। अगर क्वेश्चन में कहीं पर भी 50% KOH भी लिखा है, 50% NaOH भी लिखा है, इसको भी कॉन्सेंट्रेटेड बेस की कैटेगरी में माना जाता है। सुनना अच्छे से, ये कैनिजारो भी इंपॉर्टेंट है बेटा। अगर कहीं पर भी 50% KOH या फिर 50% NaOH लिखा है, उसको भी, उसको भी क्या माना जाएगा? उसको भी क्या माना जाएगा? कॉन्सेंट्रेटेड एसिड या बेस माना जाएगा। होता क्या है देखो, मान लो मैंने ऐसा एसिड यूज किया है, ये, ये aldehyde यूज किया, देखो।
फॉर्मेल्डिहाइड है और कहा गया 50% KOH के साथ 50% NaOH के साथ रिएक्शन करवा दी। बताइए क्या प्रोडक्ट बनेगा? क्या इसके पास कोई अल्फा हाइड्रोजन है क्या? चेक करना जरा, क्या इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है? है क्या? अब सर इसके पास तो अल्फा कार्बन ही नहीं है, अल्फा हाइड्रोजन कहां से होगा, है ना? कोई अल्फा कार्बन इसके पास अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं है। बेस आपके पास ले रखा है 50% NaOH। होता क्या है कैनिजारो में, जो एक मॉलिक्यूल होता है ना, इसका Reduction हो जाएगा। तो इसके Reduction से क्या बनेगा सर? Reduction से बनता है अल्कोहल। और मुन्ना जो दूसरा मॉलिक्यूल है इसका Oxidation हो जाएगा, और Oxidation अगर aldehyde ketone का हो रहा है, aldehyde का हो रहा है, तो क्या बनेगा? Carboxylic acid. लेकिन यहां पर हमने क्या ले रखा है, बेसिक मीडियम ले रखा है, तो इसका सॉल्ट बनेगा, H प्लस यहां से हट जाएगा, ये बन जाएगा। दो मॉलिक्यूल में से एक मॉलिक्यूल का Oxidation, दूसरे मॉलिक्यूल का Reduction, है ना। क्या मैं इसको डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन कह सकता हूं? क्या ये डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है? और डिस्प्रपोर्शनेशन ऑब्वियस है, एक रिडॉक्स रिएक्शन का एग्जाम्पल है। डिस्प्रपोर्शनेशन बोलते ही हम लोग उसको ही है जिसमें एक मॉलिक्यूल का Oxidation और उसी का Reduction होता है, उसी को तो डिस्प्रपोर्शनेशन कहा जाता है। याद है ना तुम्हें, है ना? एक और एग्जांपल देख लो, चलो इसका, है ना। देखो लेट से ये वाला लिखा हुआ है, है ना, ये लिखा है CHO लिखा है, ठीक है ना। अब इसके दो मोल ले रखे हैं, इसका भी 50% NaOH के साथ Reduction आपने वो करवा दिया कैनिजारो। क्या इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है? सर नहीं है, है ना, अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, इसका मतलब ये कैनिजारो शो करेगा। तो यहां पर एक बार क्या करना है, इसका Reduction करना है। और बेटा CHO के Reduction से क्या बनता है? CHO के Reduction से सर CH2OH बनता है, CHO के Reduction से अल्कोहल बनता है, और दूसरे में CHO के Reduction से Carboxylic acid का सॉल्ट बन जाएगा। बताइए क्या आपको मेरी बात समझ में आई? O माइनस एन ए प्लस, ये लो। बोलो बेटा क्या यहां तक ठीक है, क्या ये बात समझ में आई आपको? हाँ जी ठीक है बेटा, all right all right all right. आगे चलते हैं। सेल्फ कैनिजारो के बाद एक और कैनिजारो आती है जिसको बोला जाता है क्रॉस कैनिजारो। क्रॉस कैनिजारो का मतलब है दो डिफरेंट मॉलिक्यूल आपने यूज किए, जैसे सेल्फ एल्डोल और क्रॉस एल्डोल था, वैसे ही सेल्फ कैनिजारो और क्रॉस कैनिजारो, है ना। तो क्रॉस कैनिजारो में क्या होगा, टू डिफरेंट मॉलिक्यूल्स आप यूज करोगे, है ना। जैसे एग्जांपल ले लो, जैसे मैंने एक तो लिखा है ये वाला aldehyde का मॉलिक्यूल और दूसरा लिख दिया ये वाला, ठीक है ना। ये दो मॉलिक्यूल लिखे हैं और आपसे कहा गया, और आपसे कहा गया 50% NaOH के साथ आप रिएक्शन करवाइए, बताइए क्या प्रोडक्ट बनेगा। 50% NaOH के साथ रिएक्शन करवाइए, बताइए क्या प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है ना। तो अब एक बात हमेशा ध्यान रखो, इस केस में मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता देता हूं, है ना। इस केस की मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता देता हूं, कभी आपकी गलती नहीं होगी उसमें। देखो शॉर्ट ट्रिक क्या कहती है, शॉर्ट ट्रिक क्या कहती है, इन दोनों में से जो ज्यादा रिएक्टिव है, इन दोनों में से जो ज्यादा रिएक्टिव है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन के लिए, जो मोर रिएक्टिव होगा, सुनियो सुनियो मेरी बात बेटा, जो मोर रिएक्टिव होगा उसका होगा Oxidation. क्या होगा उसका? Oxidation. और जो बेटा लेस रिएक्टिव होगा ना, जो लेस रिएक्टिव होगा ना, उसका होगा Reduction. बस इतना ध्यान रख लो, जो मोर रिएक्टिव है उसका Oxidation और जो लेस रिएक्टिव है उसका Reduction. बस क्रॉस कैनिजारो में इतना काम बन जाएगा। अब आप लोगों को पता है कि यह है एसिड, ये आपका फॉर्मेल्डिहाइड है और ये बेंजाल्डिहाइड है। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन के लिए कौन ज्यादा रिएक्टिव होता है? सर ये वाला, छोटे ग्रुप लगे हैं, तो इसका क्या होगा? Oxidation. लो जी करवा दो। और इसका क्या होगा? Reduction, खत्म। जो ज्यादा रिएक्टिव उसका Oxidation और जो कम रिएक्टिव उसका Reduction. समझ रहे हो क्या मेरी बात? बोलिए, क्या यहां तक कोई परेशानी है, कोई दिक्कत है आपको? नहीं? अच्छा, जैसे क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन था वैसे ही है cross Cannizzaro. Cross Cannizzaro, cross Cannizzaro में, सॉरी इंट्रामोलिकुलर कैनिजारो, और इंट्रामोलिकुलर कैनिजारो में क्या होगा? लेट से ये एक एग्जांपल लिखा हुआ है, सुनना गौर से, और आपसे कहा गया इसका रिएक्शन कॉन्सेंट्रेटेड NaOH के साथ करवाओ। देखो क्रॉस कैनिजारो का मतलब है एक ही मॉलिक्यूल में काम चल जाएगा, कैनिजारो हो जाएगी, है ना, एक ही मॉलिक्यूल में Oxidation हो जाएगा, उसी में Reduction हो जाएगा, उसको क्रॉस कैनिजारो बोल दोगे। अब भाई यहां पर देखो, एक सीएचओ ग्रुप ये रहा, एक सीएचओ ग्रुप ये रहा, दो सीएचओ ग्रुप है, एक सीएचओ का आप Oxidation करवा दो और दूसरे का Reduction करवा दो, एक ही मॉलिक्यूल में कैनिजारो हो गया, इसको बोला जाएगा cross Cannizzaro, sorry intramolecular Cannizzaro. पता नहीं क्रॉस का क्यों नाम आ रहा बार बार, अरे समझे क्या तुम बात को?
अरे बोलो, क्या तुम्हें ये बात समझ में आई? जैसे मान लो ऐसा लिखा है, ऐसे लिखा है, मान लो ऐसा लिखा है, ऐसा लिखा है, ऐसा लिखा है, ठीक है ना। और इसका रिएक्शन कॉन्सेंट्रेटेड NaOH के साथ है मुन्ना, बताइए जरा क्या होगा सर। इसमें देखो एक CHO ग्रुप ये रहा, एक CHO ग्रुप ये रहा, एक CHO का Oxidation करवा दो, दूसरे CHO का Reduction करवा दो, बस खत्म। तो लेट से मैंने इसका Reduction करवा दिया, तो Reduction से क्या बनेगा सर? अल्कोहल बनेगा, CH2OH बनेगा, और इधर वाले CHO का Oxidation करवा दिया, ये लो sir O minus Na plus, product आपके सामने हाजिर है। This is your, this is your intramolecular Cannizzaro. अरे बोलो महाराज, समझ में आई क्या मेरी बात? हाँ जी, अरे भाई समझ में आया जो हम लोग कह रहे हैं? आना बोलना पड़ेगा भाई, आना बोलना पड़ेगा। क्या ये चीज समझ में आई? What is intramolecular, what is the difference between intramolecular and cross Cannizzaro? Cross में दोनों मॉलिक्यूल अलग-अलग होते हैं, इंट्रामोलिकुलर में एक ही मॉलिक्यूल है जिसमें दो अलग-अलग ग्रुप लगे होते हैं, जिसमें से एक ग्रुप का आपको Oxidation करवाना होता है और दूसरे ग्रुप का Reduction करवाना होता है, है ना। तो ये बेसिक डिफरेंस होता है क्रॉस कैनिजारो और इंट्रामोलिकुलर कैनिजारो में। neet 2020 का क्वेश्चन है, एक बार बताइए देखें क्या सॉल्यूशन इस केस में होने वाला है। हाँ बताइए, देखो क्या कह रहा है, what is the reaction between benzaldehyde and acetophenone known in the presence of dilute NaOH। Benzaldehyde और एसिटोफिनोन, देखो एसिटोफिनोन तो ये होता है ना, बेंजाल्डिहाइड तो है ये और एसिटोफिनोन है ये, ये रहा एसिटोफिनोन। तो देखो कैनिजारो तो हो नहीं सकती, कैनिजारो क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि इसके पास अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट, तो कैनिजारो तो नहीं हो सकती। एल्डोल हो सकता है बिल्कुल, लेकिन एल्डोल कौन सा होगा? क्रॉस एल्डोल। इसके पास अल्फा है, इसके पास नहीं है, यहां से सी पे अल्फा हाइड्रोजन हटेगा, नेगेटिव आएगा और इसका अटैक इस पे हो जाएगा, तो क्रॉस कैनिजारो होगी, खत्म। बेटा बी तो किसी हालत में नहीं हो, सॉरी क्रॉस एल्डोल होगा, क्रॉस कैनिजारो तो किसी हालत में नहीं हो सकता। क्यों? कैनिजारो के लिए तो अल्फा हाइड्रोजन नहीं होना चाहिए, यहां तो अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है। एक और क्वेश्चन देखो बेटा एआईपीएमटी 2007 का।
हाँ जी, What compound when subjected to the hydrolysis of 50% aqueous sodium hydroxide produces the corresponding alcohol and acid? 50% aqueous sodium hydroxide, इसका मतलब ये हो गया सर ये कैनिजारो है, है ना, और कैनिजारो है तो कैनिजारो इसमें से कौन शो करेगा? ऑप्शन नंबर बी आपका बेंजल्डिहाइड शो करेगा, है ना, क्योंकि इसके पास कोई अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं है। Yes, option number B. अबे ए कैसे होगा, कौन कह रहा है ए? इसके पास तो अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है भाई, कैनिजारो कैसे शो करेगा ये? हाँ, अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन चेक कीजिए। व्हेन मेटाक्लोरो बेंजाल्डिहाइड, बेटा मेटाक्लोरो बेंजाल्डिहाइड क्या होता है? ये होता है, देखो ये है बेंजाल्डिहाइड और इसकी मेटा पोजीशन पे क्लोरो प्रेजेंट है ना। Is treated with 50% KOH solution. जैसे ही 50% KOH का नाम आया, कॉन्सेंट्रेटेड का नाम आया, फट से मेरे दिमाग में आ गया कैनिजारो, ठीक है। अब देखो ऐसे समझ में आती है चीज। और कैनिजारो में क्या होगा, एक बार Oxidation एक बार Reduction, खत्म। तो CHO के Oxidation से CH3CO minus और इसके Reduction से CH2OH, ये लो जी बन गया प्रोडक्ट। और जो आपका Cl group है उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। समझ में आई क्या मेरी बात? उस पर क्या फर्क पड़ना, वो तो सेम रहेगा बस। आ गया। अगली रिएक्शन है बेटा, अदर रिएक्शन में नेक्स्ट रिएक्शन है इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, जिसको ईएसआर बोलते हैं। आप तो मुझे एक बात बता दो खटाखट से, जल्दी से एक बात बता दो, ये जो CWH ग्रुप होता है ये एक्टिवेटिंग ग्रुप है या फिर डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है? जल्दी से बताइए। CWH ग्रुप जो है वो एक्टिवेटिंग ग्रुप है या फिर डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है? जिन लोगों ने जीओसी अच्छे से पढ़ी है उन लोगों को पता होगा कि सर ये तो डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है, और अगर डीएक्टिवेटिंग है इसका मतलब सर ये तो मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप है। कौन सा है बेटा? मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप है, है ना? याद है तुम्हें? अरे भाई एक्टिवेटिंग डीएक्टिवेटिंग पता था ना, Carboxylic acid हो गया, aldehyde हो गया, ketone हो गया, सॉरी यहां CHO लिखना है ना मैं, CWH क्यों लिख रहे हैं, CHO है ना। चाहे aldehyde हो चाहे ketone हो, ये दोनों के दोनों ही डीएक्टिवेटिंग ग्रुप्स होते हैं, है ना, दोनों के दोनों ही डीएक्टिवेटिंग ग्रुप होते हैं, मतलब ये मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप होते हैं। तो आपकी जो इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन थी, है ना, उन सब में ये मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप की तरह काम करेंगे। एक ही साथ लिख देता हूं मैं सारे। लेट से Br2 FeBr3 के साथ रिएक्शन, एक रिएक्शन आपकी concentrated HNO3 plus concentrated H2SO4 के साथ रिएक्शन और एक कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 के साथ रिएक्शन, है ना। याद है ये रिएक्शंस तीन? ये फ्रिडल क्राफ्ट रिएक्शन शो नहीं करेगा बेटा। भाई हमने पढ़ा था ना कि जो डीएक्टिवेटिंग ग्रुप्स होते हैं वो फ्रिडल क्राफ्ट रिएक्शन शो नहीं करते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर मेटा पे बीआर लगेगा, ऑल राइट, यहां पर मेटा पर NO2 लगेगा, ऑल राइट, और यहां पर मेटा पर SO3H लगेगा। इसको हेलोजिनेशन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हेलोजिनेशन। इसको नाइट्रेशन कहा जाता है सर। इसको सल्फोनेशन कहा जाता है सर, ठीक है, this is known as sulphonation. क्या समझे हो आप बात को? तो ये तीनों चीज तो हम लोगों ने पहले ही पढ़ ली थी, बहुत बार हम लोग इन सारी चीजों के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं और हम चैप्टर के अब अंतिम पड़ाव पे पहुंच चुके हैं। कौन से पे? अंतिम पड़ाव पे पहुंच चुके हैं। अब हम लोग बात करने वाले हैं किसकी? Carboxylic acids की, ठीक है ना। Carboxylic acid क्या होते हैं, प्रिपरेशन कैसे होती है और उनकी Chemical reaction कैसी है, वो हम लोग बात करेंगे। देखो सबसे पहले स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं। जोश तो मुझे लग रहा है तुम्हारा ठंडा हो गया। हाँ, कोई लिख रहा हाउ इज द जोश, मुझे लग रहा है जोश तो ठंडा हो गया तुम्हारा। क्यों भाई, लटक लिए ना aldehyde ketone तक आते आते फुस। हाँ, मतलब ये तो आसान है कंपैरेटिवली, Carboxylic acid जो है वो इजी है, Carboxylic acid जो है वो आसान है कंपैरेटिवली, है ना, एज कंपेयर टू aldehyde और ketone, और छोटा भी है, है ना, छोटा भी है। चलो आओ, Carboxylic acid में कहता है जो बॉन्ड्स होते हैं वो वन प्लेन में लाई करते हैं। कैसे पता भैया? कार्बोक्सिलिक ग्रुप कौन सा होता है? C double bond O OH group होता है। ये देखिए यही तो होता है। और एक बात बताइए, एक बात बताइए, क्या इसमें कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 होता है? सर बिल्कुल होता है। और अगर ये sp2 हाइब्रिडाइज कार्बन है तो बेटा क्या ये ट्राइगोनल प्लेनर है? अरे बोल दे बेटा, क्या ये ट्राइगोनल प्लेनर है? और अगर ट्राइगोनल प्लेनर है तो बॉन्ड एंगल कितना होगा? 120 होगा। अब एक चीज और देख, यहां पर जो ऑक्सीजन है बेटा इसके पास लोन पेयर है, तो ये ऑक्सीजन इसके पास इस कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव है या नेगेटिव है, रेजोनेंस भी हो सकता है। आप इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी बना सकते हो, है ना। तो बेटा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में क्या होगा सर? इस पे नेगेटिव आएगा और यहां पर ओ इस पे पॉजिटिव आ जाएगा। इस तरह से आप इसकी हाइपर, सॉरी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना सकते हो। नेगेटिव चार्ज का पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस बड़े आराम से आप दिखा सकते हो। क्लियर?
बहुत ही बढ़िया बेटा, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अब इसमें जो काम की चीज है वो है मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, कि आप प्रिपरेशन कैसे कर सकते हो, कैसे आप Carboxylic acid को बना सकते हो, ठीक है। हाँ तो बेटा मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन जो है ना इसकी, उसमें बहुत सारी रिएक्शंस है, सात आठ रिएक्शन है मेरे हिसाब से मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन में इसकी, है ना। तो हम लोग क्यों ना इसको ब्रेक के बाद ही कर लें, क्यों भाई, फिर पूरा Carboxylic acid एक साथ ही निपटा देंगे। क्या कहते हो आप, आपका क्या कहना है, क्या इसको ब्रेक के बाद किया जाए? हाँ जी, ताकि ये एक साथ ही खत्म हो जाए पूरा पूरा, नहीं तो अभी बीच में Chemical reaction अलग, Physical properties अलग, और अगर साथ साथ करेंगे तो फिर ज्यादा लंबा हो जाएगा, एक साथ में ज्यादा लंबा हो जाएगा। कर लें, चलो ठीक है फिर, चलो ठीक है फिर एक छोटा सा प्यारा सा ब्रेक दे देते हैं आपको, है ना, एक ब्रेक दे देते हैं आपको। लो जी, पंद्रह मिनट का ब्रेक देने जा रहा हूं मैं आपको, बढ़िया ढंग से आप आइए, पंद्रह मिनट के बाद आप सब लोगों से वापस होगी मुलाकात, ठीक है। और पंद्रह मिनट में बेटा ये जो चैप्टर है इसके बाद हम लोग पूरा Carboxylic acid एक साथ खत्म कर देंगे, है ना। पंद्रह मिनट का देंगे भाई, हम भी कुछ खा पी लें, हैं। अब तुम अकेले खाओगे मतलब, तुम तो घर पे बढ़िया एकदम बैठे हो मस्त, है ना, मम्मी पापा ये ले आना, मम्मी वो ले आना, यहाँ कौन लेने आएगा भाई, हैं, थोड़ा हमें भी तो आराम चाहिए, ठीक है। चलो फिर ये वाला देखो आप, पंद्रह मिनट में हम लोग वापस मिलते हैं, फिर इसको खत्म करते हैं। All right.
हाँ जी, करें शुरुआत, करें वापस स्टार्ट करें, रेडी हैं आप लोग? हाँ भाई शुरू करें, आ जाओ फिर। प्रिपरेशन की बात करते हैं बेटा। सबसे पहले प्रिपरेशन की बात करेंगे। प्रिपरेशन की काफी सारी रिएक्शंस हम लोग पढ़ चुके हैं, है ना, और उसमें सबसे पहली रिएक्शन आती है, आ जाइए, फ्रॉम Oxidation of alcohols. देखो ये चीज मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, अगर आपने अल्कोहल लिया, वन डिग्री अल्कोहल आपने लिया है, है ना, वन डिग्री अल्कोहल लिया और आपने इसका Oxidation करवाना है, तो आपको जरूरत पड़ेगी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की। किसकी जरूरत पड़ेगी? स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की। ये जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा वो आपका क्या करेगा बेटा, इस वन डिग्री अल्कोहल को कन्वर्ट कर देगा किसमें, Carboxylic acid में, ठीक है ना। तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की सीरीज आपको लिखवा रखी है, कौन कौन से होते हैं ये हम लोगों ने पिछले वाले session में भी बात कर ली थी। From Oxidation of aldehyde and ketones, अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ा है ये तो, अरे बताओ अभी थोड़ी देर पहले ही तो पढ़ा है oxidation of aldehyde and ketones, आ, आज की क्लास में पढ़ा है ये तो। फिर उसके बाद फ्रॉम एल्काइल बेंजीन्स, देखना जी ये वाली रिएक्शन देखना बेटा, फ्रॉम एल्काइल बेंजीन्स, ये वाली रिएक्शन बड़ी इंपॉर्टेंट है। सुनो, जैसे मान लो आपने ले रखा है ये चीज, ये है एल्काइल बेंजीन, एक एल्काइल ग्रुप लगा हुआ है बेंजीन के ऊपर, ठीक है ना। आपको क्या करना है, इसकी, इसका Oxidation करवाना है, बहुत जबरदस्त Oxidation है ना, बेसिक मीडियम में आपने इसको हीट कर दिया। तो होता क्या है, यहां पर जितनी भी बड़ी एल्काइल की चेन है, चाहे कितना भी बड़ा ग्रुप लगा हो, वो सारा का सारा Carboxylic acid में कन्वर्ट हो जाता है ना। आपको एसिडिफिकेशन करवाना पड़ेगा, CWH बन जाएगा, चाहे कार्बन की चेन कितनी ही बड़ी हो, कितनी ही बड़ी कार्बन की चेन हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता बेटा, इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। जैसे मान लो तीन कार्बन की चेन है, ठीक है, तीन कार्बन है, है ना, और आपने ये सारी चीज करवा दी और सेकंड स्टेप में H प्लस डाल दिया, तो आपकी ये जो पूरी की पूरी कार्बन चेन है, ये जो पूरी की पूरी कार्बन चेन है, ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, ये पूरी की पूरी कार्बन चेन कन्वर्ट हो जाएगी CWH में। आपको नंबर से नहीं पता लगता है ना कितने कार्बन है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सिर्फ जो कंडीशन है रिक्वायर्ड वो ये है कि जो पहला कार्बन है बेटा, इस कार्बन के पास एटलीस्ट वन हाइड्रोजन होना जरूरी है। जैसे अगर मान लो आपने ये वाली रिएक्शन करवानी हो, अगर ये वाली रिएक्शन करवानी हो तो ये चीज पॉसिबल नहीं है, ठीक है, तो ये चीज पॉसिबल नहीं है। मेरी बात समझ में आई आपको? क्यों? क्योंकि इस कार्बन के पास कोई हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं है, इस कार्बन के पास कोई हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, क्लियर है। तो जब कोई हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं है तब इसका Oxidation नहीं हो सकता। इसके अलावा अगर इस डायरेक्ट इस अटैच कार्बन के पास हाइड्रोजन है तो उसके Oxidation से Carboxylic acid बन जाएगा, इररिस्पेक्टिव ऑफ द लेंथ, है ना, लेंथ से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन टर्शियरी ग्रुप का Oxidation नहीं होता। यही चीज इसमें लिखी हुई है। मान लो एक से ज्यादा चेन भी है ना, एक से ज्यादा चेन भी है, उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेट से ऐसे लिखा हुआ है C S three C S three, और अगर आप इसका Oxidation करवाओगे ना तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ऊपर वाला सी एस थ्री भी ऑक्सीडाइज हो जाएगा सी डब्ल्यू एच में, और नीचे वाला सी एस थ्री भी सी डब्ल्यू एच में ऑक्सीडाइज हो जाएगा। ये कहने का मतलब है। मेरी बात समझ में आई आपको? हाँ जी बताइए जरा, जल्दी बोलिए, क्या ये बात सही है? जैसे ये वाला क्वेश्चन देखो, एम्स का क्वेश्चन है, 2017 का क्वेश्चन है, यहां पर सी एस थ्री है, सी डब्ल्यू एच में कन्वर्ट हो जाएगा, यहां पर ये वाला ग्रुप है, सी डब्ल्यू एच में कन्वर्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर एक, खत्म। आपको चेक ही नहीं करना है कि कार्बन चेन की लेंथ कितनी है कितनी नहीं है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कार्बन की लेंथ से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं और अगले प्रिपरेशन की बात करते हैं, फ्रॉम नाइट्राइल्स एंड साइनाइड्स। एक बात याद रखना, नाइट्राइल होता है आरसीएन, इसका आपने हाइड्रोलिसिस करवाया है ना, एसिडिक या फिर बेसिक मीडियम में आप इसका हाइड्रोलिसिस करवा सकते हो।
तो नाइट्राइल के हाइड्रोलिसिस से बनता है बेटा अमाइड। क्या बनता है? अमाइड। ये क्या है? अमाइड। ये क्या है? नाइट्राइल। ठीक। और जो आपका अमाइड है बेटा, इसका भी फर्दर अगर आप हाइड्रोलिसिस करवाओगे, अगर आप इसका फर्दर हाइड्रोलिसिस करवाओगे तो इसके फर्दर हाइड्रोलिसिस से बनता है Carboxylic acid. क्या बनता है? C double bond O H, carboxylic acid, carboxylic acid. लेकिन अगर मान लो क्वेश्चन में, क्वेश्चन में ऐसा बोला है partial hydrolysis of nitrile, partial hydrolysis, तो बेटा नाइट्राइल से अमाइड बनता है पार्शियल हाइड्रोलिसिस में। क्या होता है यहां तक? सिर्फ पार्शियल हाइड्रोलिसिस से। और अगर मान लो क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा हुआ, कुछ नहीं लिखा हुआ या फिर लिखा है कंप्लीट हाइड्रोलिसिस, तो आपको आरसीएन को डायरेक्ट कन्वर्ट करना है किसमें? Carboxylic acid में। This is your complete hydrolysis. अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा हुआ तो क्या मानोगे, जल्दी बताओ। अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा हुआ तो क्या मानोगे, जल्दी बताओ। हाँ भाई, अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा हुआ तो क्या मानोगे, कंप्लीट हाइड्रोलिसिस या फिर पार्शियल? बेटा कुछ ना लिखा हुआ हो तो हमेशा आपको कंप्लीट हाइड्रोलिसिस मान के करना है। जैसे मान लो क्वेश्चन ऐसे लिखा हुआ है डायरेक्ट, है ना, ऐसे लिखा हुआ है C S three C H two C N, है ना, और ऐसे लिख दिया H three O plus hydrolysis. कुछ नहीं लिखा गया क्वेश्चन में, कुछ भी नहीं बोल रखा उसने, कुछ भी नहीं बोल रखा, तो हमेशा आपको कंप्लीट हाइड्रोलिसिस मानना है, ठीक है ना। और कंप्लीट हाइड्रोलिसिस में जो आपका सी एन ग्रुप होता है, जो आपका सी एन ग्रुप होता है बेटा किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? cw में, सिंपल, है ना। ये वाला जो सी एन ग्रुप है ये डायरेक्ट किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? cw में, खत्म। ये देखो जरा, बेंजोइक एसिड बन जाएगा, ठीक है। कुछ ना लिखा हुआ हो तो कंप्लीट हाइड्रोलिसिस मान के चलना होता है। अगली रिएक्शन है फ्रॉम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, है ना। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से भी आप Carboxylic acid बना सकते हो। कैसे बना सकते हो देखना जी, आपको क्या करना है बेटा, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट आरएमजीएक्स होता है, बोलिए होता है, और इसकी रिएक्शन करवानी है कार्बन डाइऑक्साइड के साथ। कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव, ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव, आर माइनस का अटैक होगा कार्बन पे, ये वाला पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, बस सिंपल, इतना सा है। आपका ग्रिग्नार्ड रिएजेंट रिएक्ट करेगा किसके साथ? Carboxylic acid के साथ। R C double bond O O minus MgX बनेगा, और अगले स्टेप में इसका हाइड्रोलिसिस करवा देना है। ओ माइनस के पास H प्लस दे दो, इधर OH दे दो, ये रहा जी carboxylic acid plus MgXOH। अब इस रिएक्शन की पता है सबसे अच्छी बात क्या है? सबसे अच्छी बात यह है कि यहां पर आपकी जो मर्जी है वो वाला आर ग्रुप ले सकते हो। आपको एक कार्बन वाला लेना है, दो कार्बन वाला लेना है, पांच कार्बन वाला लेना है, एलिफेटिक लेना है, एरोमेटिक लेना है, जो आपकी श्रद्धा हो वो वाला ले लो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। आपका Carboxylic acid मिल जाएगा जो आपकी मर्जी हो उस तरह का, है ना। तो ये वाली रिएक्शन वहां पर काम में आती है।
क्लियर? हाँ जी, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट अगली रिएक्शन है, जैसे ये वाला देखो एग्जांपल, ये वाला एग्जांपल देखो, इसमें क्या प्रोडक्ट बनेगा बताइए, देखें फटाफट। हाँ हाँ, ये वाला क्या प्रोडक्ट बनेगा जल्दी बताओ, इस रिएक्शन में क्या प्रोडक्ट बनेगा जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, क्या प्रोडक्ट बनेगा। सिंपल देखो, ये कार्बन, ये CO2 है ना, CO2 ऐसा है बेटा, ये रहा CO2 आपका, यस, ये रहा बेटा CO2, carbon पे पार्शियल पॉजिटिव, ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव, और यहाँ आर माइनस, इसका डायरेक्ट इस पे अटैक होगा, ये वाला पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। ये लो, इस पे क्या लग जाएगा, C double bond O O H लग जाएगा। कौन से ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर बी में है, खत्म। ठीक है, कौन से साल में आया? एआईपीएमटी 2002 का क्वेश्चन है। अगली रिएक्शन देखते हैं, next reaction from acyl halide and anhydrides. Acyl halide and anhydrides, देखो असाइल हैलाइड क्या होता है, असाइल हैलाइड ये रहा R C double bond O C L, ठीक है, इसका आपको हाइड्रोलिसिस करवाना है। आप इसका डायरेक्ट हाइड्रोलिसिस भी करवा सकते हो, आप इसका बेसिक मीडियम में हाइड्रोलिसिस भी करवा सकते हो, है ना। कौन से मीडियम में? बेसिक मीडियम में। बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है। देखो करना क्या आपको बताऊं, करना क्या, देखो इस वाले बॉन्ड को तोड़ना है, वाटर लेना है ना, तो OH और H ऐसे जोड़ देना है, बस बन गया प्रोडक्ट। देख रहे हो, बन गया प्रोडक्ट। क्या बना इधर से? R C double bond O C L, R C double bond O O H. अगर आपने बेसिक मीडियम लिया है तो सबसे पहले Carboxylic acid बनेगा, बट क्योंकि मीडियम बेसिक था तो सॉल्ट बनेगा, आपको अलग से H plus डालना पड़ेगा, बनेगा इसमें भी Carboxylic acid ही, R C double bond O H, बस। समझ में आई क्या बात? अरे बोलो ना यार, क्या ये चीज समझ में आई है ना? R C O C L water के साथ रिएक्शन हुई, हाइड्रोलिसिस करवा दिया, C और Cl के बीच बॉन्ड तोड़ना है, इधर OH लिख दो, इधर H लिख दो, और बेसिक मीडियम में लोगे तब भी आपकी रिएक्शन हो जाएगी, लेकिन उसको एसिडिफिकेशन अलग से करवाना पड़ेगा, बस फर्क इतना सा है, ठीक है। अच्छा, अगर आपने RCOCl की जगह आपने एनहाइड्राइड ले लिया ना, जैसे मान लो एनहाइड्राइड क्या होता है बेटा, एनहाइड्राइड ये होता है C double bond O O C double bond O R, और इसका आपने हाइड्रोलिसिस करवा दिया, ठीक है। तो यहां पर भी आपको सेम ही काम करना है, यहां पर भी आपको सेम ही काम करना है। लेट से CO के आसपास वाला जो बॉन्ड है ना उसको तोड़ दो, यहां H लिख देना, यहां OH लिख देना। देखो इधर से Carboxylic acid बन गया कौन सा, R C double bond O O H, और इधर से कौन सा Carboxylic acid बनेगा, R C double bond O O H. ये देखो जरा, बात आपको समझ में आ रही है, बहुत ही आसान सी रिएक्शन है, ये दोनों ही रिएक्शन बहुत ईजी है, है ना। C six H five C double bond O O C double bond O C S three. मान लो ये वाला Carboxylic acid दिया आपको, है ना, कार्बोक्सिलिक एनहाइड्राइड दिया है और इसका आपको हाइड्रोलिसिस करवाने को बोला गया। तो क्या करोगे आप, है ना, क्या करोगे आप, ये वाला बॉन्ड तोड़ा मान लो, एच, एच इधर लिखा, ओ एच इधर लिखा, तो इधर से कौन सा Carboxylic acid बना है बेटा, C six H five, C six H five, जल्दी बोलो, C double bond O H बना, और इधर से कौन सा बना, C H three C double bond O H, है ना। तो दोनों साइड से ही आपको Carboxylic acid के दो मोल मिल जाएँगे। समझ में आ रही मेरी बात? क्लास कितनी बजे तक चलेगी बेटा? क्लास अब ज्यादा लंबी नहीं चलेगी, है ना, ये प्रिपरेशन खत्म हो जाएगी, प्रिपरेशन के बाद हम लोग प्रॉपर्टीज देखेंगे और प्रॉपर्टीज के बाद आ, क्लास खत्म। एस्टर, ओ भाई एस्टर, एस्टर का हाइड्रोलिसिस तो उल्टी रिएक्शन हमने पढ़ी है, एस्टिफिकेशन पढ़ी है, हमें उसका ऑपोजिट करना है। सुनो देखो कैसे करेंगे। यह है आपका ester, let's say this is your ester, इसका आपको हाइड्रोलिसिस करवाना है, ठीक है। तो क्या होगा, क्या होगा, सुनो सुनिए, Carboxylic acid बनेगा एक तो, और एक अल्कोहल बनेगा। क्या क्या बनेगा? एक Carboxylic acid और एक अल्कोहल। याद करो एस्टिफिकेशन रिएक्शन, एस्टिफिकेशन में हम लोग कहते थे जब Carboxylic acid अल्कोहल के साथ रिएक्ट करता है तो एस्टर प्लस वाटर बनता है, ये जस्ट इसका ऑपोजिट है, है ना। लेकिन ये ध्यान रखना कि भैया जब वाटर बनता था तो OH ग्रुप कहां से जाता था? Carboxylic acid से जाता था, है ना। OH ग्रुप कहां से जाता था? Carboxylic acid से जाता था। और H कहां से जाता था? ये हम लोगों ने लास्ट क्लास में बात करी थी। ये वाला बॉन्ड तोड़ना, इधर OH और इधर H जोड़ देना, R C double bond O H R dash O H, carboxylic acid बन जाएगा और साथ में एस्टर बन जाएगा। और यही रिएक्शन आप बेसिक मीडियम में भी करवा सकते हो, सेम ये रिएक्शन है ना, आप इसका हाइड्रोलिसिस बेसिक मीडियम में भी करवा सकते हो। लेकिन, लेकिन वापस से मैंने जैसा आपसे कहा ना कि पहले तो आर सी ओ माइनस बनेगा, आर ओ एस तो यहीं पे बन जाएगा, बट क्योंकि एसिड है, बेसिक मीडियम ले रखा है, तो पहले सॉल्ट बनेगा, आपको इस सॉल्ट का अलग से एसिडिफिकेशन करवाना पड़ेगा, तब जाके आपको Carboxylic acid मिलने वाला है, ठीक है ना। ये वाली जो रिएक्शन है ना, ये वाली रिएक्शन जहां पर आपने Carboxylic acid का हाइड्रोलिसिस करवाया है बेसिक मीडियम में, इसको सेपोनिफिकेशन बोला जाता है। क्या बोला जाता है जनाब? सेपोनिफिकेशन रिएक्शन, ठीक है जी। क्या बोला जाता है मुन्ना? सेपोनिफिकेशन रिएक्शन, ठीक है। इस बात को आप याद रखें बस थोड़ा सा।
ठीक है, अरे समझ में आई क्या बात? This is known as saponification, just opposite reaction है उसकी। फिर आता है trihalogen derivatives of hydrocarbons. Trihalogen derivative का मतलब क्या होता है, सुनना देखो, जैसे ये लिखा है C H three C H three, मैंने इसका क्या किया, क्लोरिनेशन करवा दिया in the presence of H nu. एक हाइड्रोजन हटेगा, हाइड्रोजन हटेगा, उसकी जगह क्लोरीन लग जाएगा। मैंने एक बार फिर, मेरा मन नहीं माना, मैंने कहा एक बार और हाइड्रोलिसिस करो, तो फिर एक और हाइड्रोजन हटेगा, उसकी जगह एक और हेलोजन लग जाएगा। अभी भी मेरा मन नहीं मान रहा, मैंने कहा भाई इसका एक बार हाइड्रोलिसिस करो, ठीक है ना, एक बार और करो हाइड्रोलिसिस, सॉरी हेलोजिनेशन, तो ये बन गया ट्राई हेलोजन डेरिवेटिव, है ना। ट्राई हेलोजन डेरिवेटिव का मतलब है तीन हेलोजन आ जाएँगे, तीन हाइड्रोजन हटके तीन हेलोजन आ जाएँगे। ये देखो, this is your trihalogen derivative. अब क्या करो, इसका हाइड्रोलिसिस करवा दो। क्या करो, हाइड्रोलिसिस। मुन्ना हाइड्रोलिसिस में क्या होता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हम लोग पढ़ के आए हैं पिछली क्लास में। तो यहां पर Cl group हटेगा और Cl group हटके क्या लग जाएगा, Cl group हटके क्या लग जाएगा, OH हट जाएगा, O लग, OH, OH, OH। हमने आज ही बात करी कि भाई एक कार्बन पे दो OH ग्रुप स्टेबल नहीं होते, यहां तो एक ही कार्बन पे बेटा तीन तीन OH ग्रुप आ गए, तो यहां से होगा क्या, एक वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा। क्या होगा, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा। जैसे वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकला, यहां पे आ गया double bond CH3 C double bond O OH। ये देखो जी Carboxylic acid आपके सामने है। बताइए क्लियर, समझ में आई क्या बात, है ना। This is trihalogen derivative of hydrocarbon. आप तीन हाइड्रोजन हटा के आप, आप डेरिवेटिव बनाओ, उसका हाइड्रोलिसिस करवा दो, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकाल दो, खत्म हो जाएगी कहानी, है ना। ठीक है, अगला मेथड है from oxidation of alkenes. Oxidation of alkenes, ये आप लोगों ने पढ़ा होगा हाइड्रोकार्बन चैप्टर में। देखो क्या होता है Oxidation ऑफ एल्कीन में और कैसे बनाया जाता है। जैसे मान लो ये वाली आपने एल्कीन ले रखी है, ठीक है, ये वाली आपने एल्कीन ले रखी है बेटा, इसका Oxidation मैं किसकी प्रेजेंस में करवाऊं, अगर आपको याद हो तो, अगर आपको याद है तो बताइए इसका Oxidation किसकी प्रेजेंस में करवाएं। हाँ जी, पता है किसी को Oxidation? भाई स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेना होता है यार, इसमें क्या करना होता है हमें, एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेना होता है, है ना। जैसे मान लो मैंने KMnO4 ले रखा है, बेसिक मीडियम में हीट करवा दिया और फिर उसके बाद उसका हाइड्रोलिसिस करवा दिया। इधर सुनो, इधर सुनो, इधर सुनो, हाँ KMnO4 लेना है। देखो इधर, इधर देखो, इधर हो, होता क्या है इस रिएक्शन में, ये वाला बॉन्ड तोड़ना है, एक ऑक्सीजन इधर एक ऑक्सीजन जोड़ना है, ठीक है ना। जैसे आपने दोनों साइड ऑक्सीजन जोड़ा, क्या बन गया इधर से बेटा, इधर से बना C S three C H O और उधर से भी बना C S three C H O. लेकिन आपको पता है कि जो KMnO4 है ये C S three C H O को भी फर्दर ऑक्सीडाइज कर सकता है, किसमें कन्वर्ट कर देगा, C S three C double bond O O H में, बस दो मोल बन जाएँगे। तो अगर आपका aldehyde बनता है तो उस aldehyde को फर्दर ऑक्सीडाइज कर दो किसमें, Carboxylic acid में। ये इस क्वेश्चन को करने का डायरेक्ट मेथड है। मेरी बात आपको समझ में आई? एक और एग्जांपल देता हूं, देखो एक और एग्जांपल लिखते हैं। जैसे मान लो आपके पास ये वाली एल्कीन होती, लेट से आपके पास ये वाली एल्कीन होती है, सुनना, और इसका Oxidation करवाया होता आपसे, ठीक है, इसका Oxidation करवाया होता, देखो होगा क्या, आपको क्या करना है, ये वाला बॉन्ड तोड़ना है, एक ऑक्सीजन इधर एक ऑक्सीजन इधर जोड़ना है, जोड़ दिया। इधर से क्या बना, इधर से बना sir C S three C double bond O C S three, यही बना, अरे बताओ। और इधर से क्या बना, C H three C double bond O H, इधर से ये बना। अब होगा क्या, अब होगा क्या, ये वाला जो आपका ketone है, ketone का फर्दर Oxidation नहीं होता, तो ketone को तो रखना है एज it is. और अगर आपका aldehyde बना है, ये देखो ये aldehyde बना है ना, इस aldehyde को कर देना है इसमें कन्वर्ट, Carboxylic acid में कन्वर्ट। ये ऐसे क्वेश्चंस को करने का डायरेक्ट मेथड है। मेरी बात समझे हो तुम? ऐसे क्वेश्चंस को करने का डायरेक्ट मेथड है। क्या करना है, पाई बॉन्ड तोड़ो, दोनों साइड ऑक्सीजन ऑक्सीजन जोड़ो, जैसे आप लोगों ने ओजोनोलिसिस किया है, है ना, हाँ ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस कह सकते हो एक तरह से, है ना, ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस कह सकते हो। जैसे आप लोगों ने दोनों साइड ऑक्सीजन ऑक्सीजन लिखा और फिर उसके बाद अगर aldehyde बना तो Carboxylic acid बना दो, और अगर आपका ketone बना तो उसको एज it is वैसे रख दो, जैसा कि, जैसा कि ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस में होता है। ठीक है, समझ में आई मेरी बात? तो ये बिल्कुल सिमिलर उसी के रिएक्शन है। तो ये खत्म हो गया आपका preparation ऑफ Carboxylic acid. अब हम लोग बात कर लेते हैं किसकी, physical properties of carboxylic acid. बहुत आसान है Physical properties की। अगर मैं बॉइलिंग पॉइंट की बात करूँ तो इतनी बार हम लोग बात कर चुके हैं बॉइलिंग पॉइंट पे कि भाई बॉइलिंग पॉइंट जो होता है it is directly proportional to intermolecular forces, है ना। और जो Carboxylic acid होता है, यहां पर इंटरमोलिकुलर फोर्सेस कौन से होते हैं, Carboxylic acid के दो मॉलिक्यूल के बीच। अगर मैं वेपर फेज की बात करूँ ना तो देखो बहुत जबरदस्त हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है Carboxylic acid में। वेपर फेज में अगर आप देखोगे ना तो बहुत ही भयंकर, बहुत ही जबरदस्त हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। देखो ये ऑक्सीजन इस H के साथ, ये वाला H इस ऑक्सीजन के साथ डाइमर बना लेता है। क्या बना लेता है? डाइमर बना लेता है इन वेपर फेज।
तो देख रहे हो आप कितनी जबरदस्त हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है ना, और क्योंकि बहुत जबरदस्त हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है इसी वजह से Carboxylic acid का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो अल्कोहल से भी ज्यादा होता है, क्योंकि इसमें इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग बहुत ही जबरदस्त है, है ना। तो अगर आप बॉइलिंग पॉइंट की बात करोगे ना, तो हम लोगों ने ये चीज लिखी भी थी कि भाई Carboxylic acids का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है, है ना, वो सबसे ज्यादा होता है, यस। और इसके बाद कौन आता है, जैसे हम लोगों ने बात किया था अल्कोहल आता है, है ना। इसके बाद आप aldehyde ketone लिखोगे। इसके बाद कौन आता है बेटा, aldehyde ketone. और हाइड्रोकार्बन्स होते हैं उनका बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम होता है, है ना, उनका बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम होता है, है ना। तो ये एक छोटी सी सीरीज है, है ना। तो आप इसको, हालांकि इसको एक्सप्लेन कर सकते हो आप, ऑलराइट, इसको आप एक्सप्लेन कर सकते हो ऐसा होने का रीजन क्या है। यहां पर बहुत जबरदस्त स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग, हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहां पर भी है, यहां एच बॉन्डिंग नहीं है लेकिन बहुत तगड़ा polar polar dipole dipole force of attraction present है। हाइड्रोकार्बन तो बेचारा नॉन पोलर होता है, है ना, और नॉन पोलर में तो क्या होती है, आ, वो आपका वैंडरवॉल फोर्सेस प्रेजेंट होते हैं। यस, वैंडरवॉल फोर्सेस जो होते हैं वो बहुत ही वीक होते हैं, इस वजह से उसका बॉइलिंग पॉइंट भी सबसे कम हो जाएगा, ठीक है। अगर सॉल्युबिलिटी की बात करें तो क्या Carboxylic acid वाटर में सॉल्युबल होगा? हाँ जी, क्या Carboxylic acid वाटर में सॉल्युबल होगा? क्या लगता है आप लोगों को, क्या लगता है सर Carboxylic acid वाटर में सॉल्युबल होगा? क्यों होगा? क्योंकि सर ये वाटर के साथ बड़े प्यार से एच बॉन्डिंग कर सकता है, कर सकता है ना। अरे यार वाटर के साथ अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेगा इसका मतलब सॉल्युबल है, सॉल्युबल इन वाटर है कि नहीं। और एक बात मुझे और बताओ, अगर ये वाला एल्काइल ग्रुप बढ़ेगा ना, एल्काइल ग्रुप जितना बड़ा होगा, एल्काइल ग्रुप जितना बड़ा होगा, क्या मैं ऐसे कह सकता हूं सॉल्युबिलिटी उतनी कम होगी? हाँ ना बोलो ना यार, एल्काइल ग्रुप जितना बड़ा होगा क्या सॉल्युबिलिटी उतनी ही कम होगी? होगी कि नहीं होगी? यस। क्यों? क्योंकि सर ये जो एल्काइल ग्रुप होता है ना सर, इसको पानी से डर लगता है सर। क्या होता है इसको सर? इसको तो पानी से डर लगता है सर, ये तो हाइड्रोफोबिक होता है ना यार। क्या होता है? अरे मुन्ना ये हाइड्रोफोबिक होता है यार, इसको पानी से डर लग सकता है। इस वजह से जितना बड़ा आपका आर ग्रुप होगा, जितना बड़ा आपका एल्काइल ग्रुप होगा, सॉल्युबिलिटी उतनी ही कम होती जाएगी। हाइड्रोफोबिक बढ़ने के साथ साथ सॉल्युबिलिटी हमेशा डिक्रीज करती है। इस बात को आप हमेशा याद रखेंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया बेटा, वेरी गुड। तो ये दो Physical properties की हम लोगों ने बात कर ली। अब इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं और बात करते हैं डायरेक्ट किसकी, chemical reactions of carboxylic acids. हाँ, Carboxylic acid नहीं ना आता भाई, वो भी तुम्हारी तरह ही है, है ना, वो भी तुम्हारी तरह ही है। तुम में से भी कई लोग होंगे हाइड्रोफोबिक। Chemical reactions. अच्छा एक क्वेश्चन है, देखते हैं। Carboxylic acids have higher boiling point than aldehydes, ketones and even alcohols of comparable molecular mass. क्यों होता है ऐसा?
क्यों होता है ऐसा? Formation of intramolecular H bonding, formation of intermolecular H bonding. हाँ भाई, formation of carboxylate and more extensive association. अरे कर लोगे ना यार, बोलो ना यार। इंटरमोलिकुलर एच बॉन्डिंग बहुत जबरदस्त होती है Carboxylic acids में। इंटरमोलिकुलर, इंट्रा थोड़ी ना होती है, इंटरमोलिकुलर एच बॉन्डिंग की वजह से, इंटरमोलिकुलर एच बॉन्डिंग की वजह से इनका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो बहुत ही ज्यादा होता है। ठीक है, तो अब हम लोग Chemical Properties पढ़ रहे हैं बेटा, है ना। ये तो Physical Properties का कोई क्वेश्चन आ गया इधर। हम लोग अब बात करने वाले हैं किसकी? Chemical properties of carboxylic acids. ठीक है, हाँ, Chemical Properties की बात करते हैं। और Chemical Properties में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ऐसे रिएक्शंस की, उन रिएक्शंस की जिसमें ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड टूटता है, है ना। कौन सी रिएक्शंस? जिसमें ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड टूटता है। और ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड टूटने वाली सबसे पहली रिएक्शन है acidic nature of carboxylic acids, है ना, acidic nature of carboxylic acids. देखो आप सब लोगों को पता है कि carboxylic acid acidic in nature होता है भाई, ऑब्वियस सी बात है, जब नाम ही लगा दिया आपने Carboxylic acid. अगर मैं इसकी सोडियम मेटल के साथ रिएक्शन करूं तो सर ये क्या करेगा, H plus release कर देगा, sodium carboxylate plus hydrogen gas release होगी, है ना, H2 बाहर जाएगा। अगर मान लो आपने इसकी रिएक्शन NaOH के साथ करवा दी तो इसको NaOH के साथ रिएक्ट करने में भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना, H plus यहां से बाहर निकलेगा, O minus Na plus और साथ में पानी बनेगा। अरे बोलिए क्या मैं सही लिख रहा हूं? अगर मान लो आप इसकी रिएक्शन NaNH2 के साथ करवा दो तब भी इसको कोई दिक्कत नहीं है ना, NH2 minus यहां से H plus बाहर निकालेगा, लो जी ये रहा आपका सोडियम कार्बोक्सिलेट और साथ में अमोनिया बाहर चला जाएगा। अरे बोलो ना यार। और अगर मान लो आप इसकी रिएक्शन सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ करवा दो, है ना, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट भी बोला जाता है इसको। अगर इसके साथ भी इसकी रिएक्शन करवाओगे तो क्योंकि ये बहुत जबरदस्त एसिड होता है, ये यहां से CO2 gas को बाहर निकालेगा and this CO2 gas turns lime water milky. तो इसको आप Carboxylic acid के टेस्ट की फॉर्म में भी यूज कर सकते हो, है ना, लिख सकते हो ना, ये आप टेस्ट के लिए भी यूज हो सकता है, टेस्ट फॉर Carboxylic acid, है ना, कि जो गिवन कंपाउंड है वो Carboxylic acid है या फिर नहीं है। आप क्या करो, सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन करवाओ, एक गैस रिलीज होगी और वो जो गैस है उसको आप लाइम वाटर में से पास करवाओ। अगर वो लाइम वाटर को मिल्की कर देता है, इसका मतलब वो गैस CO2 थी और वो जो सब्सटेंस रहा होगा वो कैसा रहा होगा, Carboxylic acid रहा होगा। क्या मेरी बात सही है? हाँ जी, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। अब एक चीज और देखो, हम लोगों ने तो ऐसे भी पढ़ा है ना, हम लोगों ने तो ऐसे भी पढ़ा है कि भैया जो एसिडिक नेचर होती है, क्या होता है, जो एसिडिक नेचर होता है it is directly proportional to stability of conjugate base, ऐसा पढ़ा है ना हम लोगों ने।
अरे बोलो, Carboxylic acid जो होते हैं या फिर कोई भी एसिड हो, एसिडिक स्ट्रेंथ कितनी ज्यादा होगी किस पे डिपेंड करेगा कि उसका कॉन्जुगेट बेस कितना ज्यादा स्टेबल है। और सर कॉन्जुगेट बेस कब ज्यादा स्टेबल होता है? जब उसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा हो, और जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा होगा उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ उतनी ही ज्यादा हो जाती है। मेरी बात समझ में आई आपको? अरे बोलो, आई कि नहीं आई, है ना? तो अगर मैं Carboxylic acid की बात करूं ना, तो ये Carboxylic acid का जो कॉन्जुगेट बेस होता है ना, H प्लस देखो हटा के देखते हैं, इसका कॉन्जुगेट बेस यही बनेगा R C double bond O minus, यही तो है कॉन्जुगेट बेस। और बेटा कॉन्जुगेट बेस देखो बहुत ही जबरदस्त स्टेबल है, नेगेटिव चार्ज पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस में है। अगर आप देखोगे तो दोनों जो इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं, क्या वो दोनों इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं? क्या वो दोनों एक जैसी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं? देखना जरा गौर से, क्या वो दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर एक जैसी हैं, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं? और जब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स इक्विवेलेंट होती है तो हम लोग कहते हैं एक्सटेंट ऑफ रेजोनेंस बहुत ही जबरदस्त होता है। तो Carboxylic acids का कॉन्जुगेट बेस बहुत जबरदस्त स्टेबल है, दैट्स वाई इनकी एसिडिक स्ट्रेंथ भी बहुत ही ज्यादा होती है, बहुत हाईली एसिडिक होते हैं। कोई दिक्कत इसमें? यस। अरे देखो ना, दोनों एक जैसी तो है, कोई कह रहा है कैसे? अरे भाई मेरी आंखों से देखो मुन्ना, मेरी आंखों से देखो, एक जैसी तो है, इक्वल है ना, इक्विवेलेंट। हाँ, इनका इक्वल कंट्रीब्यूशन होगा in resonance hybrid, equal contribution है, इसका मतलब ये आ, आपका रेजोनेंस हाइब्रिड में इक्वल कंट्रीब्यूशन है, एक्सटेंट ऑफ रेजोनेंस बहुत हाई होगा, रेजोनेंस एनर्जी की वैल्यू बहुत ही हाई होगी। ठीक है, very good very good very good very good, बहुत बढ़िया बेटा। अब देखो एक क्वेश्चन आया है कि which of the following will not be soluble in sodium hydrogen carbonate. कौन सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट में सॉल्युबल नहीं होगा? देखो जो स्ट्रॉन्ग एसिड्स होते हैं ना, वो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ रिएक्ट कर लेते हैं, बेंजोइक एसिड रिएक्ट कर लेगा, सल्फोनिक एसिड तो और जबरदस्त एसिड होता है। टू फोर सिक्स ट्राइनाइट्रोफिनॉल, देखो ये होता है टू फोर सिक्स ट्राइनाइट्रोफिनॉल, ये होता है, है ना। और एक होता है ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल। इन दोनों में से ये जो ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल है, इन दोनों में से ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल ये वाला ज्यादा एसिडिक है, ये वाला कम एसिडिक है, है ना। तो जो ज्यादा एसिडिक होता है वो सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्ट करता है, तो ये तो कर लेगा, लेकिन ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल जो है क्योंकि उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ काफी कम है इन सबके कंपैरिजन में, इसी वजह से ये सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्ट नहीं कर पाता। ठीक है ना, इस बात का ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है बेटा इस केस में। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? हाँ जी, क्या यहां तक ठीक है? और एक चीज और समझो, Carboxylic acid की एसिडिक स्ट्रेंथ जो है वो हम लोगों ने जीओसी में भी पढ़ी है। अरे बोलो ना, Carboxylic acids की, Carboxylic acids की एसिडिक स्ट्रेंथ हम लोगों ने पढ़ी है ना जीओसी चैप्टर में। अरे हाँ ना बोलो भाई, अरे जीओसी में पढ़ा है ना तुम लोगों ने। जैसे मान लो ये वाला Carboxylic acid दे रखा है cw H, है ना, और एक मान लो Carboxylic acid ये दे रखा है cw H के साथ यहाँ सी एस थ्री लगा है, ठीक है, और एक यहाँ cw H के साथ लेट से ओ एच लगा है, और एक cw H के साथ यहाँ एन ओ टू ग्रुप लगा है, ठीक है, cw H के साथ एन ओ टू ग्रुप लगा है। यस, तो बताइए जैसे अगर इसमें आपसे एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर पूछे ए बी सी डी, बताइए कौन सबसे ज्यादा एसिडिक होगा? अरे भैया बता सकते हो ना, है भाई, अरे बता सकते हो ना। कोई कह रहा है sir acidic strength conjugate base पे कैसे डिपेंड करती है? महाराज आप जीओसी पढ़िए जाके सबसे पहले। देखो ये C S three electron donating group है, प्लस एच इफेक्ट शो करता है, एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करेगा। ये OH ग्रुप देखो, ये तो बहुत ही जबरदस्त इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होता है, ये तो एसिडिक स्ट्रेंथ को और डिक्रीज करेगा, रेजोनेंस इलेक्ट्रॉन दे रहा है। यहाँ NO2 electron खींच रहा है भाई जबरदस्त तरीके से, इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर रहा है, और जितना तगड़ा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा होता है एसिडिक स्ट्रेंथ उतनी ही ज्यादा होती है। तो सबसे ज्यादा एसिडिक कौन होगा बेटा? डी होगा, फिर सी आएगा, फिर बी आएगा, नहीं डी के बाद ए आएगा, डी के बाद ए आएगा, फिर उसके बाद बी आएगा, और सबसे कम सी होगा, क्योंकि सी में सबसे अच्छा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा है, ठीक है। अरे डी के बाद सी कैसे आएगा भाई? सी तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होता है यार, डोनेटिंग तो एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करता है, है ना। यहां पर कोई डोनेटिंग नहीं लगा हुआ, इसी वजह से इसका एसिडिक स्ट्रेंथ इन दोनों से ज्यादा होगा। नोट्स नहीं बनाने अभी, अरे क्या बात कर रहे हो यार, अरे नोट्स थोड़ी ना बनाने साथ साथ, नोट्स नहीं बनाने इस समय, नोट्स बनाने का टाइम नहीं है। ये क्लास खत्म होने के बाद आपको इसके नोट्स मिल जाएंगे, है ना, वो जो नोट्स हैं आपको डायरेक्ट वहां से पढ़ना है, नोट्स नहीं बनाने अभी, उतना टाइम थोड़ी ना हमारे पास नोट्स बनाने का, बताओ। हाँ हाँ देखना एक बार, जैसे मान लो, हाँ तो चलो ये वाला क्वेश्चन तो हो गया। अब इसके बाद एक और क्वेश्चन की बात करते हैं, या अगली रिएक्शन की बात करते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन कौन सी है चेक करो। नेक्स्ट रिएक्शन है रिएक्शन, ऐसी रिएक्शन जिसमें कार्बन ओएच बॉन्ड टूटे, सी ओएच बॉन्ड ब्रेक हो रहा है। देखो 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 क्या हो रहा है जिसमें कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, है ना। ये वाला जो बॉन्ड ब्रेक हो रहा है उसमें सबसे पहली रिएक्शन है PCl5, PCl3 और SOCl2 के साथ। बहुत ही आसान रिएक्शन है, बहुत ही आसान है। देखो सुनना, सारे लोग इधर देखो स्क्रीन पर, सारे लोगों का ध्यान स्क्रीन पर है। सबसे पहले मैं करवाऊंगा PCl5 के साथ रिएक्शन, फिर उसके बाद हम लोग करेंगे PCl3 के साथ रिएक्शन, और फिर उसके बाद करेंगे हम लोग SOCl2 के साथ रिएक्शन। तीनों ही रिएक्शन में आपको एक ही चीज ध्यान रखनी है, तीनों ही रिएक्शन में एक ही चीज ध्यान रखनी है। क्या ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है, सुनो सुनो, OH ग्रुप हटेगा और उसकी जगह Cl लगाना, बस काम खत्म। इतना ध्यान रखना है, OH हटाओ Cl लगाओ, OH हटाओ Cl लगाओ, और बाकी जो बाई प्रोडक्ट है ना वो तो पिछले वाले ही हैं, HCl प्लस POCl, वो बाई प्रोडक्ट सेम ही है जो हेलो एल्केन हेलो अरीन से चले आ रहे हैं, वही वाले। देखो इसमें देख लो, R C double bond O Cl, और बेटा यहां पर PCl3 के साथ भी क्या बन जाएगा, H3PO3 बनेगा। यहां पर क्या बनेगा, OH हटाओ Cl लगाओ, इसमें भी जो दो बाई प्रोडक्ट हैं वो SO2 प्लस HCl बनेंगे। ये तो मेरे हिसाब से अब तक आपको रट गए होंगे। रात को अगर दो बजे भी उठा के पूछे ना तुमसे, है भाई, दो बजे की उठा के अगर तुमसे कोई पूछे ना, तब भी तुम इसका जवाब दे सकते हो। अरे बोलो दादा, हाँ या ना, क्या आप जवाब दे सकते हो इसका? मेरी बात बताओ, समझ में आई क्या ये बात? इसमें कोई परेशानी थोड़ी ना यार, ये तो बहुत आसान चीज है। ये हम लोग तो पता नहीं कब पढ़ चुके हैं, कब के पढ़ चुके हैं। ठीक है, अगले रिएक्शन हम लोग आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रिएक्शन की बात करते हैं जिसमें हम लोग NH3 के साथ रिएक्शन करवाएंगे और उससे अमाइड बनाएंगे। देखो देखो सिंपल सी कहानी है। देखो सिंपल बात यह है बेटा भाई कि ये Carboxylic acid है, है ना, ये तो है एसिड। अगर आप इसकी रिएक्शन अमोनिया के साथ करवाओगे, भाई अमोनिया क्या होता है, एक बेस होता है, तो जब एसिड बेस के साथ रिएक्ट करेगा तो ये अमोनिया इस H प्लस को अपना लोन पे डोनेट कर देगा। क्या सॉल्ट बनेगा क्या? हाँ भाई, क्या सॉल्ट बनेगा क्या? अरे बोलना यार दादा, क्या सॉल्ट बनेगा? R C double bond O O minus N H four plus, sodium carboxy, ammonium carboxylate, इसको क्या बोला जाता है? अमोनियम कार्बोक्सिलेट। और यहां से, यहां से अगर आपने इसको हीट कर दिया तो वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा। देखो वाटर कैसे बाहर निकलेगा, H2 और यहां से O बाहर निकलेगा और R C double bond O NH2 बन जाएगा, जिसको दुनिया अमाइड के नाम से जानती है। समझ में आई क्या बात? भाई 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 दादा दादा ये समझ में आया क्या? अरे ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है यार, है ना, ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। देखो एक और एग्जांपल देता हूं, ये वाला है आपके पास Carboxylic acid, ठीक है, इसकी रिएक्शन आपको किसके साथ करवानी, देखो इसका आप डायरेक्ट प्रोडक्ट भी बना सकते हो। देखो डायरेक्ट बताऊं कैसे बनाओ, डायरेक्ट कैसे बनाओगे, देखो यह है अमोनिया को आप ऐसे लिख दो NH3, है ना, ऐसे लिख दो, और यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकाल दो, ये लो।
यस, NH3 नहीं, NH2, HNH2 लिखो ना, ऐसे लिख दो अमोनिया को HNH2, और यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकाल दो। जैसे ही वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकला C double bond O NH2 बन जाएगा, खत्म। आप इस तरह से भी डायरेक्ट प्रोडक्ट बना सकते हो, है ना। आप यहां इस तरह से भी बेटा डायरेक्ट प्रोडक्ट फॉर्म कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक और एग्जांपल देखते हैं, देखो एक और एग्जांपल देखते हैं, देखना जरा, सुनना। यह है आपका थैलिक एसिड, क्या बोला जाता है इसको? थैलिक एसिड, ठीक है। इसकी रिएक्शन करवाइए आप अमोनिया के साथ, ठीक, तो क्या होगा सर? अमोनियम थैलेट बनेगा। क्या बनेगा? अमोनियम थैलेट बनेगा। देखियो जनाब, C double bond O, O minus N H four plus, है ना। इसको थैलिक एसिड बोला जाता है बेटा। क्या बोला जाता है? थैलिक एसिड बोला जाता है, ठीक है ना। और इसका नाम क्या हो गया फिर सर? ये है ammonium phthalate, this is known as ammonium phthalate, ठीक है। अब आपने क्या किया, इसको हीट कर दिया। लो जी, हीट करवा दो। जैसे आपने हीट किया H2O, H2O यहां से बाहर निकला बेटा, क्या बन गया? थैलामाइड बन गया। CONH2, CONH2 बन गया, देख रहे हो? अरे बेटा इसका नाम क्या है? थैलामाइड है। क्या नाम है? थैलामाइड है। अगर क्वेश्चन में लिखा है, सुनियो सुनियो, अगर क्वेश्चन में लिखा है स्ट्रॉन्ग हीटिंग, क्वेश्चन में क्या लिखा है? स्ट्रॉन्ग हीटिंग, ये आपको तभी माननी है जब लिखा है। स्ट्रॉन्ग हीटिंग तभी माननी है जब लिखा है। तो यहां से, यहां से NH3 बाहर चला जाएगा, यहां से क्या होगा? NH3 बाहर चला जाएगा, और ये जो कार्बन है ये इस NH से जुड़ जाएगा, और जो आपका फाइनल प्रोडक्ट बनेगा उसको आप देखिएगा गौर से, C double bond O, C double bond O, NH, इसको थैलीमाइड बोला जाता है। क्या बोला जाता है? थैलीमाइड। बेटा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है neet में। क्या आपको ये चीज समझ में आई? हाँ जी। और बताऊं, सबसे बढ़िया चीज बताऊं क्या है? ये जो रिएक्शन है भैया, ये डायरेक्ट आपकी एनसीईआरटी में दे रखी है, और यही क्वेश्चन को डायरेक्ट पूछ लिया आपके एग्जामिनर ने। हाँ समझ रहे हो बात को? थैलिक एसिड अमोनिया के साथ रिएक्ट किया, अमोनियम थैलेट बना, हीट किया, थैलेमाइड बन गया, स्ट्रॉन्ग हीटिंग करी, अमोनिया बाहर चला गया और लास्ट में थैलीमाइड बन गया, है ना। देख रहे हो, एकदम बहुत जबरदस्त रिएक्शन है, लेकिन बहुत ही आसान है, सीधा सीधा आपकी एनसीईआरटी का रिएक्शन है। देखो ये रहा, यही क्वेश्चन, ये देखो neet 2019 में पूछ लिया, neet 2019 में पूछ लिया बेटा, neet 2019, neet 2019, सीधा सीधा क्वेश्चन है, स्ट्रॉन्ग हीटिंग करनी है। ये रहा थैलीमाइड आपकी स्क्रीन पर है, ऑप्शन नंबर सी।
है ना। अरे समझे महाराज, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। आगे चलते हैं, एक और रिएक्शन के बारे में बात करते हैं जिसमें हम लोग एनहाइड्राइड का फॉर्मेशन करेंगे। देखो फॉर्मेशन ऑफ एनहाइड्राइड कैसे होता है, एनहाइड्राइड कैसे बनेगा, बहुत आराम से बन जाएगा। देखो जैसे आपके पास Carboxylic acid के दो मॉलिक्यूल हैं, है ना, आपके पास क्या है, Carboxylic acid के दो मॉलिक्यूल है। आप क्या करो भाई, इनको P2O5 की प्रेजेंस में हीट कर दो। किसके प्रेजेंस में, P2O5। भैया P2O5 बताओ क्या करता है, वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकाल देता है, वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकाल देता है, और ये जो ऑक्सीजन है इस कार्बन से जुड़ जाएगा। सिंपल रिएक्शन बाबा, सिंपल, एकदम आसान, एकदम इजी। ये देख रहे हो, एनहाइड्राइड बोलती है इसको दुनिया, क्या कहती है, एनहाइड्राइड। ये तो मेरे हिसाब से, ये तो मेरे हिसाब से बहुत ही आसान है। क्यों जी, बोलो बोलो बोलो, आसान है ना यार, बहुत इजी है ना यार, बहुत इजी है, बहुत इजी है, बहुत इजी है, बहुत इजी है, ठीक है। अच्छा जैसे मान लो ये लिखा है आपके सामने, आ, ये वाला Carboxylic acid है और दूसरा C six H five C double bond O H ये लिखा है, ठीक है ना, और इनको आपने P2O5 प्रेजेंस में हीट कर दिया है, तो क्या होगा यहां से, चलिए वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकाल दिए, आपका अनसिमेट्रिक कार्बोक्सिलिक एनहाइड्राइड बन जाएगा, ठीक है ना। ये इस तरह से C six H five plus H two बन जाएगा। यार ये तो बहुत ही आसान रिएक्शन है, क्यों भाई, ये तो बहुत ही इजी है ना, बहुत आसान है ये तो। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रिएक्शन के बारे में बात करते हैं। अगली रिएक्शन है भाई एस्टिफिकेशन रिएक्शन। अरे याद करो इसकी तो मैकेनिज्म भी पड़ी थी लास्ट क्लास में। अरे ये, ये वाली रिएक्शन तो पड़ी थी ना, उसमें अल्कोहल फिनॉल ईथर, उसमें तो पूरा मैकेनिज्म तक करवाया गया। तो क्या होता है एस्टिफिकेशन में, जल्दी से बता दो। चलो देखो एस्टिफिकेशन में क्या होगा बेटा, बस खत्म होने वाला है सेशन। ये आपने Carboxylic acid लिया और इसका रिएक्शन करवाना है किसके साथ, अल्कोहल के साथ। लो जी एसिड की प्रेजेंस में सर क्या होगा, सर क्या होगा, वाटर का मॉलिक्यूल यहां से बाहर चला जाएगा। और आपको यह भी बताया था कि जब वाटर का मॉलिक्यूल बाहर जाता है, जब वाटर का मॉलिक्यूल बाहर जाता है ना, इसको आर डैश लिख दो, जब वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा तो उस वाटर में जो OH ग्रुप होगा वो कहां से आएगा, Carboxylic acid से आएगा, और जो H ग्रुप होगा वो कहां से आएगा, अल्कोहल से आएगा। ये रिएक्शन हम लोगों ने खूब बार पढ़ी है। कल वाली जो मतलब इससे पहले वाला जो सेशन था अपना अल्कोहल फिनॉल ईथर, उसमें इस रिएक्शन की मैकेनिज्म तक भी डिस्कस की गई थी, है ना, इस रिएक्शन का मैकेनिज्म तक भी डिस्कस किया गया था। एक क्वेश्चन कर लेते हैं।
Ethyl benzoate can be prepared from benzoic acid by using. हाँ, इथाइल बेंजोएट बनाना है आपको, बताओ बताओ इथाइल बेंजोएट कैसे बनेगा? बेंजोइक एसिड की रिएक्शन किसके साथ करवाऊं? अरे मुन्ना बेंजोइक एसिड तो जानते हो ना, ये होता है आपका बेंजोइक एसिड, ठीक है। मान लो इसकी रिएक्शन आपने इथाइल अल्कोहल के साथ करवा दी, किसके साथ? इथाइल अल्कोहल के साथ। क्या होगा सर? यहां से पानी बाहर निकल जाएगा, जल बाहर चला गया, है ना, जल को बाहर निकालो, जल बाहर निकलो, C six H five C double bond O O C two H five. इसी को दुनिया इथाइल बेंजोएट के नाम से जानती है। किसके साथ रिएक्शन हुई है? इथाइल अल्कोहल के साथ, और साथ में H plus की जरूरत पड़ी। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। देख रहे हो तुम, देख तो क्वेश्चन देख रहे हो तुम कितना आसान आ रहा है। अरे बोलो ना यार, कितना इजी क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन देखो, एआईपीएमटी 2005 का एक और क्वेश्चन देखो, देखे एकदम बढ़िया वाला क्वेश्चन। हाँ जी, क्या हुआ है देखो, सबसे पहले Carboxylic acid की रिएक्शन SOCl2 के साथ हुई है, तो ए क्या बनेगा बताओ? CH3 C double bond O Cl बन जाएगा। This is your A. ये अगर बेंजीन के साथ रिएक्ट करे तो बी क्या बनेगा? ये तो वो हो गई ना, फ्रिडल क्राफ्ट असाइलेशन हो गया, फ्रिडल क्राफ्ट असाइलेशन हो गया, ये बन जाएगा C six H five C double bond O C H three बन जाएगा। बताइए ये बी बन गया। इसकी रिएक्शन HCN के साथ करवानी है। HCN में क्या होगा? Cn minus आएगा, Cn minus का अटैक इस पे होगा। मैं C group को, C को यहां लिख देता हूं बेटा। C क्या होगा सर? साइनोहाइड्रिन बन जाएगा। जब आप ketone की रिएक्शन HCN के साथ करवाते हो तो साइनोहाइड्रिन बन जाता है। ये लो, यहां OH और Cn लग जाएगा और अगले स्टेप में इसका हाइड्रोलिसिस करवा दिया सर। आज ही हम लोगों ने पढ़ा है, आज ही हम लोगों ने पढ़ा है कि CN group के हाइड्रोलिसिस से क्या बनता है? CWH बनता है कि नहीं बनता? अरे बोलना यार। अरे दादा, सी एच के CN के हाइड्रोलिसिस से CWH बनता है। कौन से ऑप्शन में है भाई? चेक करियो जरा। अरे ये कौन से ऑप्शन में है देखिएगा। हाँ ये मुझे तो ऑप्शन नंबर वन में लग रहा है। अच्छा वन टू तो लिखा हुआ ही नहीं है। ओहो भाई साहब, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, कौन से ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर ए में। देख रहे हो? अरे समझ में आया आपको? हाँ जी समझ में आई रिएक्शन? बहुत बढ़िया।
अब इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं, अब इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं और नेक्स्ट रिएक्शन की बात करते हैं जिसमें सब्स्टिट्यूशन होगा इन दी हाइड्रोकार्बन पार्ट। जो हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट होता है Carboxylic acid का, उसमें सब्स्टिट्यूशन, और उसमें सब्स्टिट्यूशन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जिसका नाम है हेलोजिनेशन, है ना। और हेलोजिनेशन में भी एक रिएक्शन आती है हेल वोलार्ड जेलिंस्की रिएक्शन, जिसको शॉर्ट में एच वी जेड रिएक्शन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? एच वी जेड, है ना। अब क्योंकि नेम रिएक्शन है तो नेम रिएक्शन ऑब्वियस ही बात है, इंपॉर्टेंट है। इसकी कंडीशन क्या होनी चाहिए बेटा? कंडीशन होनी चाहिए at least one alpha hydrogen should be present, at least one alpha hydrogen present होना जरूरी। देखो एक एग्जांपल लिखते हैं, ये Carboxylic acid है, इसकी रिएक्शन आपको करवानी है पहला किसके साथ? रेड फॉस्फोरस प्लस एक्स टू के साथ, और फिर हाइड्रोलिसिस करवाना बिल्कुल नहीं भूलना, एच टू ओ के साथ रिएक्शन करवाना बिल्कुल नहीं भूलना भैया, बिल्कुल नहीं भूलना, ठीक है। अगर ये रिएक्शन आप लोगों ने करवाई तो ये जो अल्फा हाइड्रोजन है, एक अल्फा हाइड्रोजन हटके उसकी जगह हेलोजन लग जाएगा, एक अल्फा हाइड्रोजन हटके उसकी जगह हेलोजन लग जाएगा। लो जी, ये रहा आपका final product. This reaction is known as HVZ reaction या फिर, या फिर हेल वोलार्ड जेलिंस्की रिएक्शन। बहुत आसान है देखो। अब लेकिन इसकी खास बात बताऊं मैं तुम्हें, इसकी एक तगड़ी बात बताऊं मैं तुम्हें, है ना, सुनना इधर, सुनना मेरी बात। जैसे ये वाला आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है ना, इसकी रिएक्शन मान लो एक बार करवाई है रेड फॉस्फोरस प्लस बी आर टू के साथ, फिर पानी डाल दिया, और मान लो अगर क्वेश्चन में सिर्फ ऐसे दिया है, सिर्फ ऐसे दिया है red P plus B R two, क्या होगा? What will be the basic difference between these two products? दोनों प्रोडक्ट में क्या डिफरेंस होगा मुन्ना? एक बार देखियो रे, एक बार देखियो क्या डिफरेंस होगा। सर ये रेड फॉस्फोरस प्लस बी आर टू और वाटर है, सर ये तो एच वी जेड रिएक्शन है, और एच वी जेड रिएक्शन में एक अल्फा हाइड्रोजन जो होता है वो सब्स्टिट्यूट होता है, है ना, ये सब्स्टिट्यूट होता है, एक अल्फा हाइड्रोजन की जगह सर बी आर लग जाएगा और सी डबल बॉन्ड ओ एच लग जाएगा, ठीक। और अगर मान लो क्वेश्चन में पानी नहीं दे रखा ना, सुनियो सुनियो ओ भाइयों, अगर क्वेश्चन में red P plus B R two लिखा है ना सिर्फ, तो अभी थोड़ी देर पहले एक रिएक्शन लिखी थी जिसमें OH ग्रुप हटके, OH ग्रुप हटके बी आर लग जाएगा, सुने हो, ये प्रोडक्ट बन जाएगा। अभी थोड़ी देर पहले रिएक्शन लिखा था ना वो PCl3, PCl5, SOCl2 के साथ रिएक्शन। अरे बोलो ना मुन्ना, अरे बोलो महाराज, दादा बताओ ना यार, ये चीज समझ में आई कि नहीं आई? ये एक बहुत ही प्यारी चीज है भाई, बहुत ही जबरदस्त चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इस पे जनता फंस सकती है। हम्म, मुन्ना, अरे देखना यार, समझ में आया क्या तुझे? क्लियर है ना ये चीज, इसको ध्यान रखना। एचवीजेड रिएक्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ जी देखो क्या कह रहा है, propanoic acid with Br2 phosphorus yield dibromo product, structure will be. ओ भाई डाइब्रोमो प्रोडक्ट है ना, देखो ना प्रोपेनोइक एसिड यही तो होता है, प्रोपेनोइक एसिड यही तो होता है, और इसकी रिएक्शन कह रहा है red P plus B R two और डाई, डाई, डाई ब्रोमो प्रोडक्ट बन रहा है, मतलब यहां से अल्फा पोजीशन से, अल्फा पोजीशन से दो हेलोजन हटके, मतलब वो रिएक्शन दो बार हो गई है, ये प्रोडक्ट बनेगा कौन से ऑप्शन में? खत्म, डी ऑप्शन। इसमें इतना क्या सोचना है, है भाई? अरे इसमें इतना क्या सोचना है यार, ये तो बहुत सिंपल है, इसमें इधर उधर का कुछ देखना ही नहीं था, खत्म खत्म खत्म। अच्छा अब हम लोग बात करते हैं रिंग सब्स्टिट्यूशन की, है ना। रिंग सब्स्टिट्यूशन मतलब Carboxylic acid, ओ एरोमेटिक होगा, कोई एरोमेटिक होगा तभी तो रिंग सब्स्टिट्यूशन की बात होगी ना यार। तो चलो आओ देखो, रिंग सब्स्टिट्यूशन में सबसे पहली चीज मुझे बताओ तुम, CWH ग्रुप जो होता है वो एक्टिवेटिंग ग्रुप होता है या फिर डीएक्टिवेटिंग होता है? सबसे पहले तो ये बताओ, ये जो CWH तुम्हारी स्क्रीन पे लिखा है ना, ये वाला, ये एक्टिवेटिंग है या फिर डीएक्टिवेटिंग है? जल्दी बोलिए, जल्दी बोलिए मुन्ना। ए भाई इधर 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 इधर, क्या होगा? अच्छा कुछ लोग लक्ष्य जेई वाले भी दिख रहे हैं मुझे इधर। अरे भाई अपना पढ़ाई करो, पढ़ाई करो लक्ष्य जेई में जाके, है ना, डीबीपी सॉल्व करो, क्वेश्चन सॉल्व करो, मॉड्यूल करो। हाँ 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 हाँ, देखो क्या होगा सर, ये तो डीएक्टिवेटिंग होता है। क्या होता है सर? ये तो डीएक्टिवेटिंग होता है, और अगर डीएक्टिवेटिंग है सर तो ये तो मेटा डायरेक्टिंग होगा। क्या होगा? मेटा डायरेक्टिंग होगा, है ना। अगर बेंजीन से कंपेयर करोगे तो ईएसआर की रेट इसकी कम होगी, ये कम रिएक्टिव होगा टुवर्ड्स ईएसआर, है ना। और अगर कम है तो मैं एक ही साथ तीनों रिएक्शन लिख देता हूं, एक ही साथ तीनों रिएक्शन लिख देता हूं। देखो जैसे B R two F E B R three के साथ रिएक्शन, ठीक है, फिर उसके बाद आ, और कौन सी थी, हाँ वो concentrated H N O three plus concentrated H two S O four के साथ रिएक्शन, ठीक है ना, एक ये वाली रिएक्शन थी, और एक reaction concentrated H two S O four के साथ। ये तीन रिएक्शन पढ़ते हैं हम लोग। भाई ये फ्रिडल क्राफ्ट तो देगा नहीं, फ्रिडल क्राफ्ट क्यों नहीं देता? क्योंकि जो डीएक्टिवेटिंग ग्रुप्स होते हैं वो फ्रिडल क्राफ्ट नहीं देते। स्ट्रॉन्ग डीएक्टिवेटिंग, स्ट्रॉन्ग एक्टिवेटिंग। लो देख, देखो जरा यहां पर क्या होगा सर, पैरा मेटा पोजीशन पे बी आर लगेगा, है ना। यहां पर क्या होगा सर, मेटा पोजीशन पे एनओ टू ग्रुप लगेगा। अरे बोलो ना यार, मेटा पोजीशन पे एनओ टू लग जाएगा। और सर इसमें क्या होगा, और सर इसमें मेटा पोजीशन पे एसओ थ्री एच लग जाएगा। बस कहानी खत्म, है ना। इसका नाम क्या है? हेलोजिनेशन।
ये कौन सी रिएक्शन है बेटा? हेलोजिनेशन। बताओ इसका नाम क्या है? सर इसको नाइट्रेशन कहते हैं हम, और इसको क्या कहते हो बे? This is known as sir sulphonation है ये तो। ये क्या है सर? सल्फोनेशन का एग्जाम्पल है। समझे क्या? यस, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, very good very good very good. तो लो देखो एक क्वेश्चन करते हैं बढ़िया सा, 2010 एआईपीएमटी में क्वेश्चन पूछा गया, ये वाला एक बढ़िया क्वेश्चन करते हैं, देखो अच्छे से करो। हाँ अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, देखो क्या कह रहा है। सबसे पहले आपको एक एल्काइल बेंजीन दे रखा है, केमेनोफोर के साथ बोला इसको हीट करवा दिया। अगर केमेनोफोर के साथ हीट करवाया ना, अभी थोड़ी देर पहले बताया, ये जो पूरी की पूरी ऊपर चेन है ना, पूरी की पूरी चेन कन्वर्ट हो जाएगी किसमें? CWH में, भले ही उसमें कितने ही कार्बन हो, इट डजंट मैटर, ये बन जाएगा। अगला कहता है B R two F E B R three के साथ रिएक्शन करवा दो। अरे सर ये तो वही रिएक्शन होगी अभी, B R two F E C L three, ये तो ई एस आर रिएक्शन हो गया, और सर ये तो मेटा डायरेक्टिंग है, तो सर मेटा पोजीशन पे बी आर लग जाएगा। ये लो सर मेटा पोजीशन पे बी आर लग जाएगा, लगा दो मेटा पोजीशन पे बी आर, ये रहा। और सर इसकी रिएक्शन आपका Carboxylic acid की रिएक्शन हमें अल्कोहल के साथ करवानी है, Carboxylic acid की रिएक्शन अल्कोहल के साथ करवानी है। सर ये तो एस्टिफिकेशन हो गया सर, अरे सर ये तो एस्टिफिकेशन है, देखिए यहां से वाटर का मॉलिक्यूल आप बाहर निकालिए, क्यों टेंशन ले रहे हैं, और जीवन में सुखी रहिए आप, बस इतना काहे टेंशन ले रहे हैं। ये लीजिए ओ सी टू एच फाइव कौन से ऑप्शन में है बताइए जरा, कौन से ऑप्शन में है भैया? सर ये तो ऑप्शन नंबर ए ही बिड़ गया, वाह मजा आ गया भाई, मजा आ गया एकदम जोरदार। अरे यही मिल रहा है ना सबका? हम्म, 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 हम्म। अरे सबका ए मिल रहा है क्या? ए, ए पक्का, सोच लो एक बार, सोच लो, बिल्कुल ए मिल रहा है भाई, बहुत आसान, बहुत ही आसान, बहुत इजी, बहुत इजी, ठीक है ना। चलो फिर आगे चलो, आगे चलो, फिर आगे चलो, नेक्स्ट रिएक्शन की बात करते हैं। हम लोग अब उन रिएक्शंस की बात करेंगे। अब बेटा हम लोग बस अंत की तरफ बढ़ रहे हैं, ये चैप्टर बस खत्म होने वाला है, है ना। अब हम लोग अंत की तरफ बढ़ रहे हैं, कुछ छोटी छोटी चीजें और फिर उसके बाद आपका चैप्टर फिनिश, ठीक है। क्या कहता है देखो, सबसे पहले चीज Reduction की बात करते हैं। बेटा ये रिएक्शन भी मैं आपको पढ़ा चुका हूं। अगर आपको Carboxylic acid का Reduction करवाना है, देखो Carboxylic acid का Reduction अगर आपको करवाना है तो आप किसकी मदद ले सकते हो? आप लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की मदद ले सकते हो, और एक और बढ़िया रिड्यूसिंग एजेंट होता है डाइबोरेन, इसकी भी मदद ले सकते हो। Carboxylic acid के Reduction से CWH जो है पूरा का पूरा रिड्यूस होके किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? R C H two H में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना।
वन डिग्री अल्कोहल का फॉर्मेशन होता है। जाओ methods of preparation of alcohol में इस रिएक्शन को देखना, वहां पर हम लोगों ने पढ़ा था, दोबारा रिपीट हुई है रिएक्शन, बहुत आराम से बहुत अच्छे से हमने ये रिएक्शन उधर भी पढ़ी थी और अभी भी देख लिया वापस, एकदम बढ़िया ढंग से रिवीजन भी हो गया अपना, है ना। मैंने एक चीज ये भी लिखवाई थी कि जो सोडियम बोरोहाइड्राइड होता है ना मुन्ना, NaBH4 जिसको आप बात करते हो, NaBH4 बेचारा बेचारा Carboxylic acid को रिड्यूस नहीं कर पाता। तो अगर आपको Carboxylic acid रिड्यूस करना है तो या तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड लो या फिर B2H6 लो, आप NaBH4 use नहीं कर सकते। लिखवाया था ना, याद है? NaBH4 जो Carboxylic acid को रिड्यूस नहीं कर सकता, और इसके बाद वो एस्टर को रिड्यूस नहीं कर सकता, वो एनहाइड्राइड को रिड्यूस नहीं कर सकता। याद है ना ये सारी चीजें? अरे बोलो ना। तो जैसे मान लो ऐसा लिखा है, ये CWH लिखा है और आपने इसका Reduction करवा दिया किसके साथ, NaBH4 के साथ ईथर लिया, ठीक है जी, और फिर उसके बाद इसका हाइड्रोलिसिस करवा दिया। बताइए जरा क्या प्रोडक्ट बनेगा सर? जो CWH group होता है, ये जो CWH group होता है सर, इसको खटाखट कन्वर्ट कर दो आप CH2OH में, खत्म हो गई कहानी, बस इतना ही होता है सर, और कुछ नहीं होता, है ना। ये रिएक्शन इतनी है सर। एक और देख लो एग्जाम्पल, ये रहा जैसे Carboxylic acid है ना, और इसका भी आप, अबे NaBH4 कैसे लिख दिया, अरे क्या कर दिया है भाई, क्या कर दिए हो ये, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड लोगे बे, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, NaBH4 तो रिड्यूस ही नहीं कर पाएगा, कैसी बात कर रहे हो भाई, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड लेना पड़ेगा, है ना। हाँ अबे तुम कुछ देख भी रहे हो या बस ऐसे ही, क्या क्या याद है? NaBH4 तो गलत है ना, NaBH4 कैसे रिड्यूस करेगा, हद है मतलब, हाँ कोई रिएक्शन ही नहीं होगी। हाँ लो देखो जैसे ये वाला है, ये जो आपका CWH है बेटा पूरा का पूरा कन्वर्ट हो जाएगा CH2OH में। मतलब ध्यान यही रखना है कि जो आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप है CWH, उसको कन्वर्ट कर दो किसमें, CH2OH में, बस इतना ध्यान रखना है ना। बाकी Reduction तो हम लोगों ने पहले भी पढ़ ही लिया है। बहुत बढ़िया। हाँ अगली reaction decarboxylation by soda lime process. आ, ये रिएक्शन भी आ चुकी है, हाइड्रोकार्बन में पढ़ी है हमने। सोडा लाइम प्रोसेस में क्या करते हैं, देखो इधर मैं बता देता हूं, इधर कर बता देता हूं। Carboxylic acid लेना आपको, ठीक है, sodium salt of carboxylic acid आपने लिया है और इसको हीट करना है किसके साथ सर, सोडा लाइम के साथ। सर सोडा लाइम क्या होता है, NaOHCO का जो मिक्सचर होता है उसको सोडा लाइम बोलते हैं। सर ये क्या करेगा, ये यहां से CO2 बाहर निकाल देता है और CO2 बाहर निकाल के एक कम कार्बन वाला एल्केन बना देता है। अबे याद आया कुछ?
अरे भाई गजनी तो नहीं हो सारे, याद आया ना, गजनी तो नहीं हो ना? तुम लोगों ने गजनी मूवी देखी है क्या? वो गजनी में आमिर खान को ना ऐसे short short term memory loss होता है, थोड़े टाइम बाद ना वो उसकी मेमोरी चली जाती है। तुम तो नहीं हो ना ऐसे, हैं? नहीं हो ना पक्का? लाओ फिर देखो, अब ऐसे तो बहुत सारे बथेरे एग्जाम्पल है, जितनी मर्जी हो उतने लिख लो, लेकिन ये रिएक्शन आप लोग पढ़ चुके हो पहले भी, है ना। This is your sodium salt of carboxylic acid, और इसको आपने NaOHCO के साथ हीट करना है। यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा। जितने कार्बन आपके Carboxylic acid में होते हैं उससे एक कम कार्बन वाला, उससे एक कम कार्बन वाला एल्केन आपको मिल जाता है, ठीक है, बेंजीन मिल जाएगा, है ना। तो ये रिएक्शन हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। इस पे क्वेश्चन कर लेते हैं, neet 2021 में आया हुआ क्वेश्चन है। Consider the below reaction and identify the missing reagent. अब देख रहे हो ये neet 2021 का क्वेश्चन है, मिसिंग रिएजेंट पूछ रहा है तुमसे। यहां से CO2 बाहर निकलेगा, एक कम कार्बन वाला एल्केन बनेगा, NaOH के साथ क्या लेना पड़ेगा मुझे? CO, calcium oxide, option number है। बताओ, ये क्वेश्चन है बेटा, ये क्वेश्चन है बेटा, ये क्वेश्चन है, है ना। बहुत बढ़िया। अब इसके बाद अगली जो रिएक्शन आपकी स्क्रीन पर लिखी है, ये वो रिएक्शन है जो आपकी एनसीईआरटी में नहीं दे रखी, ठीक है। हालांकि ऐसी मैंने कुछ और रिएक्शन भी लिखवाई है, है ना, जो आपकी एनसीईआरटी में नहीं है। ऑलराइट, तो ये वाली वो रिएक्शन है बेटा जो एनसीईआरटी में नहीं है, बट ये रिएक्शन एग्जाम में पूछी जा सकती है, अच्छी रिएक्शन है, इसलिए मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं। क्या कहता है? डीकार्बोक्सिलेशन। डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब तो आप समझते हो ना, रिमूवल ऑफ CO2। बेटा डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब क्या होता है? CO2 का बाहर निकलना। डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब क्या है? CO2 का बाहर निकलना by heating of beta keto acid. Beta acid, keto acid जानते हो? देखो जैसे ये वाला है, ये है बीटा कीटो एसिड, एक दूसरे की बीटा पोजीशन पे दो एसिड लगे हुए हैं, this is beta keto acid. इसको आप चाहो तो जेमडाई कार्बोक्सिलिक, बीटा कीटो है ना, अच्छा बीटा कीटो, बीटा पोजीशन पे ketone होना चाहिए बेटा, ये तो बहुत आसान है। देखो ऐसे जैसे ये लिखा है, ये Carboxylic acid है ना, बीटा कीटो एसिड है ना, इसको आपको हीट करना है। देखना, देखना एक बार गौर से देखना बेटा, यहां पर देखना अच्छे से, ये CWH के जस्ट पास वाला कार्बन अल्फा और अल्फा का पड़ोसी beta, this is beta position पे कीटो है, बीटा कीटो Carboxylic acid. ऐसा कहा जाता है, ऐसा कहा जाता है कि जब आप बीटा कीटो एसिड को हीट करते हो तब भी डीकार्बोक्सिलेशन हो जाता है, तब भी डीकार्बोक्सिलेशन हो जाता है, वाटर का मॉलिक्यूल यहां से बाहर निकलेगा और ये H इसके साथ जुड़ जाएगा, एक कम कार्बन वाला ketone बन जाएगा।
देख रहे हो? अरे बात समझ में आ रही है क्या आपको? हाँ जी, ये बहुत ही आसान रिएक्शन है, बहुत इजी, बहुत इजी, बस ये, ये पता होना चाहिए, इतना पता होना चाहिए कि ऐसा होता है बस, है ना, फिर तो कोई दिक्कत है ही नहीं। जैसे ये देखो ऐसा हो जाए, C double bond O C H two C double bond O H, है ना, क्या ये भी बीटा कीटो एसिड है सर? ये भी बीटा कीटो एसिड दिख रहा है सर, तो यहां से भी CO2 उड़ा दो, बस CO2 उड़ा, काम खत्म, है ना, CO2 उड़ा, काम खत्म। ये लो क्या बन गया, C six H five C H two C double bond O C S three, खत्म। देख रहे हो? हाँ भाई, अरे समझ में तो आया ना तुम्हें? जैसे मान लो ये वाला होता, ऐसे होता, ऐसे ऐसे होता, C double bond O C W H, और इसको हीट करने को बोल देता, ये है अल्फा, ये है बीटा, ये भी तो बीटा कीटो एसिड है सर, यहां से भी तो CO2 बाहर निकलेगा तो क्या बन जाएगा, ये लो खत्म। मेरी बात समझ रहे हो? तो यार ये, ये चीज अगर आपको पता है ना, अगर ये चीज आप एक्चुअली इसमें क्या होता है बहुत, आ, जब आप इसका, इसको बाहर निकालते हो ट्रांजिशन स्टेट बनेगी साइक्लिक जो बहुत स्टेबल होगी सिक्स मेंबर, वो सारी चीजें आप छोड़ो, आप डायरेक्ट प्रोडक्ट का याद ध्यान रखो कि जैसे ही बीटा कीटो एसिड को हीट करोगे, बीटा कीटो एसिड को हीट करने से CO2 बाहर चला जाता है और उससे डायरेक्ट आपका ketone बन जाता है। ठीक है, वेरी गुड, आगे चलते हैं और बात करते हैं डीकार्बोक्सिलेशन। डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब इसमें भी क्या होगा, CO2 बाहर निकलेगा। CO2 बाहर निकलेगा कैसे? Heating of beta dicarboxylic acids. आज हम लोग किसको हीट कर रहे हैं? बीटा डाई Carboxylic acids को हीट कर रहे हैं। बेटा बीटा डाई Carboxylic acid का मतलब यह है, देखो उधर लिखा भी है जेम डाई Carboxylic acid, मतलब एक ही कार्बन पे दो CWH ग्रुप लगे हो। This is gem dicarboxylic acid. अगर आप इसको हीट करते हो, अगर आप इसको हीट करते हो तब भी बेटा CO2 बाहर निकलेगा, यहां से CO2 बाहर निकलेगा। कोई भी एक CO2 बाहर निकाल दो, आपकी श्रद्धा है, आपकी मर्जी है, समझे? तो यहां से CO2 बाहर निकला तो ये H इसके साथ जुड़ गया, बन गया CH3 C double bond O OH और CO2 यहां से बाहर चला गया, खत्म। बात समझ में आई आपको? यस। जैसे एक और एग्जांपल देख लो, यहां CWH लिखा है, यहां CWH लिखा है, क्या ये आपका जेम डाई Carboxylic acid है? सर बिल्कुल है। किसी भी एक से CO2 बाहर निकाल दो, किसी भी एक से CO2 बाहर निकाल दो, आपकी श्रद्धा है। ये CO2 मैंने बाहर निकाल दिया तो क्या बन जाएगा? ये लो भाई, ये रहा CWH। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है क्या? हाँ जी, क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है बेटा? अरे बोलो ना यार। जैसे मान लो ऐसा लिखा है, ऐसे लिखा है, ये वाला एग्जाम्पल होता ऐसा।
ये वाला होता, और आपसे कहा गया इसको हीट कर दिया, तो इसमें क्या प्रोडक्ट बनेगा बताओ, ये वाला क्वेश्चन होता। तो सबसे पहले तो आप क्या करते, आप कहते सर ये है बीटा डाई Carboxylic acid, एक ही कार्बन पे दो cw एच है, CO2 बाहर निकाल दो। आपने CO2 बाहर निकाल दिया यहां से, है ना, तो CO2 बाहर निकला, ये लो जी CO2 बाहर निकला, यहां डबल बॉन्ड, यहां CWH बच गया। और सर ये तो बीटा कीटो एसिड बन गया, जैसे ही आपने CO2 बाहर निकाला सर ये तो बीटा कीटो एसिड बन गया, सर बन गया बीटा कीटो एसिड। तो यहां से भी CO2 एक बार फिर बाहर निकल जाएगा और अल्टीमेट, अल्टीमेट जो आपका प्रोडक्ट बनेगा वो ये वाला होगा। बताइए क्या आपको मेरी बात समझ में आई यहां तक? आप हाँ या ना में जवाब दीजिए जरा, क्या आपको यहां तक मेरी बात समझ में आई? तो बेटा ये वो रिएक्शंस थी, ये वो रिएक्शंस थी जो डायरेक्ट आपकी एनसीईआरटी ने नहीं दे रखी है, है ना। ये आपकी रिएक्शन एनसीईआरटी ने नहीं दे रखी थी, ये आपको एक बार के लिए बता दी गई है। मेरी बात समझ में आई आपको? ठीक है, क्लियर, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं, एक दो रिएक्शन और पढ़ेंगे। एक क्वेश्चन आया शायद neet 2020 में, आ, हाँ, an acid that forms an anhydride on heating and an imide on strong heating with ammonia. हाँ, इमाइड बनाएगा स्ट्रॉन्ग हीटिंग विद अमोनिया। बताओ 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 ये कौन सा था? अरे ये वाला था ना, ये याद है क्या? ये बनाया था ना? अरे बोलो ना, ये वाली रिएक्शन याद है क्या? स्ट्रॉन्ग हीटिंग विद अमोनिया। अरे बोलो यार दादा, ये रिएक्शन हम लोगों ने करी थी ना, है भाई? अरे पहले तो क्या बना था, पहले हम लोगों ने बनाया था थैलीमाइड, फिर उसके बाद phthalimide, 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 imide, imide की बात हो रहा है, थैलीमाइड है ना। तो थैलीमाइड किसने बनाया था? ऑप्शन नंबर ए ने। ये तो हम लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ा, थोड़ी देर पहले ही पढ़ा हम लोगों ने, है ना। हाँ, कोल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस रिएक्शन, देखो ये भी CWH, CWH group की रिएक्शन है, कोल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस, ये भी डीकार्बोक्सिलेशन का एग्जांपल ही तो है। कोल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस आप लोगों ने methods of preparation of alkane में पढ़ा है। क्या होता था उधर, आप क्या करते थे, दो मोल लेते थे sodium salt of carboxylic acid के, याद आया तुम्हें? Sodium salt of carboxylic acid के दो मोल लेते थे और उनका, और उनका आप क्या करवाते थे, इलेक्ट्रोलिसिस करवाते थे। याद आया क्या कुछ?
हाँ भाई, अरे आप इलेक्ट्रोलिसिस करवाते थे तो सर क्या होता था इलेक्ट्रोलिसिस में? इलेक्ट्रोलिसिस में CO2 बाहर चला जाता था, है ना, CO2 बाहर जाता था और हमें फ्री रेडिकल मिलते थे। तो मैकेनिज्म याद है इसकी? जैसे यहां से CO2 बाहर निकलेगा हमें दो CH3 के फ्री रेडिकल मिलते थे, और सर ये जो दो CH3 के फ्री रेडिकल हैं ये आपस में मिलेंगे, ये आपस में मिलेंगे, बात बात होएगी और एक दिन इन दोनों का नंबर नंबर एक्सचेंज होंगे, फोन पे बातें होंगी और एक दिन बॉन्ड बन जाएगा, CH3 CH3 बन जाएगा। और इसके अलावा भी और भी बाई प्रोडक्ट बनता था इसमें, CO2 बनता था, NaOH बनता था और साथ में H2 भी बनता था। याद आया तुम्हें? सिमेट्रिकल एल्केन बनाने का ये वाला मेथड होता था। सिमेट्रिकल एल्केन इस मेथड से आप बना सकते हो बहुत अच्छे परसेंटेज यील्ड में। तो ये भी तो डिकार्बोक्सिलेशन का एग्जांपल ही है भाई। डिकार्बोक्सिलेशन मतलब CO2 बाहर निकलना, तो यहां पर भी तो CO2 बाहर निकल रहा है। अरे बोलो ना, क्या आपको मेरी बात समझ में आई? यस, हाँ जी, क्या ये बात समझ में आई आपको? अब अगर मान लो इसकी जगह कोई और दूसरा आपने आ, सोडियम सॉल्ट ले लिया होता Carboxylic acid का, लेट्स से, लेट्स से ये वाला sodium salt of carboxylic acid लेते हैं, ठीक है। और भैया, और भैया आपने इसका इलेक्ट्रोलिसिस करवा दिया। अब सुनना मेरी बात गौर से वापस, यहां से भी CO2 बाहर निकालो, यहां से भी CO2 बाहर निकालो और क्या करो सर, दो फ्री रेडिकल बनेंगे। देखो यहां से फ्री रेडिकल बनेगा, ये रहा, ये फ्री रेडिकल बनेंगे, ऐसे कितने बनेंगे, दो फ्री रेडिकल बनेंगे सर। अगर दो फ्री रेडिकल हैं तो चार कार्बन वाला एल्केन आपको मिल जाएगा CH3, CH2, CH2, CH3, है ना। और बाकी जो सारे के सारे बाई प्रोडक्ट हैं वो बिल्कुल एज इट इज सेम रहेंगे। बताइए जरा, कोई परेशानी? और हम लोगों ने यहां पर, आप लोगों ने हाइड्रोकार्बन में यह भी पढ़ा था कि सर इस मेथड से मीथेन नहीं बनाया जा सकता, मीथेन कैन नॉट बी प्रिपेयर्ड, है ना। इस मेथड से क्या नहीं हो सकता बेटा, मीथेन आप प्रिपेयर नहीं कर सकते, ठीक है ना। समझ में आई क्या आपको बात? समझ में आई क्या आपको बात? अरे बोलिए, क्या आपको मेरी बात समझ में आई? ठीक है, वेरी गुड। अगर समझ में आ गई तो आगे बढ़ो और आज की अंतिम रिएक्शन करने जा रहे हैं। आज की अंतिम रिएक्शन, आप लोगों को बहुत बहुत बधाई हो, आप लोगों ने पेशेंस बनाए रखा, हम लोग लास्ट तक पहुंच चुके हैं। NaOH प्लस CO वाली रिएक्शन भी करवा दीजिए बेटा, करवा दी वो तो, NaOH plus CO soda lime process तो करवा दिया, करवा दिया मुन्ना, करवा दिया। हाँ, heating of calcium salt of carboxylic acids, बेटा ये भी आपके एनसीईआरटी का पार्ट नहीं है, बट ये भी रिएक्शन अपने आप में अच्छी रिएक्शन है, पूछा जा सकता है। देखो कैसे बनता है, मतलब sodium salt of calcium salt of carboxylic acid, जैसे ये लिखा हुआ है C S three C double bond O C S three C double bond O C A O C double bond O C S three, है ना। This is your sodium salt of carboxylic acid, sorry calcium salt of carboxylic acid. This is your calcium salt of carboxylic acid, है ना। आपको इसको हीट करना है, है ना। कुछ जगह पर इसको डिस्टिलेशन भी लिखा होता है, भैया डिस्टिलेशन में भी तो हीट ही करते हैं। अब, अब मैं बताऊं, बहुत सारे लोगों को ये समझ में नहीं आया होगा, अब बहुत सारे लोगों को ये समझ में नहीं आया होगा, सर आपने ये कैसे बना दिया, सर आपने ये कैसे बना दिया, ये calcium salt of carboxylic acid आपने बनाया कैसे, क्यों भाई? अरे तुम में से कईयों को नहीं समझ में आया, मुझे पता है, नहीं आया ना। मैं बताऊं कैसे बनाया, मैं बताऊं कैसे बनाया, सुनो देखो, ये है मान लो आपका carboxylic acid, R C double bond O H, यही होता है Carboxylic acid, है ना। मैंने दो मोल लिए Carboxylic acid के। आप लोगों ने कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का नाम सुना है? Calcium hydroxide C A O H whole twice, है ना, यही होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब सुनना, यहां से, यहां से पानी का मॉलिक्यूल बाहर चला गया, यहां से भी, यहां से भी एक वाटर का मॉलिक्यूल बाहर चला गया। तो ये जो कैल्शियम है, ये कैल्शियम इस ऑक्सीजन से जुड़ गया, ये कैल्शियम इस ऑक्सीजन से जुड़ गया। बेटा ये है बेस और ये है एसिड, और एसिड और बेस जब मिलते हैं तो सॉल्ट बनता है, वो आपकी स्क्रीन पर है। This is your calcium salt of carboxylic acid, ठीक है। अगर आप इसका डिस्टिलेशन करवाते हो तो एक ही बात को याद रख लो, बस एक बात याद रख लो, कैल्शियम कार्बोनेट बाहर निकाल दो। क्या बाहर निकालना है? कैल्शियम कार्बोनेट बाहर निकालना है बेटा, minus C A C O three, calcium C A C O three, calcium carbonate बाहर निकालो, काम बन जाएगा, बस खत्म। तो क्या करना है, देखो C S three C double bond O C S three, acetone बन गया, C H three C double bond O C H three, ये रहा आपका ketone. इस मेथड में क्या बनता है बेटा, फाइनल प्रोडक्ट क्या बनेगा, ketone बनेगा, ठीक है। बात समझे क्या? जैसे मान लो ये वाला होता, ये वाला होता कैल्शियम सॉल्ट, सुनियो भाइयों, ये वाला होता मान लो कैल्शियम सॉल्ट, ठीक है, और इसको हीट करते, इसका आप डिस्टिलेशन करते तो यहां से भी क्या होता सर, C A C O three बाहर निकल जाता, ये लो C A C O three बाहर निकलता और H C double bond O H C A C O three बन जाता, ठीक है। ये क्या बन गया सर, बना है फॉर्मेल्डिहाइड बन गया सर, फॉर्मेल्डिहाइड बन गया सर। बस आप लोग आए और इस क्लास का आप सब लोगों ने आनंद लिया और आप लोगों ने लास्ट तक हिम्मत बनाए रखी, इसके लिए आप सारे लोग धन्यवाद के बहुत बहुत पात्र हैं, है ना। आप लोगों ने पूरा चैप्टर मेरे साथ कंप्लीट किया, है ना। Effect of substituent over acidity, बेटा लिखा तो था हमने, वो एक क्वेश्चन किया था ना जिसमें हमने लिखा था कि Carboxylic acid में अगर मान लो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगे हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगे हैं तो हम लोगों ने कहा था एसिडिक स्ट्रेंथ डिक्रीज कर जाएगी, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा तो एसिडिक स्ट्रेंथ इंक्रीज करेगी। हम लोगों ने N O two O H और सी एच थ्री वो वाले एग्जाम्पल लिखे थे ना, तो वही तो था सब्स्टिट्यूएंट का इफेक्ट एसिडिक स्ट्रेंथ पे हो गया था बेटा, वो है ना, हो गया था।
ठीक है जी, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तो अगर देखो आप लोगों ने अगर ये चैप्टर एक बार के लिए ढंग से पढ़ा हुआ है, है ना, अगर आप लोगों ने ये चैप्टर अच्छे से पढ़ा हुआ है, एक अगर आप क्विक रिवीजन चाहते हैं, एक अच्छे से रिवीजन चाहते हैं, देखो पांच घंटे के लगभग अपनी क्लास हो गई है, है ना, पांच घंटे के लगभग अपनी क्लास हो गई है। तो अगर आप लोगों ने रिवाइज करना हो बहुत अच्छे ढंग से, थोड़ा डेप्थ में रिवाइज करना हो, तो उन बच्चों को ये वाली क्लास बहुत ही हेल्पफुल लगी होगी, ठीक है ना। और वो कुछ लोग कह रहे सर आप आंसर नहीं देखते। हाँ तो भैया अब इतने सारी चैट चलती रहती है, एक साथ किस किस के आंसर देखें, कईयों के दिख जाते हैं, कईयों के नहीं दिखते यार, क्या करें अब इसमें, है भाई। हाँ अब कईयों के मिस हो जाते हैं ना यार, छोटी सी स्क्रीन होती है सामने, ऐसा तो है नहीं मेरे सामने कोई वो थिएटर में लगी हुई इतनी बड़ी स्क्रीन होती है तो बहुत सारे मैसेजेस एक साथ देख पाता हूँ, नहीं तो एक छोटी सी स्क्रीन है, उस पर पांच सात वो कमेंट्स आते रहते हैं, मान लो किसी का कमेंट ऊपर चला गया चला गया, और जब कमेंट बहुत फास्ट होते हैं तो वो दिखाई नहीं देते, है ना। तो आप भैया इतना टेंशन ना लिया करो, यूट्यूब है, अब क्या करें। अगली क्लास कब है बेटा? शायद मेरी अगली क्लास अब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में मेरे तीन ही सेशन थे, तो शायद मेरे तीन सेशन खत्म हो चुके हैं। अब अब बाकी जो सेशन है वो आपके कोई और टीचर लेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर आप लोगों से मुलाकात होगी जीवन के किसी मोड़ पे, है ना। और अगर आप लोग रहे कभी मिले, है ना, आप मेरी सबके साथ शुभकामनाएं हैं कि आप सारे लोग अच्छे ढंग से पढ़ाई करें, अच्छा एग्जाम दे, थोड़े टाइम बाद आपका एग्जाम है, और अपने माता पिता का नाम आप रोशन करें, एक अच्छी गवर्नमेंट कॉलेज में आपको एडमिशन मिले, है ना, ऐसी मेरी शुभकामनाएं हैं आप सब लोगों के साथ, ठीक है। तो कभी हो सकता है आप लोगों से मुलाकात हो और आप लोग पहचान भी जाएं, और ये तो वही मास्टर है जिसने हमें aldehyde ketone carboxylic acid पढ़ाया था, है नहीं क्या? ठीक है फिर चलिए आज का, हाँ रिजल्ट सेलिब्रेशन में बिल्कुल मिलेंगे, हाँ रिजल्ट सेलिब्रेशन में तो बिल्कुल मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे। और यकीन में बहुत सारे बच्चे आप लोगों में से मेरे साथ पढ़े भी हैं, शायद यकीन टू पॉइंट टू में मैं क्लासेस ले रहा था, तो वहाँ पर भी आप लोग मिल पढ़े होंगे मेरे साथ, कुछ कुछ बच्चे होंगे, है ना, जो उधर यकीन में थे, तो वो लोग भी इधर आते हैं रिवीजन के लिए। हाँ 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 ठीक है, हाँ फिर बाकी बातें होंगी वहीं पे होंगी, जीवन के किसी मोड़ पे मिलेंगे, फिर बाकी बातें वही होंगी। <laughs> चलिए फिर thank you so much for watching this video. आप सब लोगों ने सेशन देखा उसके लिए बहुत बहुत आपको शुभकामनाएं। अच्छे से आप लोगों ने रिवीजन किया है। अब हम लोग नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे कभी, तब तक सारे लोग अपना ख्याल रखें, खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, और पढ़ाई जरूर करते रहें, क्योंकि बेटा काम तो पढ़ने से चलेगा, सिर्फ मुस्कुराने से नहीं। एक महीना आपके लोगों के पास बचा है, इस एक महीने में आप लोग पूरा जी जान लगा के मेहनत करें, पूरी एकदम दम लगा के मेहनत करें, अपने जीवन में कोई रिग्रेट ना रह जाए कि यार लास्ट में अगर थोड़ा सा दम और लगा देते तो एक अच्छी कॉलेज में एडमिशन मिल जाता है। ऐसे रिग्रेट के साथ जीना बेटा बहुत मुश्किल होता है, इस बात को हमेशा याद रखें। तो ये रिग्रेट आपको नहीं रखना, जितना आपके पास अब इस टाइम पे टाइम है, जितना एफर्ट आप लगा सकते हो उतना एफर्ट लगाएं और उतनी मेहनत करें, ठीक है। फिर चलिए फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए tata, bye bye, love you all.